Hello students and Jai Hind. I welcome you all to Impetus CUET. I hope you all are doing well. सब बहुत खैरियत से हैं, अपना ध्यान रख रहे हैं एंड सिंसियरली एग्जामिनेशन की प्रिपरेशंस में लगे हैं, खूब मेहनत कर रहे हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं, लास्ट सेशन में हमने शुरू किया था class 12th history की पहली किताब और उसका सेकंड चैप्टर जिसका नाम है kings farmers and towns. इस चैप्टर में हम लोगों ने पिछले सेशन में Prinsep and Piyadassi as well as inscription वाले टॉपिक तक अपनी बातचीत कर ली थी, डिस्कशन यहाँ तक ख़त्म कर दिया था। इसमें हम लोगों ने ये देखा था कि एंशियंट इंडिया के बारे में हिस्टोरियंस को कैसे पता चला कि एंशियंट इंडिया में एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था सम्राट अशोक, जिनको पियादस्सी के नाम से भी जाना जाता था। वो पूरा डिस्कशन हम लोगों ने किया था। साथ ही साथ हमने ये देखा था कि एंशियंट history की अगर आप बात करें, भारत के प्राचीन इतिहास को अगर आप डिस्कस करना चाहते हैं, अगर आप उसे पढ़ना चाहते हैं, उसको लिखना चाहते हैं, उसके बारे में जानकारी हासिल करना चाहते हैं, तो इसके लिए इंस्क्रिप्शंस क्यों इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन हो जाते हैं, शिलालेख क्यों एक इंपॉर्टेंट और एक रेलेवेंट सोर्स हो जाता है जिसका इस्तेमाल हम लोग एक प्राइमरी एविडेंस के तौर पर history को लिखने के लिए करते हैं। यहाँ तक हम लोगों ने बातचीत कर कर ख़त्म करी थी। आज उसी के आगे हम लोग इस सेशन में अपने डिस्कशन को कंटिन्यू करेंगे और जो टॉपिक हम लोगों ने पढ़ना है, जिस टॉपिक से आज हमने अपने सेशन की शुरुआत करनी है, उसका नाम है द अर्लीएस्ट स्टेट। इस टॉपिक में हम लोग ये देखेंगे कि भारत के जो सबसे शुरुआती स्टेट थे वो किस तरह से बने एंड उसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट बातें थी, क्या-क्या उसकी रेलेवेंट कैरेक्टरिस्टिक्स थी, उन सबको हम लोग आज के सेशन में डिस्कस करेंगे। तो काफ़ी कुछ है जानने के लिए आज के सेशन में, काफ़ी सारी चीज़ें हैं सीखने के लिए। एंड जैसा कि मैं हर बार कहता हूँ, इट्स माई गारंटी, ये सेशन आपको ना सिर्फ ये चैप्टर समझने में बहुत अच्छे से हेल्प करेगा, बहुत बेहतर तरह से आपकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप होगी। एंड इसके बाद चाहे आप class 12th history के पेपर के लिए इसको पढ़ रहे हों, चाहे CUET के लिए इसको पढ़ रहे हों, चाहे किसी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए इसको पढ़ रहे हों, आपसे कहीं पर भी किसी भी तरीके का क्वेश्चन अगर इस पर्टिकुलर कंटेंट से, इस टॉपिक से पूछा जाता है तो फिर आपसे करते बनेगा, आप बहुत कंफर्टेबली उसका जवाब दे पाएंगे। So now without any further ado here we begin, शुरू करते हैं। The earliest state, the 16 Mahajanapadas. The sixth century before common era is often regarded as a major turning point in Indian history. It is an era associated with early states, cities, the growing use of iron, development of coinage, etc. मतलब ये कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व, six century before common era, मतलब आज से लगभग लगभग 2600 साल पहले का जो टाइम पीरियड है, आज से 2600 साल पहले जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व चल रही थी, वो भारत के एंशियंट इतिहास की अगर हम बात करें, इंडिया की एंशियंट history को अगर हम कंसिडर करें, तो उसमें एक बहुत मेजर टर्निंग पॉइंट माना जाता है। उसमें एक बहुत इंपॉर्टेंट टाइम, अ, ड्यूरेशन या फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट कालखंड के तौर पर इसको कंसिडर किया जाता है। इसकी वजह यह है कि इस ड्यूरेशन में, इस टाइम पीरियड में जो भारत के सबसे शुरुआती अर्लीएस्ट स्टेट थे उनका निर्माण शुरू हुआ। भारत के जो सबसे शुरुआती राज्य थे वो इस टाइम पीरियड में बनना शुरू हुए।
हड़प्पन सिविलाइजेशन खत्म हो जाने के बाद में दूसरी बार इंडियन सब कॉन्टिनेंट में सिटीज़ का जो उदय है वो भी इस टाइम पीरियड पे शुरू हुआ। फिर से जो है नए शहर हमको दिखने को मिलने लगे। हड़प्पन सिविलाइजेशन खत्म हो जाने के बाद से जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट में लाइफ अर्बन से रूरल की तरफ लौट गई थी, वो रूरल से फिर से अब अर्बन लाइफस्टाइल की तरफ में वापस दोबारा पलट रही थी और नए नए शहर जो हैं अब फिर से डेवलप होते हुए दिख रहे थे। तीसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट जो छठी शताब्दी ईसा पूर्व को इंपॉर्टेंट बनाता है, रेलेवेंट बनाता है, वो है आयरन का इस्तेमाल शुरू हो गया था। ना सिर्फ आयरन का इस्तेमाल शुरू हो गया था, काफ़ी बड़े लेवल पर आयरन का इस्तेमाल होने लगा था। आयरन का इस्तेमाल इसके पहले ही शुरू हो गया था, मगर आयरन का इस्तेमाल बड़े पैमाने पर जो अडॉप्ट हुआ है वो six century before common era के आसपास या लगभग आज से 2600 साल पहले हमको देखने के लिए मिलता है। इस टाइम पीरियड में आयरन का जो इस्तेमाल है उसकी ग्रोथ हुई और आयरन की ग्रोथ के साथ ही साथ आपकी इकोनॉमी भी ग्रो करती है, अलग-अलग तरीके के जो है मोड्स ऑफ प्रोडक्शन भी डेवलप होते हैं और उससे कहीं ना कहीं हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ भी डाइवर्सिफाई होती, होती चली जाती हैं। इससे ट्रेड वगैरह की ग्रोथ में भी काफ़ी हेल्प मिली और इस ट्रेड की ग्रोथ के चलते फिर जाति का भी जो पूरा एक सिस्टम था, अलग-अलग जो आपके, आपके टास्क हैं या फिर जो अलग-अलग आप जो काम करते थे उसके स्पेशलाइजेशन के बेसिस पर जातियाँ भी जो हैं काफ़ी सारी डेवलप होना शुरू हुई। इनके बारे में भी हम लोग बात करेंगे इसके बाद वाले चैप्टर में, तो वो डिस्कशन कभी और। इसके अलावा एक और इंपॉर्टेंट चीज़ थी कि कॉइनेज का जो इस-, का जो डेवलपमेंट है वो भी इसी पर्टिकुलर टाइम पीरियड में हमको देखने के लिए मिलता है। हड़प्पन सिविलाइजेशन में पैसे का इस्तेमाल होता था या नहीं होता था उसके बारे में हिस्टोरियंस आज तक कोई बहुत सटीक तौर पे कुछ कह नहीं पाए। मैक्स टू मैक्स हिस्टोरियंस का मानना यह है कि हड़प्पा वाले तो बार्टर से अपना काम चलाते थे, यानी कि वस्तुओं का लेन देन किया करते थे। कल को अगर और रिसर्च हो और हमको पता चले कि भाई वो लोग भी पैसे का इस्तेमाल करते थे और पैसे के नाम पे या फिर मनी के का उनका क्या कंसेप्ट था, पैसे के नाम पर वो क्या इस्तेमाल करते थे, तो शायद ये थ्योरी बदल जाए। बट आज की तारीख में हड़प्पा वालों के बारे में अपने को यही पता है कि वो लोग बार्टर का इस्तेमाल प्रोमिनेंटली किया करते थे, या हिस्टोरियंस का ये मानना है कि वो बार्टर का इस्तेमाल किया करते थे। तो एक तरीके से हम लोग ये कह सकते हैं भारत में पहली बार मुद्रा का इस्तेमाल जो है वो छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास में शुरू हुआ। Six century before common era के आसपास में कॉइनेज का डेवलपमेंट शुरू होता है। लोग सिक्कों का, पैसों का जो है इस्तेमाल पहली बार करना शुरू करते हैं और हम लोग बार्टर से एक तरीके से कह सकते हैं मनी इकोनॉमी के जो शुरुआती अर्लीस्ट फेजेस थे उनकी तरफ हम लोग अपने कदम बढ़ाते हैं। अब ये सारे के सारे चेंजेस हो रहे थे तो जाहिर सी बात है सोसाइटी में कहीं ना कहीं ट्रांसफॉर्मेशन आना शुरू हुआ था। छठी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले की जो सोसाइटी अब तक थी और छठी शताब्दी ईसा पूर्व में जब ये डेवलपमेंट धीरे धीरे होना शुरू हुए और ग्रेजुअली इन्होंने जब रफ्तार पकड़ी तो उसके बाद सोसाइटी में एक बड़े लेवल पर हमको ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो देखने को मिलता है। और जैसे जैसे ये ट्रांसफॉर्मेशन होता चला गया तो उसने भारत के प्राचीन भारत इनफैक्ट कहना चाहिए उसके इतिहास के हर एक हर एक एस्पेक्ट के ऊपर एक बड़ा गहरा असर डाला है। ये सारे डेवलपमेंट्स हो रहे थे। साथ ही साथ एक और इंटरेस्टिंग चीज़ हो रही थी, नए किस्म के डाइवर्स सिस्टम ऑफ थॉट्स जो थे वो डेवलप होना शुरू हुए थे।
Six century before common era के पहले भारत में जिस तरीके की रिलीजियस थॉट प्रोसेस डेवलप हुई थी, जिस तरीके के रिलीजियस बिलीफ्स डेवलप हुए थे, इस टाइम पीरियड तक आते आते उन सारे बिलीफ्स को भी कहीं ना कहीं क्वेश्चन किया जाना शुरू हो गया था, उनके ऊपर डिबेट एंड डिस्कशन शुरू हो गए थे। और कई बार जो पुराने बिलीफ्स थे उनमें कोई प्रथा चलती आ रही है, कोई कस्टम है, कोई आपकी किसी भी तरीके का अगर कोई प्रथा है तो उसको ना सिर्फ क्वेश्चन किया जाने लगा था, कई सारी चीज़ों को इनफैक्ट अब उनका विरोध भी होने लगा था, कई सारी चीज़ों को निगेट भी किया जाने लगा था। इन सब चीज़ों के चलते नए नए स्कूल ऑफ थॉट्स जन्म लेते हैं, नए नए जो है अल्टरनेटिव आप कह सकते हैं फिलोसफीज जन्म लेती हैं, जो वक्त के साथ में फिर रिलीजन के रूप में भी डेवलप होती हैं एंड उनका भी फिर भारत के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रभाव आपको देखने के लिए मिलता है। इसी में जो दो सबसे ज़्यादा आप कह सकते हैं प्रभाव डालने वाली इंडियन सोसाइटी के ऊपर जो दो धाराएँ शुरू होती हैं, एक है बुद्धिज़्म और एक है जैनिज़्म। इनके बारे में भी हम लोग बातचीत करेंगे चैप्टर नंबर फोर में बहुत डिटेल में, बट अपने को अभी याद रखना है कि six century before common era में ये दोनों फिलोसफीज, ये दोनों विचारधाराएं हैं, ये पूरा का पूरा एक जो आपका स्कूल ऑफ थॉट है बुद्धिज्म का एंड जैनिज्म का, ये डेवलप होना शुरू हुआ था। तो ये सारी की सारी चीज़ें आपकी छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास में लगभग 2600 साल पहले हिंदुस्तान में हो रही थी। अब इन सारी चीज़ों को अगर आप एक बार इमेजिन करोगे तो फिर आप सोच सकते हो कि छठी शताब्दी ईसा पूर्व के पहले एक सोसाइटी है जिसमें काफ़ी हद तक एक मोनोटोनस किस्म का जो है लाइफस्टाइल देखने को मिल रहा है। एकदम से छठी शताब्दी आती है और काफ़ी सारी चीज़ें एक साथ ट्रिगर होती हैं। अब आपको राज्यों का निर्माण होता हुआ दिखता है, अब आपके जो है स्टेट्स का डेवलपमेंट होना शुरू हो गया, साथ ही साथ आपके फिर जो है सिक्कों का आदान प्रदान शुरू हो जाता है। लोग अब तक प्रोमिनेंटली बार्टर का इस्तेमाल करते थे, बार्टर की जगह पे अब सिक्कों का यूज़ करने लगे हैं। साथ ही साथ आयरन का, का जो टूल्स हैं उसके इस्तेमाल की मदद से खेती बाड़ी अब ज़्यादा होने लगी है, उसके चलते और कई सारी चीज़ें होने लगी हैं। साथ ही साथ अब जब आपका पेट भरने लगा, जब आपकी काफ़ी सारी जो बेसिक नीड्स पूरी होने लगी, तो फिर आपके पास में बैठ कर विचारने का भी टाइम है और आप अलग अलग जो आपकी फिलोसफीज़ हैं, अलग अलग जो आपके रिलीजियस थॉट प्रोसेस हैं, उस पर डिबेट एंड डिस्कशन कर रहे हैं और उसके नतीजे में और नई फिलोसफीज़ का जन्म हो रहा है। ये सारी की सारी चीज़ें छठी शताब्दी ईसा पूर्व में हो रही थी। अब अर्ली बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट जो हमारे पास में मौजूद है, बुद्धिज्म एंड जैनिज्म जैसे जैसे डेवलप हुआ तो इसमें काफ़ी लिटरेचर भी लिखा गया था और क्योंकि ये इस टाइम पीरियड में डेवलप हो रहा था, इसलिए अगर हम लोग बुद्धिज्म एंड जैनिज्म का जो सबसे शुरुआती जो लिटरेचर है, जो इसी जो six century before common era के आसपास ही लिखा गया था या डेवलप होना शुरू हुआ था, आ, उसको अगर हम लोग स्टडी करें तो हमें six century before common era के बारे में बहुत सारी बातें पता चलती हैं, बहुत सारे हिस्टोरिकल एस्पेक्ट समझ में आते हैं। तो एक उसमें से इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ये है, अगर आप अर्ली बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट को पढ़ते हो तो आपको ये पता चलता है कि इस टाइम पीरियड में कुल मिलाकर 16 स्टेट्स या 16 महाजनपदें जो हैं वो अस्तित्व में हुआ करती थी। ये एक बड़ी इंटरेस्टिंग जो इन्फॉर्मेशन है अपने को शुरुआती सबसे अर्लीस्ट सबसे पुराने बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट दोनों में मिलती है। तो इसलिए अपन लोग एक तरीके से कंफर्म भी कर सकते हैं, कह सकते हैं कि यार ये 16 महाजनपद या 16 स्टेट्स रहे जरूर होंगे, क्योंकि एक टेक्स्ट में लिखा हुआ है तो हो सकता है शायद सच ना हो, मगर दो अलग अलग फिलोसफीज के टेक्स्ट में अगर इस बात को लिखा जा रहा है तो कहीं ना कहीं ये सर्टिफाई करता है कि हाँ, प्राचीन भारत में 16 महाजनपदें या 16 स्टेट्स रहे होंगे, 16 महाजनपद उस टाइम पीरियड में एग्जिस्ट करती होंगी।
अब ये जो महाजनपद हैं, इसमें जो ये शब्द आ रहा है, महाजनपद में जो शब्द आ रहा है जनपद, इसका मतलब अपन लोग पहले देखते हैं, फिर बाकी बात करेंगे कि ये महाजनपद या फिर इसमें जो जनपद शब्द है इसका क्या मतलब है। Janpad means the land where a jana, a people, clan और tribe sets its foot and settles. It is a word used in both Prakrit and Sanskrit. तो जनपद का मतलब क्या होता है? जनपद दो शब्दों से मिलकर बना है, जन और पद। जन या फिर जो जना है, इसका मतलब एक व्यक्ति भी हो सकता है, एक पूरा का पूरा कुटुंब भी हो सकता है, या फिर एक पूरा का पूरा कबीला भी हो सकता है। अब अगर लेट से आपके पास में कोई ज़मीन का एक टुकड़ा है, ज़मीन का एक कोई पूरा का पूरा इलाका है, यहाँ पर अब अगर एक व्यक्ति जो है या फिर एक परिवार या फिर एक पूरा का पूरा कबीला अगर आता है और यहाँ पर आकर सेटल डाउन हो जाता है, तो फिर हम लोग ये कहेंगे कि भाई ये जो जन थे ये इस पर्टिकुलर जगह पर आए और उनके पद यहाँ पर पड़े। तो ये पर्टिकुलर जगह जहाँ पर ये पर्टिकुलर व्यक्ति आए, यहाँ पर आके ये अल्टीमेटली इनके पद यहाँ पर पड़े, अपने पूरे परिवार के साथ में, अपने पूरे ट्राइब के साथ में ये फिर इस इलाके में सेटल हो गए, तो उसके लिए आपने शब्द इस्तेमाल करना शुरू कर दिया जनपद। अब जनपद शब्द जो है, अंग्रेजी में अपन इसको जनपदा बोल रहे हैं, मगर प्रोमिनेंटली हिंदी में हम इसको जनपद बोलते हैं। तो जनपद शब्द जो है ये प्राकृत भाषा में भी इस्तेमाल होता है, संस्कृत भाषा में भी ये इस्तेमाल हमको देखने के लिए मिलता है। अब हम लोग यहाँ पे ये देख रहे हैं कि भाई सोलह महाजनपद हुआ करती थी। जनपद का मतलब क्या होता है कि एक ट्राइब या फिर एक पर्टिकुलर क्लैन अगर कहीं पर सेटल हो गई है, या फिर एक परिवार या फिर एक कुटुंब कहीं पर सेटल हो गया, तो उसको आपने जनपद बोल दिया। अब अगर इसका इसका मतलब ये हुआ कि एक पर्टिकुलर क्षेत्र में अगर एक से ज्यादा ट्राइब सेटल हो गई हैं, या फिर एक ट्राइब जो वहां पर सेटल हुई थी वो बढ़ते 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 बहुत बड़े इलाके में फैल गई है, जितने बड़े इलाके में जनरली ट्राइब्स नहीं फैलती हैं, तो उसके लिए फिर आपने जो शब्द इस्तेमाल कर दिया वो हो गया महाजनपद। तो समझिएगा इस बात को, जो पुराने सबसे शुरुआती दौर के बौद्ध और जैन टेक्स्ट में अपने को पता चलता है कि जो सोलह महाजनपद है, इसमें जनपद शब्द का मतलब होता था एक पर्टिकुलर क्षेत्र में अगर कोई व्यक्ति, उसका परिवार, उसका कुटुंब या फिर उसका कबीला या ट्राइब अगर आकर सेटल हो गई है तो उसके लिए फिर वो शब्द इस्तेमाल करते थे जनपद। अब अगर यहाँ पर एक इलाके में काफ़ी सारी ट्राइब सेटल हो गई हैं तो उसके लिए अपन लोग महाजनपद शब्द इस्तेमाल कर सकते हैं। या फिर ये हो सकता है कि एक जगह पर आकर कोई व्यक्ति जो है वो सेटल हुआ छोटे से इलाके में, बढ़ते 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 उसकी जो ट्राइब थी वो काफ़ी बड़े इलाके तक फैल गई, काफ़ी बड़े इलाके तक जो है उसका कुटुंब जो है फैलता चला गया, तो उसके लिए फिर आपने महाजनपद शब्द इस्तेमाल कर दिया। अब ये जो महाजनपद थी, ये कुल मिलाकर सोलह जो महाजनपद थी, ये छठी शताब्दी ईसा पूर्व में एकदम क्रिस्टलाइज होकर निकल कर आ गई थी, और इसलिए इनके बारे में हमको जिक्र बौद्ध और जैन टेक्स्ट दोनों में देखने को मिलता है। प्राकृत और संस्कृत भाषा दोनों में जो है जनपद शब्द का इस्तेमाल हमको देखने को मिलता है। अब इनमें से जो प्रोमिनेंट जनपद हुआ करती थी, एक एक करके मैं आपको मैप पर दिखाता हूँ। ये जो छोटा सा आपको इलाका देखने को मिल रहा है बिहार और बंगाल के आसपास में के बॉर्डर पर, ये अंग देश कहलाता था या फिर इस जनपद का नाम हुआ करता था अंग। इसी तरीके से यहाँ पर इसके नीचे जो बंगाल का, का जो पोर्शन है आज का, यहाँ पर जो ये छोटा सा इलाका आपको देखने को मिल रहा है, इसको बोला जाता था वंग।
इसके इस तरफ में अगर आप आ जाएंगे, बिहार का जो इलाका है यहाँ पर मगध देखने को मिल रहा है, यहीं पर वैशाली है, यहीं पे आपका मल्ला है, विरजी है, काशी है, अयोध्या है, कौशल है, श्रावस्ती है, पांचाल, सुर, सुरासेना, मत्स्य, कुरु, अवंती, छेदी, अश्माका, यहाँ पर ऊपर आ जाएंगे तो कंबोज है, गांधार है, तक्षशिला है। इस तरीके से ये अलग अलग छोटे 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 जो हैं इस तरीके के आपको स्टेट्स या जनपद देखने के लिए इस टाइम पीरियड में छठी शताब्दी में ईसा पूर्व से लेके पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के बीच में आपको ये जनपद वगैरह देखने के लिए मिलते थे। ठीक है जी। और इनका जिक्र अपन दो सोर्सेज से कंफर्म करते हैं, पहला है बौद्ध सोर्सेज से और दूसरा है जैन सोर्सेज से। एक और फोटोग्राफ देखिए, ये इंडिया के पॉलिटिकल मैप पर इन्हीं को बनाकर दिखाया गया। हालांकि अलग-अलग सोर्सेज जिसमें भी आपको महाजनपदों का जिक्र मिलता है उसमें कई बार जो महाजनपदों की लिस्ट है वो वेरी करती है, यानी कि कई जगहों पर हो सकता है कि सोलह की जगह आपको कुछ नंबर कम करके मिले, हो सकता है एक आध जगह पर कुछ बढ़ाकर भी कुछ नंबर्स मिल जाए, हो सकता है आपको कई बार नंबर सोलह ही मिले मगर उसमें जो नाम है वो कई बार आपको प्रोमिनेंटली चेंज होते हुए देखने को मिले। तो इस तरीके से कुछ अलग-अलग जो दूसरे सोर्सेज हैं, बौद्ध और जैन टेक्स्ट के अलावा भी जो दूसरे अगर आपके पास में कोई इस टाइम पीरियड के टेक्स्ट वगैरह मौजूद हैं या उसके बाद का भी कोई अगर टेक्स्ट मौजूद है जिसमें इस टाइम पीरियड की बात की गई है, तो उसमें भी जनपदों का जिक्र तो आता है, महाजनपदों का जिक्र आता है, मगर कई बार लिस्ट जो है वो चेंज हो जाती है, उसमें कुछ वेरिएशंस देखने को मिलते हैं, या जो नाम है जनपदों के उसमें भी कई बार आपको वेरिएशंस देखने के लिए मिलते हैं। हालांकि एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि किसी भी सोर्स को आप उठा लो, उसमें कुछ जनपदों के नाम जो है या कुछ महाजनपदों के नाम कॉमन है। वज्जी का नाम हर महाजन हर महाजनपदों की लिस्ट में देखने को मिलता है, मगध का नाम हर महाजनपद की लिस्ट में देखने को मिलता है, कौशल देश या फिर कौशला इस पर्टिकुलर महाजनपद का नाम हर आ, लिस्ट में है। कुरु, पांचाल, गांधार, अवंती, अवंती का नाम प्रोमिनेंटली हर जो है महाजनपद में देखने के लिए मिलता है। प्लस इन सारी महाजनपदों के नाम फ्रीक्वेंटली बार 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 जो है डिबेट में या जो भी डिस्कशन हो रहा होता है किसी भी टेक्स्ट में उसमें बार बार निकल कर आते हैं। इससे हमें यह भी पता चलता है कि हो ना हो ये सारी की सारी जो महाजनपदें थी, वज्जी हो गई, मगध हो गई, कौशल हो गई, कुरु हो गई, पांचाल, गांधार, अवंती, ये सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे पावरफुल महाजनपद रही होंगी। बाकी भी अपना रेलेवेंस रखती होंगी, मगर ये वाली जो महाजनपदें थी कंपैरेटिवली ये ज़्यादा पावरफुल रही होंगी और इसलिए बार बार इनका जिक्र हमको देखने के लिए मिलता है। एक बार मैप पर फिर से देखते हैं तो शायद अपने को इस बात की कुछ समझ भी लगेगी। यहाँ पर ध्यान से देखिए, अवंती जो महाजनपद है इसका इलाका बाकी सारी महाजनपदों की अपेक्षा प्रोमिनेंटली काफ़ी ज़्यादा है। मध्य प्रदेश का, आ, का लगभग लगभग एक बड़ा हिस्सा जो है अवंती महाजनपद कवर कर रही है। अब इस पर्टिकुलर महाजनपद का क्योंकि एरिया ज़्यादा है, इसका मतलब यहाँ पर लोग भी जो हैं कंपैरेटिवली इसकी पॉपुलेशन भी ज़्यादा रही होगी, यहाँ पर रिसोर्सेज वगैरह भी ज़्यादा रहे होंगे, तो साइज़ बड़ा होने के चलते नो डाउट ये इम्पोर्ट एक पावरफुल महाजनपद के तौर पर निकल कर आई होगी। इसी तरीके से मगध का जिक्र बार बार निकल कर आता है, कौशल का जो जिक्र है वो बार बार निकल कर आता है। ये गंगा के किनारे बसी हुई आपकी छोटी ये महाजनपदें थी, यहाँ पर भी रिसोर्सेज वगैरह काफ़ी रहे होंगे, तो इसके चलते अपना इनका एक प्रोमिनेंस रहा होगा। कुरु महाजनपद जनपद जो है, जो आज का वेस्टर्न यूपी का इलाका है, और पांचाल महाजनपद, इनका बार बार जिक्र देखने को मिलता है। तो ये क्योंकि यहाँ पर नॉर्थ में ये भी गैंगेटिक आपके जो वैली है उसी का पार्ट है, तो इसके चलते ये भी अपना कुछ ना कुछ प्रोमिनेंस रखती होंगी। यहाँ इनके पास में भी कुछ ना कुछ रिसोर्सेज वगैरह होंगे और कुछ ना कुछ ऐसे फैक्टर्स होंगे जिसके चलते ये ज़्यादा रेलेवेंट रही होंगी। तो ये पर्टिकुलर महाजनपदें हर एक आपका जो भी सोर्स है जिसमें हम लोगों को महाजनपदों के बारे में पता चलता है, उसमें बार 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 जो है इनका जिक्र देखने को मिलता है। इसके बेसिस पर हिस्टोरियंस का मानना यह है कि भाई हो ना हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे रेलेवेंट, सबसे पावरफुल किस्म की महाजनपदें रही होंगी। चलें अब बात करते हैं कि इन महाजनपदों में जो गवर्निंग अथॉरिटी थी वो किस तरह की हुआ करती थी, इनके ऊपर शासन प्रशासन किस तरह से चलाया जाता था। While most Mahajanapadas were ruled by kings, some known as Ganas or Sanghas were oligarchies where power was shared by a number of men, often collectively called Rajas. मतलब ये कि ज़्यादातर महाजनपदों में व्यवस्था ये थी कि शासन करने का अधिकार एक राजा के पास में हुआ करता था। आ, आपकी महाजनपद है, महाजनपद का एक राजा है और वही जो है पूरा शासन जो है उसको चलाता था, उसको उसके ऊपर अपना जो भी राज, राज्य वगैरह है उसके ऊपर अपना राज किया करता था। ये ज़्यादातर महाजनपदों के केस में सही था, मगर यही एकमात्र शासन करने का तरीका भी नहीं था। कई सारी ऐसी महाजनपदें भी हुआ करती थी जिनको या तो गणास के नाम से जाना जाता था या संघास के नाम से जाना जाना जाता था। हिंदी में अगर अपन बोलेंगे तो या तो गण बोलेंगे या फिर संघ बोलेंगे। तो कई सारी ऐसी महाजनपदें भी थी जिनको गण या फिर संघ बोलते थे, ये ओलिगार्की हुआ करती थी। मतलब ये कि यहाँ पर कोई एक व्यक्ति रूल नहीं किया करता था, यहाँ पर पावर को एक ग्रुप ऑफ पीपल, एक नंबर ऑफ मेन जो है वो कलेक्टिवली एक्सरसाइज किया करते थे और इन सबके सबको जो है राजा बोला जाता था। मतलब ये कि एंशिएंट इंडिया में जो महाजनपदें हुआ करती थी वहाँ पे रूलिंग के दो तरीके निकल कर आते हैं। एक तो हमको ये पता चलता है कि ज़्यादातर महाजनपदों में राजा हुआ करते हैं, एक राजा है और वो राजा जो है महाजनपद के ऊपर शासन कर रहा है। एक अपने को पता चलता है कि भाई कुछ महाजनपदें हैं जिनको या तो गण बोलते हैं या फिर संघ बोलते हैं, अंग्रेजी में गणास एंड संघास जैसा आपको ठीक लगे। तो गण या फिर संघ के नाम कहलाने वाली जो आपकी महाजनपदें हैं, यहाँ पर एक आदमी या फिर एक राजा जो है वो रूल नहीं करता। यहाँ पर कई सारे लोग जो है कलेक्टिवली, पांच हो सकते हैं, सात हो सकते हैं, नंबर अलग अलग हो सकता है, बट the point is कि यहाँ पर एक से ज्यादा व्यक्ति, मोर देन वन, एक से ज्यादा व्यक्ति जो है, मोर देन वन, एक से ज्यादा व्यक्तियों को जो है राजा बोला जा रहा है। और ये कलेक्टिवली, अकेले तौर पे नहीं या फिर इंडिपेंडेंटली भी नहीं, कलेक्टिवली जो है साथ में मिलकर शासन कर रहे हैं, साथ में मिलकर जो है शासन चला रहे हैं। अब यहाँ पर ये जो शब्द ओलिगार्की आया है इसका मतलब अपने को समझना बहुत जरूरी है। ओलिगार्की का क्या मतलब होता है इसको जब अपन लोग समझेंगे तब अपने को ये बात ज़्यादा अच्छे से क्लियर होगी कि ये लोग कलेक्टिवली जो जिनको राजा कहा जा रहा है ये लोग पावर गण में या फिर संघ में किस तरीके से एक्सरसाइज किया करते रहे होंगे। Oligarchy refers to a form of government where power is exercised by a group of men.
Example, Roman Republic was an oligarchy despite of having republic in her name. Both Mahavir and the Buddha belong to such ganas. मतलब ये कि लेट से कि आपके पास में एक महाजनपद है, इस महाजनपद में लेट से इस महाजनपद के लोगों ने ये बोला कि भाई हमारे ऊपर कोई एक आदमी राज नहीं करेगा, हमारे ऊपर ये दस लोगों का एक जो ग्रुप है, एक दस लोगों का हम लोगों ने ग्रुप बना दिया और इसमें हर एक जो आदमी है उसको हम लोग राजा बोलेंगे। तो राजा नंबर एक, राजा नंबर टू, राजा नंबर तीन, ऐसे करते करते राजा नंबर दस, ये दस के दस लोग जो है साथ में इकट्ठा बैठेंगे। जब भी महाजनपद के रिस्पेक्ट में कोई डिसीजन लेना होगा तो ये दस लोग या फिर ये जो दस राजा आपके हैं इनको आपने साथ में बैठा दिया। अब ये लोग बैठकर जो है साथ में कोई निर्णय लेंगे, साथ में कोई बैठकर ये फैसला करेंगे और उसके बाद उस फैसले को आपकी महाजनपद के ऊपर लागू किया जाएगा। तो जब भी आप इस तरीके की कोई व्यवस्था अपनाते हो या फिर इस तरीके की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट अपनाते हो जहां पर एक आदमी की जगह एक से ज़्यादा लोग, अब वो नंबर ऑफ पीपल कुछ भी हो सकते हैं, एक ग्रुप ऑफ पीपल एक से ज़्यादा लोग जो हैं वो बैठकर अगर पावर एक्सरसाइज करते हैं, वो आपकी सरकार चलाते हैं, देश के लिए अगर फैसले लेते हैं, तो इस तरीके की व्यवस्था को कहा जाता है ऑलिगार्की। इसका एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है रोमन रिपब्लिक। अब कहने के लिए रिपब्लिक का मतलब होता है लोकतंत्र, यानी कि जिसमें लोग जो है अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को चुनते हैं या फिर लोगों के पास अल्टीमेट पावर होती है। कहने के लिए रोमन रिपब्लिक में रिपब्लिक शब्द लगा हुआ था, बट बेसिकली रोमन रिपब्लिक एक तरीके की ऑलिगार्की थी। इसमें कुछ आपके हाई या फिर इलीट किस्म के जो लोग थे वो लोग बैठकर साथ में कलेक्टिवली फैसला लिया करते थे कि रोमन साम्राज्य को आपने किस तरह से चलाना है, कहाँ पर हमला करना है, कहाँ पर टैक्स लगाना है, कहाँ पे क्या करना है क्या नहीं करना। तो बेसिकली जो काम एक अकेला राजा बैठ के करता था अब उसी को दस लोग बैठ के कर रहे हैं और दस के दस लोग आपके जो है राजा कहला रहे हैं। तो इस तरीके की जो व्यवस्था है जो पुराने आपके रोमन रिपब्लिक में भी चला करती थी उसको ऑलिगार्की कहा जाता है। और इसी तरीके की व्यवस्था अपने को भारत के कुछ प्राचीन महाजनपदों में भी देखने के लिए मिलती है, जहां पर एक राजा नहीं होता था, जहां पर एक से ज्यादा लोग राज करते थे या एक से ज्यादा लोग कलेक्टिवली पावर को एक्सरसाइज करते थे। सारे के सारे जो है वो इंडिविजुअली राजा कहलाते थे। एक अकेला आदमी अपना कोई फैसला नहीं ले सकता, आपको साथ में बैठकर जो है फैसला लेना पड़ेगा। और इस तरीके के जो महाजनपद हुआ करते थे उनको क्या कहा जाता था? उनको कहा जाता था गण या फिर संघ। अंग्रेजी में इनको बोला जाता है गणास या संघास। अब इंटरेस्टिंग बात यह है कि जो हमारे महावीर हैं या फिर जो बुद्ध हैं, जिन्होंने जैन आप कह सकते हैं फिलोसफी को आगे बढ़ाया था और बौद्ध धर्म की शुरुआत करी थी, तो महावीर और बुद्ध जो हैं ये दोनों इसी तरीके की दो ऑलिगार्की से निकल कर आए, आए थे, जिनको गण बोला जाता था या फिर जिनको इंग्लिश में हम लोग गणास बोल सकते हैं। ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, अपने को याद रखना है कि भगवान बुद्ध एंड भगवान महावीर दोनों ऑलिगार्की से आते हैं। जिन महाजनपदों से आते थे वहां पर एक अकेला आदमी राज नहीं करता था, वहां पर एक ग्रुप ऑफ पीपल रूल करते थे जिनको राजा बोला जाता था। या फिर इसको ऐसे बोल सकते हैं कि भगवान बुद्ध एंड भगवान महावीर जिन महाजनपदों से आते थे वो गण महाजनपदों की कैटेगरी में आती हैं, या फिर गण एंड संघ जो है उसकी कैटेगरी में ये बिलोंग करती थी। तो ये अपने को याद रखना है।
In some instances, as in the case of Vajji Sangh, the Rajas probably controlled resources such as land collectively. Although their histories are often difficult to reconstruct due to the lack of sources, some of these states lasted for nearly a thousand years. तो अगर हम लोग कुछ अगर जैसे गण या संघों की बात करें, जैसे स्पेसिफिकली वज्जी संघ की बात की गई है, तो यहाँ पर ये जो, ये भी एक बेसिकली ओलिगार्की हुआ करती थी और यहाँ पर ये जो सारे के सारे राजा थे जो इफेक्टिवली बैठकर यहाँ पे शासन चलाते थे, इनका ये, इनके बारे में ये बताया गया है कि ये कलेक्टिवली इस वज्जी संघ या फिर वज्जी महाजनपद के जितने लैंड रिसोर्सेज हैं उसके ऊपर इनका कंट्रोल हुआ करता था। देखिए इसको इस तरह से समझिए कि एक महाजनपद है, उस महाजनपद का एक राजा है। अब ये जो पूरा का पूरा राज्य है वो इस राजा का है। अब वो राजा की मर्जी है कि वो किसी को ज़मीन देना चाहे तो दान में दे सकता है, किसी से अगर ज़मीन लेना चाहे या उसकी प्रॉपर्टी जब्त करना चाहे तो ले सकता है, उसको मृत्युदंड देना चाहे, सज़ा देना चाहे, इनाम देना चाहे, वो सारी चीज़ें कर सकता है। अब अगर इसी की जगह अपन लोग ये बोलें कि भाई ये एक पर्टिकुलर महाजनपद है, वहाँ पर एक राजा नहीं है, राजन हैं, राजा हैं या फिर बहुत सारे राजन जो है वहाँ पर बैठे हुए हैं। अब ये बहुत सारे जो राजा यहाँ पे बैठे हुए हैं, नंबर ऑफ राजाज जो बैठे हुए हैं, ये फैसला लेंगे कि किसी को ज़मीन का दान करना है या नहीं करना, किसी से ज़मीन वापस लेनी है या नहीं लेनी, किसी के ऊपर आपको जो है कोई सज़ा देनी है, उसे कोई पुरस्कार करना है। एक आदमी बैठ के फैसला नहीं करेगा, ये सारे के सारे लोग जो हैं बैठ के फैसला करेंगे। तो वज्जी जो आपकी संघ है या फिर जो वज्जी महाजनपद थी, इसके बारे में स्पेसिफिकली ये बात अपने को पता है हिस्टोरिकल सोर्सेज वगैरह से कि यहाँ पर जो ये बेसिकली एक ओलिगार्की हुआ करती थी और यहाँ पर जो राजा रू, रूल किया करते थे इफेक्टिवली साथ में मिलकर, ये लोग लैंड और सारे के सारे जो दूसरे रिसोर्सेज हैं लैंड से रिलेटेड, उनको कलेक्टिवली उनको उनको कंट्रोल किया करते थे। उसके बारे में जो भी फैसला होना होना था वो सब लोग ये साथ में बैठकर लिया करते थे। हालांकि अब इन सारे महाजन बाद में क्योंकि जैसे जैसे मगध का राइज हुआ है तो ये जितने भी छोटे छोटे आपके गण और संघ थे वो अल्टीमेटली फिर मगध का जो अंपायर बना बाद में उसमें शामिल होते चले गए, ये एब्जॉर्ब हो गए, तो इन, आ, इनमें से काफ़ी सारे जो हैं ख़त्म भी हो गए। मगर कई सारे ऐसे छोटे छोटे आपके गण और संघ बचे हुए थे। खासतौर पे हिमालय का जो फुट हिल है उसकी अगर बात की जाए तो वहाँ पर आपको इस तरीके के गण और संघ देखने के लिए मिलते हैं जिन जो लगभग हज़ार हज़ार साल तक जो है एग्जिस्ट किए थे, हज़ार हज़ार साल तक वो आपको अस्तित्व में, दे, में देखने के लिए मिलते हैं। हालांकि इनकी हिस्ट्री आज की तारीख में लिखना थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ज़्यादा सोर्सेज इसके बारे में अपने पास में नहीं है, मगर हाँ हमारे को कई सारी जातक की कथाओं में और काफ़ी सारे दूसरे सोर्सेज में पता चलता है कि हिमालय के फुट होल्ड्स में खास तौर पर इस तरीके के छोटे छोटे गण और संघ जो हैं काफ़ी लंबे वक्त तक एग्जिस्ट किए थे। कई सारे ऐसे थे जो हज़ार हज़ार साल तक जो हैं अस्तित्व में रहे, थाउजेंड ईयर्स तक उनका एग्जिस्टेंस हमको देखने के लिए मिलता है। तो ये भी अपने आप में एक इंटरेस्टिंग बात है, इतने लंबे वक्त तक जनरली बड़े बड़े अंपायर्स बहुत कम टिके हैं, हज़ार साल तक शायद ही कोई अंपायर है जो टिका है या फिर कोई इतना बड़ा जो राज्य है वो टिका है, मगर इस तरीके के छोटे छोटे जो हैं आपके गण और संघ जो हैं थाउजेंड ईयर्स तक कई सारे एग्जिस्टेंस में रहे, कई सारे जो हैं सर्वाइव कर गए। ये भी अपने आप में बड़ी फैसिनेटिंग या फिर एक इंटरेस्टिंग बात है। ठीक है जी, तो ये अपन लोगों ने देख लिया।
Each Mahajanpad had a capital city which was often fortified. Maintaining these fortified cities as well as providing for incipient, incipient armies and bureaucracies required resources. तो ये जो जितनी भी महाजनपदें थी, चाहे इन महाजनपदों के ऊपर कोई राजा रूल करे अकेला या फिर इनके ऊपर एक ग्रुप ऑफ, uh, पीपल रूल करें, यानी कि चाहे तो वो आपकी एक सिंपल किंगडम हो सकती है या फिर कोई आपका ऑलिगार्की हो सकती है, डजेंट मैटर, मगर हर महाजनपद की एक, एक पर्टिकुलर कैपिटल सिटी हुआ करती थी, एक राजधानी हुआ करती थी। एंड जनरली इस राजधानी के चारों तरफ में फोर्टिफिकेशन या फिर किलेबंदी देखने के लिए मिलती थी। मतलब लेट से ये आपका एक बड़ा सा महाजनपद है, अब आपने यहाँ पर जो है एक अपनी छोटी एक राजधानी बना ली, ये आपका कैपिटल हो गया। अब ये कैपिटल बनाकर आप यहाँ से राज कर रहे हो और यहाँ पर जनरली जो है इस कैपिटल के चारों तरफ में किलेबंदी करवाई जाती थी ताकि इसकी अच्छे से प्रोटेक्शन या फिर सुरक्षा वगैरह की जा सके। ये आपको हर जगह देखने को मिलता है, चाहे वो महाजनपद एक राजा के द्वारा रूल की जा रही हो, चाहे वो दस राजाओं के द्वारा रूल की जा रही हो, डजेंट मैटर, बट सब जगहों पर यह बात कॉमन थी कि हर एक का महाजनपद का अपना एक कैपिटल सिटी था और उसके ऊपर एक फोर्टिफिकेशन आपको देखने के लिए मिलता ही था। Maintaining these fortified cities as well as providing for incipient armies and bureaucracies required resources. अब जाहिर सी बात है, इस तरीके की अगर आपने बड़ी-बड़े शहर बनाए हैं, उसके चारों तरफ में किलेबंदी करवाई है, तो उसको मेंटेन करने के लिए आपको रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ेगी, आपको लोगों की ज़रूरत पड़ेगी। अब लोग पागल तो है नहीं कि फ्री में आपका काम करेंगे। अगर आपको लोगों की ज़रूरत पड़ेगी और आप उनसे सारा काम करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपको फिर उनको कुछ पैसे या कुछ चीज़ें देना पड़ेंगी ताकि उनकी ज़िंदगी भी चल सके। तो कुल मिलाकर अब इतने बड़े-बड़े फोर्टिफाइड सिटीज़ को अगर आपने मेंटेन करना है, इनकी सुरक्षा करवानी है, इनमें अगर आपको एक नॉर्मल ज़िंदगी चलानी है, तो इसके लिए दो चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी। एक तो एक सेना रखनी पड़ेगी और दूसरा एक पूरा का पूरा ब्यूरोक्रेसी या फिर एक प्रशासन का तंत्र खड़ा करना पड़ेगा। और ये दोनों चीज़ें करने के लिए ज़रूरत पड़ती है लोगों की, और लोगों को मेंटेन करने के लिए, सस्टेन करने के लिए ज़रूरत पड़ती है रिसोर्सेज की। अब आदमी को रखोगे तो खिलाना भी पड़ेगा, कपड़े भी देना पड़ेंगे, घर भी देना पड़ेगा, तनख्वाह के नाम पे भी कुछ देना पड़ेगा ताकि वो अपने बाल बच्चों का जो है पालन पोषण कर सके। और ये सारी चीज़ें करोगे तभी जाके वो, अगर आप सेना के में उसका इस्तेमाल कर रहे हो तब वो आपको सुरक्षा दे पाएगा, और अगर आप ब्यूरोक्रेसी में इस्तेमाल कर रहे हो तो फिर वो आपका शासन प्रशासन चला पाएगा। तो ये सारी चीज़ें करने के लिए अब आपको रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ने लगी। अब देखिएगा इस बात को, पहले क्या होता है, स्टेट बनता है, स्टेट बनने के बाद में वक्त के साथ में हर एक स्टेट, चाहे वो एक राजा के द्वारा रूल होता है चाहे वो एक ऑलिगार्की हो, उसका अपना एक कैपिटल सिटी बनकर तैयार होता है। जनरली ये कैपिटल सिटी आपके पूरे महाजनपद का सबसे बड़ा और सबसे वैभवशाली नगर होता है। उस कैपिटल सिटी के चारों तरफ फोर्टिफिकेशन बनाकर उसकी सुरक्षा की व्यवस्था की गई। अब यहाँ पर आपने इतना बड़ा अंपायर बना लिया है जिसका आप एक कैपिटल भी मेंटेन कर रहे हो, उसकी सुरक्षा भी करवानी है। यहाँ से अब आपको ज़रूरत पड़ रही है आर्मी की, और साथ ही साथ आपको ज़रूरत पड़ रही है ब्यूरोक्रेसी की।
और ये दोनों चीज़ों के लिए आपको ज़रूरत पड़ रही है रिसोर्सेज की। मैं एग्जैक्टली पैसा तो नहीं बोलूँगा, मगर हाँ रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ रही है, ऐसी चीज़ों की ज़रूरत पड़ रही है जिसके बदले में लोग आपके लिए ये काम करने को तैयार हो जाएं। तो यहाँ से अब हम कह सकते हैं कि बड़े अलग-अलग इंटरेस्टिंग एस्पेक्ट जो हैं शुरू होते हैं, ट्रेड एंड कॉमर्स के रिस्पेक्ट में हो या टैक्सेशन के रिस्पेक्ट में हो, वॉर के बारे में हो, ये सारी बातें जो हैं यहाँ से एक बड़ा इंटरेस्टिंग टर्न लेना शुरू करती हैं, उसको अब हम लोग यहाँ से देखते हैं। From sixth century before common era, Brahmans began composing Sanskrit text known as Dharma Sutras. These laid down, uh, norms for rulers who were ideally expected to be Kshatriyas as well as other social categories. तो अब हम लोगों ने ये देखा कि रिसोर्सेज की ज़रूरत है आर्मी और ब्यूरोक्रेसी को मेंटेन करने के लिए, और काफ़ी सारी चीज़ों की अब ज़रूरत लग रही है। तो इसी टाइम पीरियड में, इसी छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास में ब्राह्मणों ने एक नई चीज़ शुरू करी। उन्होंने संस्कृत में एक किताब का या फिर एक से ज़्यादा किताबों को लिखना शुरू किया जिनका नाम था धर्मसूत्रास या धर्मसूत्र, जिसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं। तो ब्राह्मणों ने छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास से संस्कृत में धर्म सूत्रों को लिखना शुरू किया। अब धर्म सूत्र वो किताबें थीं या फिर वो टेक्स्ट थे जिसमें पूरे रूल्स एंड रेगुलेशंस लिखे हुए थे रूलर्स के लिए कि आपने अपना शासन कैसे चलाना है। जनरली जो शासन करने वाला रूलर या फिर राजा हुआ करता था, आइडियली एक्सपेक्ट ये किया जाता था कि वो एक क्षत्रिय होगा, और साथ ही अब उसको किस तरीके से शासन करना है, किस तरीके से अब उसको रूल करना है, एक रूलर के तौर पर उसकी क्या ड्यूटीज़ हैं और उसके, अ, क्या ड्यूटीज़ वगैरह हैं, सारी चीज़ें जो हैं उसमें लिखी हुई थी। साथ ही साथ जो दूसरी आपकी सोशल कैटेगरीज हैं, रूलर के अलावा जो दूसरे आपके लोग, अ, किसी भी, अ, आपके, अ, किसी आप कह सकते हैं श, श, किसी अंपायर में अगर रह रहे हैं, किसी राज्य के अगर अधीन है, किसी राजा के अगर वो अंडर में है, तो उनके भी फिर क्या आपके कह सकते हैं जो सोशल, अ, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, क्या उनके, अ, फंक्शंस हैं, उनसे क्या एक्सपेक्ट किया जाता है एक नागरिक के तौर पर, उनका धर्म या फिर उनका कर्तव्य क्या है, ये सारी चीज़ें भी धर्म सूत्र में लिखी हुई थी। इंटरेस्टिंग बात है कि यहाँ पर धर्म सूत्र में जो भी बातें लिखी हुई हैं उनका रिलीजियस सेंस नहीं बनता है, उनका मतलब बनता है ड्यूटी के साथ में। एक रूलर के लिए ये बोला गया है कि सबसे ज़रूरी आइडियली बेहतर होगा कि अगर वो क्षत्रिय हो, मतलब अगर क्षत्रिय ना हो तो भी चल जाएगा, मगर जहाँ तक हो सके क्षत्रिय होना ज़रूरी है। अब हम लोग अपने नेक्स्ट चैप्टर में पढ़ेंगे भी कि हर बार आपका जो रूलर है वो क्षत्रिय ही हो ऐसा भी ज़रूरी नहीं होता था। कई बार आपको ऐसे भी लोग देखने को मिले हैं जो क्षत्रिय नहीं थे बट वो रूलर बने और उन्होंने भी शासन चलाया था। तो इसीलिए धर्म सूत्रों में ऐसा नहीं लिखा था कि क्षत्रिय नहीं हो तो आप रूलर नहीं बन सकते, मगर हाँ ये बात बोली गई थी, प्रेफरेंस दिया गया था कि अगर आइडियली आप क्षत्रिय हो तो बेहतर है। अब इसी में फिर ये भी बताया गया था कि आपने जब शासन करना है तो भैया फिर आपका धर्म क्या रहेगा। धर्म सूत्र में बेसिकली धर्म लिखा गया है। तो यहाँ पर एक रूलर के धर्म के तौर पर जो बातें बताई गई थी उसका मतलब रिलीजन नहीं था, उसका मतलब ड्यूटी था। एज अ रूलर आपकी क्या ड्यूटी है, आप क्या कर सकते हो, क्या नहीं कर सकते, क्या आपको करना चाहिए, क्या आपको नहीं करना चाहिए, सारी बातें लिखी हुई थी। इसी के साथ ही साथ फिर जो आपकी दूसरी सोशल कैटेगरीज हैं उनके लिए भी यही बात लिखी हुई थी कि एक रूलर के अंडर में, एक राजा के अंडर में अगर आप रह रहे हो तो एक प्रजा के तौर पर आपकी अलग-अलग सोशल कैटेगरीज की क्या-क्या ड्यूटीज़ हैं, वो भी सारी बातें इसमें स्पेसिफाई की गई थी। और ये ड्यूटीज़ ना मानने की परिस्थिति में, ये ड्यूटीज़ अगर आप नहीं निभाते हो फिर आपके साथ में क्या क्या हो सकता है उसको भी बाकायदा स्पेसिफिकली डिस्क्राइब किया गया था। तो अकॉर्डिंगली जो रूलर्स थे उनको ये बोला गया था कि भाई आप अपनी प्रजा से टैक्स भी कलेक्ट कर सकते हैं और ट्रिब्यूट्स यानी कि गिफ्ट्स वगैरह भी ले सकते हैं। अब इसमें आप ये टैक्सेस और अपनी जो ट्रिब्यूट्स हैं वो किस किस से कलेक्ट करोगे? सबसे पहले तो कल्टीवेटर यानी कि जो किसान है उससे आप ये टैक्स या फिर ट्रिब्यूट कलेक्ट कर सकते हो। दूसरा आप जो ट्रेडर्स हैं जो व्यापार कर रहे हैं उनसे आप ये ट्रिब्यूट कलेक्ट कर सकते हो। और तीसरा जो आर्टिसंस हैं यानी कि जो काश्तकार हैं या फिर जो कल्टीवेशन के अलावा जो अदर मोड्स ऑफ प्रोडक्शन में लगे हुए हैं, कोई लोहे का काम कर रहा है, कोई सोने का काम कर रहा है, कोई मिट्टी के बर्तन बना रहा है, कोई कपड़े बनाने का काम कर रहा है, तो अलग-अलग जो आपके आर्टिसंस वगैरह हैं जो प्रोडक्शन में लगे हुए हैं अदर देन कल्टीवेशन, उनसे भी जो है आप टैक्स वगैरह ले सकते हो या ट्रिब्यूट ले सकते हो। अब इंटरेस्टिंग पॉइंट यहाँ पे ये निकल कर आता है कि जो चार वर्णों की व्यवस्था थी जिसमें ब्राह्मण या ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र की बात की जाती थी, यहाँ पर उस बेसिस पे आपको टैक्सेशन वगैरह के लिए नहीं बोला गया। यहाँ पे ये बोला गया है कि या तो कल्टीवेटर से ले लो या ट्रेडर से ले लो या आर्टिसंस वगैरह से ले लो। मतलब ये जो जाति एंड वर्ण की व्यवस्था है इस वक्त तक अभी जब धर्म सूत्र लिखे जा रहे थे तब तक एकदम क्रिस्टलाइज नहीं हुई थी, और इसको क्रिस्टलाइज होने में वर्ण व्यवस्था को काफ़ी ज़्यादा के बेसिस पर जो एक आप कह सकते हैं क्रिस्टलाइज किस्म का जो सेग्रीगेशन है उसको आने में भी टाइम था। ये पॉइंट अपन यहाँ से देख सकते हैं। But at the same time जिस वक्त राजाओं को ये कमी लग रही थी, रिसोर्सेज आपके पास कम पड़ रहे हैं, कहाँ से व्यवस्था की जाए, उसी टाइम पीरियड में धर्म शास्त्रों को लिखा जाता है और ये बात इंश्योर की जाती है कि ये तीन कैटेगरी से आपके राज्य में, कल्टीवेटर यानी कि जो खेतीबाड़ी कर रहा है, ट्रेडर यानी कि जो किसी भी तरीके का व्यापार कर रहा है, और आर्टिसन यानी कि जो खेतीबाड़ी का जो कल्टीवेशन है इसके अलावा जो किसी और तरीके का मोड्स ऑफ प्रोडक्शन कर रहा है, इनसे जो है आप टैक्स कलेक्ट कर सकते हो, इनसे आप ट्रिब्यूट्स वगैरह इकट्ठे कर सकते हो। अब यहीं से एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल निकल कर आता है। इस सवाल को डिस्कस करने के पहले एक बार फिर से मैप देखिए। हम लोग सबसे पहला जो मैप है उसको देखते हैं। ये अपना अवंती महाजनपद है, ये छेदी महाजनपद है, ये काशी हो गया, ये मगध हो गया, अंग हो गया, वज्जी हो गया, ये मल्ला हो गया, इसी तरीके से ये कौशल राज्य हो गया, पंचाल हो गया, कुरु हो गया, मत्स्य हो गया, सुरासेना। ये प्रोमिनेंटली जितने भी आपके राज्य थे, ऐसा तो नहीं हो सकता कि इन राज्यों में सारी जो ज़मीन थी वो एकदम फ्लैट ग्राउंड था और यहाँ पे सब लोग जो है एकदम बड़े-बड़े शहर बना के रह रहे थे। ज़्यादातर इलाका तो इन महाजनपदों का भी जो है वो जंगलों से घिरा हुआ था, या ज़्यादातर इलाकों पर यहाँ पर भी आपको जंगल देखने के लिए मिलते हैं। और जंगल ऐसा भी नहीं था कि सिर्फ उसमें जंगली जानवर रहते हों, जंगलों में भी इंसान रहा करते थे जिनको अपन लोग वनवासी बोलते हैं। तो जंगलों में भी इंसान रहा करते थे जिनको वनवासी बोला जाता है। तो यहाँ पर जो आपके धर्म सूत्र या धर्मशास्त्र हैं वो ये कह रहे हैं कि आप कल्टीवेटर से टैक्स ले लो, ट्रेडर से टैक्स ले लो, आर्टिसन से टैक्स ले लो। यहीं से अगला क्वेश्चन अपने दिमाग में ये आएगा कि यार महाजनपद का ज़्यादातर इलाका जो है उस पर तो जंगल वगैरह देखने को मिलते हैं। तो इन जंगलों में जो आपके फॉरेस्ट में रहने वाले लोग रहा करते थे वो हो गए, या फिर जो आपका पेस्टोरलिस्ट वगैरह हो गए, जो पशुपालन करने वाले लोग हो गए, जो भी प्रोमिनेंट, जिनका भी लेना देना प्रोमिनेंटली जंगलों के साथ में ही था, इनसे टैक्सेस वगैरह कलेक्ट किए जाते थे या नहीं किए जाते थे? एक बड़ा इंटरेस्टिंग सवाल यहाँ से बनकर आता है। आपके पास में महाजनपद है, महाजनपद में कितनी पॉपुलेशन होगी? लाख लोग रहते होंगे, दो लाख लोग रहते होंगे, इससे ज़्यादा तो लोग नहीं रहे होंगे उस टाइम पीरियड पे, पॉपुलेशन तो इतनी ज़्यादा थी नहीं। इसमें से जो भी आपकी पॉपुलेशन है, एक प्रोमिनेंट पॉपुलेशन जंगल में या तो रहती है या जंगल के से रिलेटेड है, उसके जो भी काम वगैरह हैं लेट से, और इतने इलाके में आपका फॉरेस्ट फैला हुआ है, इतने इलाके में बाकी लोग हैं, उनसे आपने टैक्स वगैरह कलेक्ट कर लिया, मगर प्रोमिनेंट इलाके में आपका जंगल फैला हुआ है और जंगल में रहने वाले आपके वनवासी या फॉरेस्ट पीपल हैं, और इसी इलाके में आपके जो पशुपालन करने वाले पेस्टोरलिस्ट हैं, इनसे टैक्स कलेक्ट किया जाता था या नहीं किया जाता था, इनसे भी जो है रिसोर्सेज वगैरह या ट्रिब्यूट लिए जाते थे या नहीं लिए जाते थे। एक सवाल ये बड़ा इंटरेस्टिंग निकल कर आता है और इसका जवाब हिस्टोरियंस के पास में एक्चुअल में नहीं है। हमारे पास में ऐसा कोई रिकॉर्ड नहीं है जिसमें या तो राजा ने ये बोला हो कि भाई मैं अपने वनवासियों से टैक्स वगैरह लेता हूँ, ना फिर वनवासियों ने ऐसा कोई रिकॉर्ड छोड़ा है अपना, या उनकी लोक कथाओं में हमको, या फिर लोक गीतों में या लोक श्रुतियों में कहीं पर हमको कुछ पता चलता है इस तरीके का। तो एग्जैक्टली हम लोग कुछ कह नहीं सकते। इससे हमको यही समझ में आता है कि प्रोमिनेंटली जो ये तीन कैटेगरीज थी, कल्टीवेटर, ट्रेडर एंड आर्टिसंस, जिन जो बेसिकली एक सेटल्ड किस्म की लाइफ अब तक जीने लगे थे, या तो खेती बाड़ी कर रहे थे या व्यापार में लगे थे, या खेती बाड़ी और व्यापार ना करके किसी और तरीके की काश्तकारी किया कर रहे थे, प्रोमिनेंटली यही लोग जो हैं टैक्स वगैरह दिया करते थे। ज़्यादातर जो हिस्सा जिससे शासन चलता था टैक्स वगैरह के बेसिस पर, वो इन्हीं लोगों से निकल कर आता था। पशुपालन करने वाले या जंगल में रहने वालों से टैक्स लिया जाता था या नहीं लिया जाता था, इसके बारे में अपन लोग जाहिर तौर पर आ, बहुत कॉन्फिडेंट तौर पर अपन कुछ कह नहीं सकते हैं। हालांकि एक इंटरेस्टिंग बात यहाँ पे भी निकल कर आती है, ये अपने को पता है कि अगर कोई नेबरिंग स्टेट है, अगर कोई लेट से कि एक महाजनपद ये हो गया, इसको अपन एम वन बोल देते हैं, और एक महाजनपद ये हो गया, इसको हम लोग एम टू बोल देते हैं। तो अगर ये महाजनपद एम वन चाहे तो एम टू के ऊपर अटैक कर कर यहाँ पर रेड कर सकती है, और यहाँ से रेड करने में या लूट मार करने में उसको जो भी चीज़ें मिलती हैं या फिर जो भी धन वगैरह मिलता है जिसको लाकर फिर वो अपना शासन चलाती है, तो फिर इस चीज़ को गलत नहीं माना जाता था। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट निकल कर आता है कि अगर कोई एक महाजनपद या कोई राजा या कोई स्टेट चाहे तो वो अपने दूसरे पड़ोसी राजा के ऊपर अटैक कर सकता है, वहाँ पर रेड कर सकता है, रेड करके लूटमार कर सकता है और वहाँ से फिर जो है युद्ध करके उससे वेल्थ वगैरह को एक्वायर कर सकता है और उसको लाकर फिर इसकी मदद से अपना शासन चला सकता है। इस चीज़ को गलत नहीं माना गया था, इस चीज़ को लेजिटिमेट माना गया था। इसके पीछे का लॉजिक समझना आसान है। सपोज कर लीजिए कि आपके पास में एक महाजनपद है एम वन और एक दूसरी महाजनपद है एम टू। सपोज कर लेते हैं ये जो महाजनपद एम वन है, इस यहाँ पर जो है इस वक्त ज़्यादा अच्छी बारिश नहीं हुई थी या फिर किसी भी वजह से यहाँ पे फसल वगैरह ख़राब हो गई, या फिर जो भी आपका अब अगर फसल ख़राब हो गई तो फिर ज़्यादातर जो व्यापार होता था वो तो अनाज का ही होता था, व्यापार भी बैठ जाएगा। अब ज़्यादातर लोगों का व्यापार नहीं हो रहा है या फसल नहीं हुई तो फिर काश्तकार भी सामान किसको बेचेंगे, उनका भी जो है व्यापार नहीं चलेगा। तो पता चला कि वो जो प्रोमिनेंट तीनों कैटेगरी हैं जिससे आप टैक्स कलेक्ट कर सकते हो, एक फसल ख़राब हो गई इसलिए ज़्यादा नहीं दे पाएगा, एक, क्योंकि फसल खराब हो गई तो व्यापार नहीं हुआ इसलिए ज़्यादा नहीं दे पाएगा, और क्योंकि यही दोनों इसके मेन कस्टमर्स हुआ करते थे, इनके पास में पैसे नहीं है तो फिर इसका भी सामान नहीं बिका तो ये भी नहीं दे पाएगा। पता चला कि इस बार जो ये एम वन वाली जो आपकी महाजनपद है इसका टैक्स कलेक्शन बहुत ज़्यादा कम हो गया, मगर अब शासन तो चलाना है, अब क्या किया जाए। ऐसी परिस्थिति में उसको खबर लगती है कि जो एम टू महाजनपद है भाई यहाँ पर टैक्स कलेक्शन भी अच्छा है, लोगों के पास पैसा वैसा भी खूब है और काफ़ी वैभव है, और अपने पास में अभी स्थिति खराब है तो अब क्या करें। अगले साल तक जब, आ, जब तक अपन को फिर से टैक्स वगैरह कलेक्शन करना है मानसून वगैरह के बाद में, तब तक तो पता चला बहुत लेट हो जाएगा। ऐसे में अब क्या करें, तो अपन ने काम किया, उठा के कर दिया रेड, या फिर अपने पास में जो आर्मी या फिर एडमिनिस्ट्रेशन अपन ने इतना बना रखा है, लोगों को लेकर गए, अपन ने चढ़ाई कर दी, यहाँ से लूटमार मचाई, वेल्थ इकट्ठी करी और उसको लेकर वापस आ गए, क्योंकि अपने को अपने को भी जिंदा रहना है, काम तो चलाना पड़ेगा। और उसकी मदद से फिर जो है अपन लोग अपना शासन वगैरह चला रहे हैं। इस चीज़ को धर्मशास्त्रों में, धर्मसूत्रों में भी गलत नहीं माना गया, इसको सामाजिक तौर पर भी लेजिटिमेट माना जाता था, क्योंकि राजा का कर्तव्य है अपनी प्रजा की रक्षा करना, उसके हितों का पालन करना, और अगर इसके लिए उसको फिर किसी दूसरे राज्य के ऊपर अटैक कर कर वहाँ से वेल्थ एक्वायर करना भी पड़ रही है तो इस चीज़ को भी करना वाजिब माना जाता था, लेजिटिमेट माना जाता था। ये एक बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट है, इसको याद रखना है कि नेबरिंग स्टेट्स के ऊपर रेड कर कर उनसे वेल्थ एक्वायर करना लेजिटिमेट सोर्स माना गया था, रिकॉग्नाइज था, इसको गलत नहीं माना गया था। अच्छा, अब रेगुलर बेसिस पर जब लोगों को पता चला कि यार अपन इसके ऊपर हमला कर कर जो है रिसोर्सेज वगैरह इकट्ठा कर सकते हैं, तो फिर ये चीज़ धीरे धीरे बढ़ने लगी। एम वन वाले ने पहली बार पता चला मजबूरी में जो है एम टू के ऊपर अटैक किया था, महाजनपद वन ने महाजनपद टू के ऊपर मजबूरी में अटैक किया था, तो खाने के जो है दिक्कत हो गई थी। मगर जब उसको पता चला कि यार यहाँ पर जाके कि इन लोगों के पास तो बहुत सारा है और खूब सारी वेल्थ इकट्ठी करके वो लेकर आ गया, ना सिर्फ उसने अपना शासन अच्छे से चलाया बट जो वेल्थ थी उसके चलते उसकी लाइफस्टाइल इंप्रूव हो गई। तो अब ये जो एम वन महाजनपद वाला आदमी है या जो रूलर है, उसकी स्थिति हो जाएगी मिर्जापुर के गुड्डू भैया जैसी। वो जो डायलॉग है कि शुरू मजबूरी में किए थे बट अब मजा आने लगा है, तो बस वही वाली बात यहाँ पर हो जाएगी। तो भाई ने देखा कि यार इसमें तो ये तो बड़ी अच्छी चीज़ है, इसमें तो अपन गए अटैक वटैक किया, ज़्यादा कुछ नाटक नहीं हुआ, लेकर आ गए, यही काम अपन फिर से कर सकते हैं। तो पता चला भाई ने फिर एम टू के ऊपर कुछ वक्त के बाद में रेड कर दी, एम टू के बाद में उसने एक अलग महाजनपद एम थ्री के ऊपर रेड कर दी, इसी तरीके से इसने किसी और के ऊपर रेड कर दी। तो जैसे जैसे अब यही चीज़ जो एम थ्री ने एम टू के ऊपर रेड कर दी या फिर एम फोर ने जो एम वन के ऊपर रेड कर दी, तो ये जो महाजनपदें थी एक दूसरे के ऊपर इस तरह से हमला कर कर बड़ी मात्रा में वेल्थ वगैरह जो है उसको एक्वायर कर कर अपने राज्य में लेकर जाने लगे, और इस तरीके से भी जो है लूट मार भी एक तरीके या अटैक कर कर लूट मार करना और पैसा इकट्ठा करना, धन इकट्ठा करना, रिसोर्सेज इकट्ठे करना, उससे अपना जो है फिर शासन प्रशासन चलाना, इसको क्योंकि लेजिटिमेट माना जाता था तो फिर ये धीरे धीरे बढ़ने लगा। अब जब इस तरीके की चीज़ें होने लगी तो फिर धीरे धीरे स्टेट्स ने इसको काउंटर करने के लिए और इस चीज़ को ज़्यादा अच्छे से करने के लिए स्टैंडिंग आर्मीज़ को मेंटेन करना शुरू कर दिया। पहले ये होता था कि जो आदमी किसान है नॉर्मल टाइम पीरियड पे, अब रेड मारने चलना है तो उससे बोल दिया कि अब खेती किसानी छोड़ भैया, रेड मारने चलना है, वो चले गए रेड मारी, वहाँ से फिर बच बचा के अगर आ गए तो फिर अपना खेती किसानी करने लगे। तो पहले कोई रेगुलर स्टैंडिंग आर्मी नहीं हुआ करती थी, एक आदमी एक काम कर रहा है, उसके बाद में लड़ने लड़ने मरने की ज़रूरत पड़ी तो वही दूसरा काम करने लगा, वो काम खत्म हो गया तो फिर वो लौट के आ गया और अपना नॉर्मल जो पेशा था उसमें फिर से लग गया, अपनी नॉर्मल ज़िंदगी चलने लगी। मगर अब ऐसा नहीं हुआ। जब एक के बाद एक के बाद एक अटैक्स और इस तरीके की रेड बढ़ने लगी तो इसको ज़्यादा, रेड को ज़्यादा अच्छे से करने के लिए और रेड अगर होती है तो इसको रोकने के लिए, दोनों चीज़ों के लिए आपके अलग अलग महाजनपदों ने अपनी अपनी अलग अलग स्टैंडिंग आर्मीज जो हैं, रेगुलर आर्मीज मेंटेन करना शुरू कर दी, जिनका काम ही जो था वो लड़ना भिड़ना था, या तो अटैक करना था किसी दूसरे राज्य के ऊपर लूटमार करने के लिए, या फिर अगर आपके ऊपर अटैक हुआ है तो फिर उसको डिफेंड करना था, उस लूट मार से अपने राज्य को बचाना था। दोनों चीज़ों के लिए आपको आर्मी की ज़रूरत पड़ने लगी और ये स्टैंडिंग आर्मीज फिर यहाँ से डेवलप होना शुरू हुई। साथ ही साथ अब क्योंकि आपके शासन प्रशासन बढ़ गए थे, आर्मी मेंटेन करना पड़ रही है, यानी कि आपका आपका जो महाजनपद है वो काफ़ी ज़्यादा मजबूत हो गया था, काफ़ी वहाँ पर रेवेन्यू और रिसोर्सेज इकट्ठे हो गए थे। अब इतने रेवेन्यू और रिसोर्सेज को प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट किस तरह से किया जाए, किसको कितनी तनख्वाह दी जाए, किससे क्या काम लिया जाए, आपका पूरा जो एडमिनिस्ट्रेशन है उसका कैसे प्रबंध किया जाए, इसके लिए फिर आपको एक रेगुलर ब्यूरोक्रेसी की या फिर एक प्रशासन की भी ज़रूरत पड़ने लगी। तो लोगों को स्पेसिफिकली जो है फिर ब्यूरोक्रेसी के काम के लिए जो है रिक्रूट किया जाने लगा कि अब से भैया तुम्हारा काम ही जो है वो ब्यूरोक्रेसी का है। अब ये नहीं है कि तुम अपने खेतों में भी काम करोगे और उसके बाद फ्री होके आए और तुमने हमारी थोड़ी सी मदद कर दी, अब ऐसा नहीं है। अपना खाना पीना लेकर आओ, दिन भर बैठ कर ये ब्यूरोक्रेसी का काम करो और शाम को घर जाओ, और जो भी एक ड्यूरेशन होता होगा उसके बाद में इस पर्टिकुलर काम का तुम्हें मेहनताना भी मिलेगा, कुछ ना कुछ श्रम या फिर कुछ ना कुछ सैलरी भी दी जाएगी। तो इस तरीके से इस टाइम पीरियड पे ये जो लगातार रेड्स हो रही थी, ये जो एक दूसरे की लूट मार करने का जो एक पूरा लेजिटिमेट बिजनेस शुरू हो गया था, इसके चलते रेगुलर आर्मीज अस्तित्व में आ जाती हैं। हर एक आपका जो आ, हर एक जो महाजनपद है वो अपनी खुद की एक फौज रखना शुरू कर देता है, और क्योंकि लूटमार वहीं पर होगी जहाँ पर पैसा होगा, तो उस वेल्थ के रीडिस्ट्रीब्यूशन के रिस्पेक्ट में उस वेल्थ को कैसे ऑर्गेनाइज कराना है, उसका कैसे इस्तेमाल करना है एडमिनिस्ट्रेशन चलाने में, इन सारी चीज़ों को ध्यान रखने के लिए ब्यूरोक्रेसी या एडमिनिस्ट्रेशन भी जो है वो रेगुलर बेसिस पर रखा जाने लगा। Others continue to depend on militia recruited more often from no, uh, than not from the peasantry. तो ज़्यादातर जो आपकी महाजनपदें थी जहाँ पे लगातार हमले हो रहे थे, तो उन्होंने तो ये करना शुरू कर दिया जिनके साथ में इतना खतरा नहीं था, जैसे कि ऐसी कोई महाजनपद है जो पहाड़ों से घिरी हुई है, या फिर ऐसी कोई महाजनपद है जहाँ पे जनरली रेड नहीं होती है, तो वो लोग फिर इस तरीके की स्टैंडिंग आर्मीज और ब्यूरोक्रेसी वगैरह मेंटेन नहीं करते थे। वो लोग फिर अपना जो नॉर्मल अपना पीजेंट्री है उन्हीं लोगों से काम चलाते थे कि भाई अभी तो अपना नॉर्मल काम करो, मगर अगर कभी लड़ने वड़ने की ज़रूरत हो तो आ जाना। ये पुराने ढर्रे पर चलते रहे क्योंकि इनको उतना खतरा नहीं था या उनको उतनी ज़रूरत नहीं लगी। जिनको सबसे ज़्यादा खतरा था, सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी, जिनको सबसे ज़्यादा लूटमार करनी थी, उन्होंने इस तरह से स्टैंडिंग आर्मीज एंड ब्यूरोक्रेसीज वगैरह बनाना शुरू कर दिया। ये भी एक बहुत बड़ी वजह है कि कुछ महाजनपदें जो हैं वो वक्त के साथ में मजबूत होती चली गई, स्ट्रॉन्गर होती चली गई, और कुछ जो है वो कंपैरेटिवली उतनी मजबूत नहीं हुई। तो अल्टीमेटली फिर वो जो थी इन बड़ी स्ट्रॉन्गर महाजनपदों ने उनको अटैक कर कर उनको अपने कब्जे में ले लिया, उनको जो है कंज्यूम कर लिया और अपने अंपायर का या फिर अपने शासन का पार्ट बना लिया। तो ये भी एक वजह थी, कई सारी जो छोटी छोटी आपकी महाजनपदें थी वो वक्त के साथ में ख़त्म हो गई, और कुछ जो है बाद में आते आते प्रोमिनेंटली मजबूत या पावरफुल महाजनपदें जो हैं वो हमको अस्तित्व में देखने के लिए मिलती हैं।
चलें अब हम बात करते हैं नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जिसका नाम है फर्स्ट अमोंग द 16 मगध। इसमें हम लोग ये देखेंगे कि मगध महाजनपद बाकी सारी महाजनपदों की अपेक्षा किस तरह से राइज कर स-, करके सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में उभर कर या फिर निकल कर आता है, एंड फर्दर इसका कैसे एक अंपायर के रूप में भारत के सबसे शुरुआती और सबसे पावरफुल अंपायर के रूप में इसका उदय होता है, इसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे। बट ये सारा डिस्कशन करने के पहले एक बार आप मगध की फोटोग्राफ देखिएगा शुरुआती फेज में, और उसके बाद में फिर ये कैसे धीरे-धीरे बढ़ता है और कैसे ये धीरे-धीरे इंक्रीज होता चला जाता है, इसको फिर आप कंपेयर करिएगा। सबसे शुरुआती फेज में पाँचवीं छठा, पाँचवीं छठी शताब्दी ईसा पूर्व की अगर बात की जाए, जब मगध का राइज शुरू नहीं हुआ था तब एक महाजनपद के रूप में ये सिर्फ इतने इलाके तक फैला हुआ था। ये जो ग्रीन कलर, ये जो रेड कलर से मैंने इसको पूरा डार्कन किया है, इतना इतना पोर्शन अपना मगध का हुआ करता था। ठीक है जी, इतने इतने पोर्शन में, इतने इतने इलाके में हमको मगध देखने के लिए मिलता है। आज की तारीख में ये इलाका कहाँ पर है प्रोमिनेंटली? ये इलाका बिहार में, आ, का जो बिहार का जो, आ, का जो क्षेत्र है वहाँ पर मगध का प्रोमिनेंटली आपको हिस्सा देखने के लिए मिलता है। ये पाँचवीं छठी शताब्दी ईसा पूर्व के आसपास का मैप है। अब यहाँ से किस तरह से राइज करता है और किस तरह से बढ़ता चला जाता है उसको हम लोग डिस्कस करेंगे। Between 6th and the 4th century before Common Era, Magadh in present day Bihar became the most powerful महाजनपद। यानी कि छठी से चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के लगभग दो सौ ढाई सौ साल के बीच में मगध जो है वो सबसे पावरफुल महाजनपद के तौर पर निकल कर आता है, सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में राइज करता है। अब मैंने आपको जो पीछे मैप दिखाया था उसको ज़रा कंपेयर करिएगा इस वाले मैप के साथ में। अब वहाँ पर अपन ने ये देखा था कि मगध एक इतना लगभग छोटा सा पोर्शन था, उसकी अपेक्षा चौथी शताब्दी ईसा पूर्व आते आते मगध, आ, का जो है फैलाव या फिर राइज काफ़ी ज़्यादा होने लगा था। धीरे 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 अपने आसपास की काफ़ी सारी महाजनपदों को इसने अपने अंदर समेट लिया था और एक काफ़ी पावरफुल, काफ़ी बड़ी, इनफैक्ट सबसे बड़ी महाजनपद के रूप में जो है मगध का उदय होता है। अब आप इसको कंपेयर करिए, कहाँ वो इतना छोटा सा पोर्शन अपन ने देखा था इसके पहले वाले मैप में और कहाँ जो है ये फैलते फैलते चौथी शताब्दी ईसा पूर्व आते आते इस लेवल तक जो है पहुँच जाता है। तो यहाँ पे अब अपने को क्लियर कट दिख रहा है कि मगध जो है एक सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में इन दो शताब्दियों के बीच में निकल कर आया था। अब कैसे निकल कर आया था उसको अपन लोग डिस्कस करेंगे। Modern historians explain this development in a variety of ways. तो मॉडर्न हिस्टोरियंस जो हैं इस डेवलपमेंट की या फिर ये जो पूरा अंपायर के रूप में मगध जो है राइज अभी करेगा जिसको हम लोग डिस्कस करेंगे, या फिर एक सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में जो ये राइज किया है, इस पूरी डेवलपमेंट को समझाने के पीछे जो इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं उनको हम लोग अभी देखने वाले हैं। हिस्टोरियंस को क्या लगता है कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट फैक्टर्स थे। तो सबसे पहला है Magadh was a region where agriculture was specially productive.
मगध का जो ये पूरा क्षेत्र है, ये वो क्षेत्र है जहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा प्रोडक्टिव था। ये बात बिल्कुल सही है, क्योंकि इस पूरे के पूरे क्षेत्र में काफ़ी सारी नदियाँ बहती हैं, गंगा नदी यहाँ से जाती है, गंगा की काफ़ी सारी ट्रिब्यूटरीज यहाँ से बहती हैं। इसके चलते जो ज़मीन है, जो मिट्टी है, वो बहुत ज़्यादा उपजाऊ है। अब मिट्टी क्योंकि बहुत ज़्यादा उपजाऊ है, इसके चलते यहाँ पर एग्रीकल्चर करना बाकी ऐसे क्षेत्र जहाँ पर इतनी सारी नदियाँ नहीं हैं, इतना अच्छी जलवायु नहीं है, इसकी अपेक्षा वहाँ पर अगर आप एग्रीकल्चर करते तो उसकी अपेक्षा यहाँ पर एग्रीकल्चर करना कंपेरेटिवली आसान है, या फिर ज़्यादा एफर्ट्स लगाए बिना आपको यहाँ पर एग्रीकल्चर में ज़्यादा प्रोडक्टिविटी देखने के लिए मिलेगी, ज़्यादा आउटपुट देखने के लिए मिलेगा। अब अगर एग्रीकल्चर में आउटपुट ज़्यादा हो रहा है, अगर किसान की पैदावार ज़्यादा हो रही है, तो अपन ने इसके थोड़ी देर पहले देखा था कि धर्मशास्त्रों में ये लिखा हुआ है कि रूलर आपके जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूसर्स हैं उनसे टैक्स वसूल सकता है। अगर आपका आउटपुट बढ़ गया है, आपकी खेती बढ़ गई है, इसका मतलब आपसे जो टैक्स लिया जा रहा है वो भी बढ़ जाएगा। और अगर टैक्स बढ़ेगा, टैक्स का कलेक्शन बढ़ेगा, तो इससे आपकी अंपायर की आर्थिक स्थिति ठीक होगी। इसकी मदद से वो अपना एडमिनिस्ट्रेशन ज़्यादा अच्छे से चला सकते हैं, ज़्यादा बड़ी आर्मी रख सकते हैं। एंड जाहिर सी बात है, ज़्यादा बड़ी ज़्यादा पावरफुल आर्मी का फिर अपना एक रोल होगा, रोल होता है किसी भी अंपायर को एक्सपेंड करने में। वही बात मगध के ऊपर लागू होती है। तो पहला प्रोमिनेंट रीज़न कि मगध जिस क्षेत्र में बसा हुआ था, यहाँ पर एग्रीकल्चरल बहुत प्रोडक्टिव था। एंड जैसे जैसे फर्दर फिर एग्रीकल्चर का एक्सपेंशन होता चला गया, तो इसके चलते आपका प्रोडक्शन बढ़ता चला गया। प्रोडक्शन बढ़ने के चलते टैक्स बढ़ा, और टैक्स के बढ़ने के चलते फिर कहीं ना कहीं टैक्स के बढ़ने के चलते अंपायर की जो है फाइनेंशियल स्थिति एंड अल्टीमेटली मिलिट्री और बाकी सारी चीज़ों में इंप्रूवमेंट हमको देखने के लिए मिलता है। दूसरा, Besides, iron mines in present day Jharkhand were accessible and provided resources for tools and weapons. दूसरा जो कि इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो ये है कि आज का जो मगध का वो इलाका जो आज की तारीख में झारखंड में है, जहाँ पर आयरन की माइंस या लोहे की खानें आपको मिलती हैं, ये एक्सेसिबल थी आपको अपने महाजनपद में। यहाँ से अब जो लोहा या फिर आयरन ओर मिलता था उसकी मदद से उसको पिघला कर आपने अलग अलग एग्रीकल्चरल टूल्स को बनाया, अलग अलग वेपन्स को तैयार किया। एग्रीकल्चरल टूल्स के जितना ज़्यादा बड़ी मात्रा में आपने एग्रीकल्चरल टूल्स बनाकर अपने प्रोड्यूसर्स को, अपने फार्मर्स को बांटे, उन्होंने उतना ज़्यादा आपको प्रोडक्शन बढ़ा कर दिया। अब प्रोडक्शन जितना ज़्यादा बढ़ा उतना ज़्यादा आपका टैक्स बढ़ता चला गया। अब यहाँ पर देखिएगा कितना एक कह सकते हैं विशियस सर्कल या फिर एक लूप बनता चला जा रहा है, क्योंकि जलवायु बड़ी अच्छी है और पानी की कोई समस्या नहीं है, मिट्टी बहुत बढ़िया है, तो एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन बढ़ रहा है। अब देखिएगा चीज़ें कितना ज़्यादा जो है आपस में आकर जुड़ जाती हैं। प्रोडक्शन ज़्यादा बढ़ रहा है तो फिर जो राजा है वो किसानों से टैक्स ज़्यादा ले सकता है, टैक्स कलेक्शन बढ़ रहा है तो फिर आप मिलिट्री के ऊपर खर्च कर सकते हो और बाकी सारी चीज़ें कर सकते हो। और इसी को एग्रीकल्चर का प्रोडक्शन बढ़ाने में आयरन का जो माइंस हैं वहाँ से जो लोहा मिल रहा है उसकी मदद से जो टूल्स बनाए जा रहे हैं वो भी एक इंपॉर्टेंट रोल अदा कर रहे हैं। अब बड़ी मात्रा में यहाँ पे आयरन एसेसिबल है तो यहाँ से टूल्स की व्यवस्था, यहाँ से जो आयरन निकला उसकी मदद से आपने टूल्स बनवाए, टूल्स बनवाकर आपने अपने एग्रीकल्चरल जो प्रोडक्शन करने वाले लोग थे, अपने किसान जो थे, उनको बांट दिए। तो इसके चलते जो प्रोडक्शन बढ़ रहा था ये और ज़्यादा एक्सपोनेंशियली ग्रो करने लगा। ये जितना ज़्यादा ग्रो करेगा तो आपका जो टैक्स कलेक्शन है वो भी और ज़्यादा बढ़ने लगेगा। तो यहाँ पर एक विशियस साइकिल बन गया। अब इस टैक्स कलेक्शन की मदद से आप अपनी आर्मी के ऊपर भी खर्चा कर सकते हो और साथ ही साथ आप अपने एडमिनिस्ट्रेशन पे भी खर्चा कर सकते हो। और फिर फौज के लिए भी इसी आयरन ओर से, यहीं पे जो लोहे की खाने हैं, यहीं से जो आपको लोहा मिल रहा है, उसकी मदद से और वेपन्स बनाए जा सकते हैं। तो ये वेपन्स आपकी सेना को और ज़्यादा मजबूत कर रहे हैं। पता चला कि एक कोई दूसरी महाजनपद है जहाँ पे लोहे की खाने नहीं हैं, उनको अगर अपने लिए लोहे के वेपन्स खरीदने हैं तो उनको महंगे दाम पे किसी से खरीदना पड़ रहा है, और अपने पास में क्योंकि आपके पास में ये आयरन की ओर हैं तो आपको अलग से कहीं से लोहा लाने की ज़रूरत ही नहीं है, आप खुद ही जो है उसके वेपन्स बना ले रहे हो। या फिर अब अगर किसी और को भी ज़रूरत है तो आप बड़ी ऊंची कीमत पर वेपन्स को बेच रहे हो और इससे भी आप पैसा कमा रहे हो। तो आयरन माइंस क्योंकि इनके पास में मौजूद थी और इन आयरन माइन से प्रचुर मात्रा में लोहा जो है वो निकाला जा रहा था, उसका इस्तेमाल टूल्स को बनाने के लिए और वेपन्स को बनाने के लिए बड़ी मात्रा में किया गया। इस आ, ये जो इसका इस्तेमाल है, ये जो यूटिलाइजेशन है, इसने एग्रीकल्चर को भी बढ़ाया है और इसने सेना को भी जो है मजबूत करने में बहुत ज़्यादा मदद करी है। इसके बाद तीसरा इंपॉर्टेंट फैक्टर जो हिस्टोरियंस मानते हैं मगध के राइज में इंपॉर्टेंट था, वो है हाथी। Elephants, an important component of the army, were found in the forest in the region. इस ज़माने में जितनी भी आपकी युद्ध हुआ करते थे, जितने भी वॉर्स वगैरह लड़े जाते थे, उसमें एलिफेंट का एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता था। इनफैक्ट अगर आप पुराने ऐतिहासिक अगर युद्ध उठाकर देखेंगे तो ग्यारहवीं बारहवीं शताब्दी तक भी हाथियों का काफ़ी इस्तेमाल होता रहा है। अपने भारत में जो युद्ध कला थी उसमें एलिफेंट्स काफ़ी मात्रा में इस्तेमाल होते थे। तो क्योंकि आर्मी का एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट जो है वो हाथी थे, और फिर वही बात कि यहाँ पर क्योंकि इस इलाके में जो जंगल पड़ते थे वहाँ पर इस पूरे क्षेत्र में हाथी काफ़ी मात्रा में पाए जाते थे, तो यहाँ से हाथियों को पकड़ना, छोटी उम्र में ही उनको पकड़ लेना और उसके बाद में फिर उनको ट्रेन करना अपने आर्मी के जो भी ज़रूरत है उसके हिसाब से ज़्यादा आसान था, बजाय किसी दूसरे रूलर को किससे कंपेयर करें अगर आप, कि जहाँ पर हाथी या तो होते नहीं हैं या फिर कम होते हैं या फिर उनको बाहर से लाना पड़ रहा है, उसके लिए फिर महावत रखना पड़ रहा है, और वो सब करने के बाद में भी उतने हाथी मेंटेन नहीं कर पा रहे फौज के लिए जितने ज़रूरी हैं। उसी को कंपेयर कर लीजिए कि भैया आपको हाथियों की कमी पड़ रही है, आपने रीजन में गए, जितने चाहिए उतने हाथी पकड़े, उनको लेकर आए, ट्रेन किया, ट्रेन कर कर अपनी सेना में शामिल कर दिया, आपकी आर्मी जो है वो वैसी बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगी। आप सोच कर देखिए कि अगर आपने दस हज़ार लोगों की फौज भेज दी कहीं पर दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ हाथियों के साथ में, वो दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ हाथी जो है अपने आप में कहीं ना कहीं एक आपका पावर प्रोजेक्शन ऐसा कर देंगे कि रूलर एक बार जो आपका अपोनेंट में है वो लड़ने से पहले सोचेगा कि यार लड़ूँ कि आ, मतलब इनके साथ में संधि कर लूँ। जैसे आज की तारीख में होता है कि आप अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स को, जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका खूब करता है, अपने एयरक्राफ्ट कैरियर्स को कहीं पर भेज देता है किसी रीजन में जहाँ पर उसको कोई शांति वार्ता करनी हो, और उसके बाद में फिर दादागिरी करता है कि अगर आपने हमारी शर्तें नहीं मानी तो एयरक्राफ्ट कैरियर खड़ा है, हम यहाँ से भी निकलेंगे, वो मिसाइलें मारना शुरू कर देंगे आपके ऊपर। अब देख लीजिए, तो ये बेसिकली पावर प्रोजेक्शन है। उसी तरीके से उस ज़माने में क्योंकि हाथी जो हैं वो अपने आप में एक बहुत इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल एलिमेंट थे आर्मी के, दस हज़ार लोगों की फौज भेज दी है और उसके साथ में आपने दो सौ पाँच सौ हाथी भेज दिए, वो दो सौ पाँच सौ हाथियों का जो प्रभाव पड़ेगा, जो पावर प्रोजेक्शन होगा, वो कहीं ना कहीं बहुत इंपॉर्टेंट एक रोल अदा करेगा आ, किसी भी आदमी को रिकंसिडर करने में अपने फैसले को कि वो मगध से लड़े या ना लड़े। और ये भी एक बहुत बड़ी वजह रही कि काफ़ी सारे लोगों ने बिना लड़े ही जो है मगध की दास्ता स्वीकार कर ली, कई सारे लोगों ने जो है लड़ाई लड़ी तो उसके बाद वो जीत नहीं पाया। और ये एक प्रोमिनेंट रीज़न रहा कि ये जो वेपन्स आपने खूब सारे बनाए थे आयरन टूल से, और जो ये अपनी अच्छी खासी एक बड़ी मात्रा में जो हाथियों को शामिल कर लिया था अपनी आर्मी में, इसने मगध को एक एडवांटेज या फिर एक एज बाकी सारी महाजनपदों के ऊपर दे दिया। और इस एडवांटेज या फिर इस एज का इस्तेमाल करते हुए दो सौ सालों के अंदर अंदर सोलह महाजनपदों में से बहुत सारी महाजनपदों को अपने अंदर जब्त करके मगध एक सबसे पावरफुल महाजनपद के तौर पर निकल कर आया। लास्ट पॉइंट था कम्युनिकेशन का। Ganga and its tributaries provided a means of cheap and convenient communication. देखिए, किसी भी अंपायर को अगर आपने सुचारू रूप से चलाना है तो सबसे ज़रूरी होता है कि आपको इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे, और अगर आपने किसी को कोई इंस्ट्रक्शंस वगैरह देने हैं तो वो टाइम से उसके पास पहुंच जाएं और वो उसके अकॉर्डिंगली फिर उन, उन इंस्ट्रक्शंस के ऊपर वो काम कर सके। आ, उस ज़माने में अब ना दूर दूर संचार का तो कोई माध्यम था नहीं। अगर कहीं से मगध के किसी दूर के इलाके में अगर कोई घटना हो गई, कोई रेबेलियन हो गई, कोई एक्टिविटी हो गई, कहीं से पता चला कि कोई हमला करने के लिए फ़ौज लेके आ रहा है, अब अगर ये खबर आपको उसकी राजधानी तक पहुंचानी है तो एक रास्ता तो यह है कि आप ज़मीन के रास्ते से बाय फुट जाओ, दूसरा ये हो सकता है कि आप किसी जानवर वगैरह के ऊपर, प्रोमिनेंटली घोड़े वगैरह के ऊपर बैठ कर जाओ। एक ये हो सकता था उस ज़माने में कि आप किसी नदी के रास्ते निकल जाओ। ये जो सारे माध्यम थे कि बाय फुट जाओ, पैरों को चल के, या घोड़े पे बैठ कर जाओ, या फिर हाथी पे बैठ कर जाओ, या फिर नदी के रास्ते आप निकल जाओ, इन सारे मोड्स में नदी के रास्ते अगर आप जाओगे तो, और अगर आपको धारा जो है उसका प्रभाव भी अपने साथ में मिल गया, अगर धारा के बहाव के या डायरेक्शन ऑफ फ्लो के साथ ही अगर आप फ्लो कर रहे हो, तो इससे आपको कहीं ना कहीं जल्द, आप बहुत जल्दी पहुंच सकते थे उस टाइम पीरियड के हिसाब से। ये सबसे फास्टेस्ट मोड ऑफ कम्युनिकेशन हुआ करता था। तो क्योंकि मगध में गंगा बह रही हैं, गंगा जी के साथ ही साथ गंगा नदी की जो दूसरी ट्रिब्यूटरी नदियां थीं वो सारी की सारी भी यहाँ पे बह रही थी, तो इसके चलते अगर आपने मगध के किसी भी क्षेत्र में राजधानी से कोई खबर पहुंचानी है, किसी भी क्षेत्र से अगर राजधानी तक कोई खबर लेकर आना है, तो इन नदियों के रास्ते ये जो पूरा जाल था, आप नौका की मदद से, नाव की मदद से जल्दी आ सकते थे, जल्दी खबर दे सकते थे। अकॉर्डिंगली फिर उस जो भी आपकी इन्फॉर्मेशन है उसके ऊपर जो भी निर्णय लेना है, वो निर्णय लेके जो भी गतिविधि करनी है वो की जा सकती थी। तो ये जो कन्वीनियंट और एक फास्टेस्ट मोड ऑफ कम्युनिकेशन के तौर पर ट्रिब्यूटरीज का गंगा नदी की और गंगा नदी को इस्तेमाल किया जाता था, ये जो चीप और बहुत फास्टेस्ट मीन ऑफ कम्युनिकेशन था, इसने भी मगध को अपना एक सुपीरियॉरिटी मेंटेन करने में बहुत ज़्यादा मदद करी है।
बाकी सारे अंपायर्स के पास में एडवांटेज नहीं था कि उनके पास में ज़मीन, उस, उनके पास में नदियों का इतना अच्छा नेटवर्क हो जिसमें एक से दूसरी जगह आने जाने में कम वक्त लगे और उसके अकॉर्डिंगली फिर वो इन्फॉर्मेशन जल्दी एक से दूसरी जगह पहुंचा सकें और उसके ऊपर फिर एक्शन ले सकें। क्योंकि मगध के साथ में एडवांटेज था और ये एडवांटेज आने वाले 200 साल तक छठी से लेके चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक उनके फेवर में रहा, आगे भी रहा, बट छठी से लेके चौथी शताब्दी ईसा पूर्व तक के टाइम पीरियड में क्योंकि ये चीज़ इनके फेवर में गई, इसके चलते ये बाकी अंपायर्स वगैरह के ऊपर एक एडवांटेज या फिर एक बाकी महाजनपदों के ऊपर एक एडवांटेज या फिर एक एज मेंटेन करते थे और इसी के चलते ये काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से एक्सपैंड करते चले गए और आपको 200 सालों के अंदर इतने छोटे से महाजनपद से इतना बड़ा जो है फैलाव हमको देखने के लिए यहाँ पर मिलता है। However, early Buddhist and Jaina writers also wrote about Magadh attributed Uh, however, early Buddhist and Jaina writers who wrote about Magadh attributed its power to policies of individuals. तो ये जो हम लोगों ने इसके पहले वाले स्लाइड में ये सारे फैक्टर्स पढ़े थे कि एग्रीकल्चरल, अ, जो प्रोडक्शन था वो काफ़ी ज़्यादा था, आयरन माइंस की वगैरह मदद से काफ़ी सारी चीज़ें थी, हाथी मिल जाते थे, गंगा और इन सब की मदद से कन्यू-, अ, कम्युनिकेशन वगैरह सब बढ़िया चल रहा था। इन सारे फैक्टर्स के अलावा अगर हम उस टाइम पीरियड के इतिहास को दर्शाने वाले जो सबसे शुरुआती बुद्धिस्ट या फिर जैन टेक्स्ट को अगर पढ़ते हैं तो उससे हमको पता चलता है कि इन टेक्स्ट को लिखने वाले जो राइटर्स थे उन्होंने ये जो फैक्टर्स हम लोगों ने अभी डिस्कस किए हैं इसके अलावा भी मगध का जो ये पावर का राइज हुआ है इसके पीछे इसको रूल करने वाले कुछ इंडिविजुअल रूलर्स की पॉलिसी को भी जो है जिम्मेदार बताया। इनका कहना यह है कि मगध के साथ में जितने एडवांटेजेस थे वो तो थे ही थे, इसके अलावा इसके जो राजा रहे हैं छठी से लेकर चौथी शताब्दी ईसा पूर्व के बीच में, ये राजा बहुत ज़्यादा एम्बिशियस थे, रुथलेसली एम्बिशियस थे। मतलब ये बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कि अपने अंपायर को बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध थे। ये पूरी तरह से जो है तन मन धन से लगे हुए थे कि भाई मुझे अपने अंपायर को मजबूत से मजबूत और पावरफुल से पावरफुल बनवाना है। ऐसा नहीं कि एक जंग जीती और उसके बाद में बैठ गए, दो जंग जीती और बैठ गए, ऐसा नहीं है। इनका ये था कि बस बढ़ते चलो, लगातार लड़ते चलो, लगातार अपने अंपायर को फैलाते चलो और सबको अपने अधीन आपको लेकर आना है। तो ये जो रुथलेस एम्बिशन था अपने, अ, उन सारे राजाओं का जो सिक्स से लेके fourth century before common era के बीच में आए हैं मगध में, ये भी एक बहुत बड़ा रीजन था जिसके चलते मगध इस तरीके से फैलता चला गया, इस तरीके से सबसे पावरफुल महाजनपद के तौर पर निकल कर आया। इसमें प्रोमिनेंटली तीन राजाओं का जिक्र आता है। सबसे पहले बिंबिसार का जिक्र आता है जिन्होंने इस पूरे के पूरे अभियान की शुरुआत करी। उसके बाद में आते हैं अजातशत्रु। अब इनके लिए एक और नाम इस्तेमाल किया जाता है, वो है अजात शत्रु। बट क्योंकि अपन लोगों ने पहले डिस्कस किया था, पहले लेक्चर में मैंने आपको बताया था कि इस किताब में हम लोग प्राकृत भाषा में जो नाम है उसको लेकर चलेंगे, तो प्राकृत भाषा में अजात शत्रु को अजात सत्तू बोला गया, इसलिए इस किताब में लोगों ने इसको अजात सत्तू लिखा।
अब अजात शत्रु बोलें, अजात शत्रु बोलें, बात वही पड़ती है। तो दूसरे जो रूलर रहे वो अजात शत्रु रहे, अजात शत्रु रहे, इन्होंने भी मगध को बढ़ाने में काफी ज्यादा रोल अदा किया है। एंड तीसरे थे महापद्म नंद। तो नंद वंश या फिर नंद अंपायर, नंद जो आपका डायनेस्टी थी, उन, उनके जो महापद्म नंद थे, ये भी एक बहुत पावरफुल रूलर रहे और इन्होंने भी जो है मगध के एक्सपेंशन में एक बहुत बड़ा रोल अदा किया है। इन तीन रूलर्स को खास तौर पे जो सबसे शुरुआती बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट के राइटर्स हैं वो कंट्रीब्यूशन देते हैं, वो मानते हैं कि इनकी पॉलिसीज और इनकी एम्बिशियसनेस, इनकी महत्वाकांक्षाएं जिम्मेदार रही हैं जिसके चलते मगध इतना तेजी के साथ में बढ़ा है, इसका इतना तेजी के साथ में उदय हुआ है। साथ ही साथ इनके जो मिनिस्टर्स वगैरह हैं उन्होंने भी इनकी मदद वगैरह करी थी, इनकी पॉलिसीज वगैरह को इम्प्लीमेंट कराने में हेल्प करी थी और उसने भी जो है एक इंपॉर्टेंट रोल अंपायर को फैलाने में अदा किया था। बट ऑब्वियस सी बात है, अंतिम फैसला राजा का ही होता है, तो एट्रीब्यूट जो है वो राजा को ही किया जाता है। तो हम लोग ये कह सकते हैं कि मगध का जो राइज हुआ है उसके पीछे आपके ज्योग्राफिकल फैक्टर्स भी इंपॉर्टेंट थे, जिसमें ये सारे के सारे फैक्टर्स आ जाते हैं, as well as political factors भी इंपॉर्टेंट थे, जिसमें इन राजाओं का रुथलेसली एम्बिशियस होना भी जो है शामिल है। दोनों चीज़ें एक साथ इकट्ठी हुई और और जो कि होता ही है कि अगर किसी चीज़ का वक्त आ जाए तो फिर मगध का वक्त आ गया था और वो वक्त फिर आया तो ऐसा आया कि वो एक सुपर पावर के तौर पे बढ़ता चला गया और कोई फिर उसको रोक नहीं पाया। चलें जी, तो ये जो है अब यहाँ पर देखिए, जैसे फोर्थ सेंचुरी आते आते मगध इतने छोटे से सेक्शन से इतना बड़ा हो गया था। यहीं से अगर हम आगे बढ़ते हैं, महापद्म नंद का टाइम आते आते 325 बिफोर कॉमन एरा आते आते ये जो ब्राउन कलर से पूरा क्षेत्र दिख रहा है मगध इतने इलाके में फैल चुका था। देखिए इतने बड़े इलाके में जो है मगध फैल चुका था, इतने बड़े इलाके को ये अपने कब्जे में लेकर आ गए थे। नंद अंपायर जो बना था, महापद्म नंद ने जो बड़ा अंपायर बना के तैयार किया था 325 बिफोर कॉमन एरा आते आते, तो देखिए इतना बड़ा जो है इलाका यहाँ पर इन्होंने अपने अंदर लेकर आ गए थे। लगभग लगभग पूरा पश्चिम बंगाल का इलाका हो गया, झारखंड हो गया, उड़ीसा का कुछ पोर्शन हो गया, यूपी का एक बड़ा इलाका है, मध्य प्रदेश का एक बड़ा इलाका है, छत्तीसगढ़ और थोड़ा बहुत महाराष्ट्र का जो और आंध्र का भी जो और तेलंगाना का भी कुछ पोर्शन जो है इसमें कवर हो रहा है। तो इतना बड़ा अंपायर जो है महापद्म नंद का टाइम आते आते 325 बिफोर कॉमन एरा तक हिंदुस्तान में बनकर तैयार हो गया था। एंड इसके पीछे ये geographical as well as political reasons दोनों का हाथ रहा। एंड मगध नो डाउट इस टाइम पीरियड तक 325 बिफोर कॉमन एरा तक आ, अब किसी को कोई शक या संशय नहीं रह गया था कि सबसे पावरफुल, मोस्ट पावरफुल आपका महाजनपद के रूप में उदय कर चुका था। इनिशियली अब यहाँ पर ये जो मगध है इसका जो कैपिटल था उसका नाम था राजगृह। अपन ने भी थोड़ी देर पहले पढ़ा भी था कि आ, जो हर एक आपकी महाजनपद थी उसका अपना एक कैपिटल हुआ करता था। तो सबसे शुरुआती वक्त में मगध महाजनपद का जो कैपिटल हुआ करता था उसका नाम था राजगृह। एंड ये जो है आज की तारीख में बिहार में एक जिला पड़ता है राजगीर, प्रेजेंट डे का जो राजगीर है वहीं पर ये राजगृह या राजागहा जो है ये स्थित था और यहाँ पर, यहाँ से जो है मगध अपना पूरा जो भी अंपायर वगैरह है चलाया करते थे। मगध के अलग अलग राजा, राजगहा या फिर राजगृह भी इसके नाम के नाम से भी इसको जाना जाता है। यहाँ से ये अपना पूरा काम चलाते थे। ये इसका शुरुआती कैपिटल हुआ करता था। इसका मतलब होता है house of the king. Rajgah Prakrit में बोला जा रहा है राजगह, संस्कृत में बोला जाता था राजगृह, और इसका मतलब ये बनता है कि हाउस ऑफ द किंग, जहाँ पे राजा रहता है। तो क्योंकि यहाँ पे राजा रहता था, राजा यहाँ से अपना पूरा काम चलाता था, राजा अपना पूरा कारोबार और अपना सारा अंपायर वगैरह यहाँ से देख रहा था, इसलिए इसका नाम जो है राजगहा प्राकृत प्राकृत में और राजगृहा जो है संस्कृत में नाम इस्तेमाल होता था। यहाँ से ही अपना पूरा काम करते थे। सबसे शुरुआती जो है ये कैपिटल हुआ करता था। ये पहाड़ों के बीच में बसा हुआ था एंड चारों तरफ से फोर्टिफाइड था, चारों तरफ से इसकी किलेबंदी करके तैयार की गई थी। मतलब इन लोगों को डर भी था, संशय भी था कि इसके ऊपर हमला भी हो सकता है, और अगर होता है तो फिर वो उसके लिए तैयार थे। तो अपना जो भी राजगृहा नाम से इनका कैपिटल है उसके चारों तरफ फोर्टिफिकेशन है, उसके चारों तरफ हिल वगैरह है, हिल्स के बीच में ये बना हुआ था और यहाँ से अपना पूरा अंपायर वगैरह चलाया करते थे। ये सबसे शुरुआती फेजेस की बात है। बाद में चौथी शताब्दी ईसा पूर्व आते आते कैपिटल को शिफ्ट किया गया था राजगृहा से पाटलिपुत्र में, जो आज का प्रेजेंट डे पटना शहर है, पाटलिपुत्र में यहाँ पर राजगृहा या फिर राजगहा से इसको शिफ्ट किया गया था। एंड यहाँ से जो है फिर अपना अंपायर वगैरह इसको कैपिटल बनाया गया और उसके बाद यहाँ से फिर अंपायर को चलाया गया, यहाँ से जो है पूरा का पूरा कारोबार चलाया गया। अब सवाल ये उठेगा कि ये जो राजगहा है या फिर राजगृहा है, यहाँ से पाटलिपुत्र या फिर पटना कैपिटल को fourth century before common era में शिफ्ट क्यों किया गया? इसका जवाब यह है कि पाटलिपुत्र की लोकेशन बड़ी स्ट्रेटेजिक किस्म की है। ये एक ऐसे पॉइंट पर बसा हुआ है जहाँ पर आके काफ़ी सारी नदियाँ मिलती हैं। अब यहाँ से अगर आपको मगध के जो अंपायर के अगर नीचे के इलाकों में जाना है तो भी आप इन नदियों का रूट पकड़कर जल्दी जा सकते हो। अगर ऊपर के इलाकों में जाना है तो भी आप इन नदियों का रूट पकड़कर जल्दी पहुँच सकते हो। अगर किसी जगह से आपको अगर पहुँचना है कैपिटल तो राजगृहा की अपेक्षा पाटलिपुत्र ज़्यादा सेंट्रलाइज लोकेशन थी। कम वक्त आपको किसी भी जगह से, किसी भी अंपायर अंपायर के किसी भी हिस्से से अगर आप पहुँचने की कोशिश करोगे तो आपको कम वक्त लगेगा और जल्दी आप यहाँ पर पहुँच सकते थे। तो ये क्योंकि बड़ी ऐसी स्ट्रेटजिक लोकेशन पर बैठा हुआ था कि जो जितने भी आपके गंगा और गंगा के ट्रिब्यूटरीज के की जो नदियाँ थी, ये, ये इन सब का जो एक आपका कम्युनिकेशन का नेटवर्क बना हुआ था उसके एकदम कमांडिंग रूट्स की लोकेशन पर ये बैठा हुआ था। पूरे अंपायर में से कहीं से भी चलो, कहीं से भी आप शुरू करो, जल्दी पहुँच सकते हो यहाँ पे, और यहाँ से किसी भी हिस्से में जाना चाहो तो भी आप जल्दी पहुँच सकते हो। दोनों वजह के चलते चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में कैपिटल को राजगृह से राजगृहा या राजगहा से पाटलिपुत्र, जो बाद में आपका प्रेजेंट डे पटना शहर बना है, यहाँ पर शिफ्ट किया गया था। इसको इस मैप के ऊपर देखिए, ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। ये है पाटलिपुत्र। अब यहाँ से एक तो गंगा खुद बहती हुई जा रही है, अब इसके साथ ही साथ यहाँ पे कई सारी रास्ते में ट्रिब्यूटरीज वगैरह भी जो है इसमें टकरा रही हैं, और इस तरीके से गंगा यहाँ पर जो है कई सारे आपकी ट्रिब्यूटरीज में टूट जाती हैं। इसी तरह और भी दूसरी ट्रिब्यूटरीज हैं जिसकी मदद से आप ऊपर की तरफ में जा सकते हो। ये पूरा का पूरा जो एक नदियों का नेटवर्क बनकर तैयार हुआ है, इस पूरे के पूरे नदियों के नेटवर्क के चलते किसी भी जगह से पाटलिपुत्र पहुंचना आसान है, पाटलिपुत्र से किसी भी जगह पहुंचना आसान है। तो कोई भी खबर पहुंचानी हो, कोई भी खबर लेकर आना हो, कोई भी आपको डायरेक्शन या दिशा निर्देश भेजने हो, किसी व्यक्ति को या फिर सेना की टुकड़ी को अगर भेजना हो तो नदी के रास्तों का इस्तेमाल किया जाता था और इसके चलते पाटलिपुत्र ज़्यादा बेहतर स्थिति में था यूज़ होने के, ज़्यादा बेहतर स्ट्रेटजिक लोकेशन पर था बजाय राजगृहा के जो पहाड़ों के बीच में बसा हुआ था। तो इसके चलते उन्होंने अल्टीमेटली चौथी शताब्दी ईसा पूर्व में आज का जो प्रेजेंट डे पटना है, जो उस वक्त में पटली पाटलिपुत्र कहलाता था, यहाँ पर अपने कैपिटल को शिफ्ट कर दिया। एंड इसके बाद में फिर यहाँ से जो है अपना कारोबार या फिर यहाँ से अपना शासन चलाना शुरू कर दिया। चलिए नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करते हैं। इस टॉपिक का नाम है एन अर्ली एम्पायर। अब इस टॉपिक में हम ये देखेंगे कि मगध जो सबसे पावरफुल महाजनपद के तौर पर राइज हुआ था, किस तरह से वो ग्रेजुअली फिर एक अंपायर में ट्रांसफॉर्म होता है, या फिर इनफैक्ट ये कहना चाहिए कि एंशिएंट इंडिया का जो पहला अंपायर था उसमें ट्रांसफॉर्म होता है, एंड किस तरह से फिर वो अंपायर भी ग्रो करते करते अपने क्लाइमैक्स तक या फिर अपने एपिक तक जाता है। The growth of Magadha culminated in the emergence of Mauryan Empire. Chandragupta Maurya, who founded the empire in 321 before Common Era, extended control as far northwest as Afghanistan and Balochistan, and his grandson Ashok, arguably the most famous ruler of early India, conquered Kaling, present day coastal Odisha. मतलब ये कि जो मगध ग्रो करता चला जा रहा था एक पावरफुल महाजनपद के तौर पर, धीरे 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 ग्रो करते करते फोर्थ सेंचुरी आते आते ये क्लियर हो गया कि भाई भारतवर्ष का या फिर आर्यवर्त का सबसे जो ताकतवर महाजनपद है वो है मगध। मगर जैसा कि होता है कि जब कोई ग्रो करना शुरू करता है तो उस ग्रो करने की फिर कोई लिमिट नहीं होती। इंसान की एम्बिशन होती है कि वो जितना ज़्यादा बढ़ा सकता है उतना ज़्यादा बढ़ाए, जितना ज़्यादा एक्सटेंड कर सकता है अपने उस एक्सटेंड तक जो है अपनी किसी भी चीज़ को लेकर जाए। अगर आप कोई कंपनी शुरू करते हैं, कोई दुकान शुरू करते हैं, कोई काम शुरू करते हैं, तो आपका भी ऑब्जेक्टिव यही रहता है कि भाई इसको जितना हो सके उतना बढ़ाया जाए। तो उसी तरह से जब मगध का राइज होना शुरू हुआ और एक महाजनपद से फिर ये सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में ट्रांसफॉर्म हुआ, तो इसके बाद एक के बाद एक के बाद एक जो इस पर रूलर्स रूल कर रहे थे उनकी फिर इच्छा जो है इसको और ज़्यादा एक्सटेंड करने की बढ़ती चली गई। वो चाहते थे कि इसके प्रभाव को और ज़्यादा बढ़ाया जाए। अल्टीमेटली ये जो इंसान की एक कह सकते हैं टेंडेंसी होती है कि अपने आप को जितना हो सके उतना फैलाया जाए, जितना हो सके उतना एक्सपैंड किया जाए, अपना ये जो महत्वाकांक्षा होती है जितना हो सके उतना ज़्यादा बड़ा हुआ जा सके, उसका कल्मिनेशन ये हुआ कि मगध जो एक महाजनपद, एक सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में ग्रो कर रहा था, वो फाइनली एक अंपायर के रूप में इमर्ज करता है और इस अंपायर का नाम था मौर्यन अंपायर। अब मौर्यन एम्पायर कैसे फाउंड हुआ उसकी अपनी एक पूरी कहानी है। चंद्रगुप्त मौर्य ने इस एम्पायर को फाउंड किया था एंड इसमें उनकी मदद आचार्य चाणक्य ने करी थी। वो सारी कहानी है, उसको हम लोग इसमें डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमें इसमें स्पेसिफिकली ये नहीं पढ़ना कि मौर्यन एम्पायर कैसे बना था, बट उसके वेरियस एस्पेक्ट्स को डिस्कस करना है जिसका प्रभाव फिर भारत के ऊपर या भारत के समाज और सोसाइटी के ऊपर अपने को देखने को मिलता है। तो पॉइंट यह है यहाँ पर कि अल्टीमेटली ये जो मगध बढ़ता चला जा रहा था और उसके साथ ही साथ और भी काफ़ी सारे जो पावर प्ले चल रहे थे, उन सब का नतीजा ये निकला कि 321 ईसा पूर्व में या 321 बिफोर कॉमन एरा में चंद्रगुप्त मौर्य ने भारतवर्ष में एंशिएंट इंडिया में, भारतवर्ष के एंशिएंट इंडिया के पहले अंपायर की नींव रखी, जिसका नाम था मौर्यन अंपायर। और ना सिर्फ इसकी नींव रखी, इसको नॉर्थ वेस्ट में अफगानिस्तान तक जो है फैला दिया। अफगानिस्तान और बलूचिस्तान तक का जो इलाका है वो उनके कंट्रोल में आ गया। एंड एक और इसको आप इस तरह से कह सकते हैं, पहली बार जो अखंड भारत शब्द है या जो कंसेप्ट है कि छोटे-छोटे राज्यों में ना डिवाइड होकर एक बड़ा यूनिफाइड देश आपके पास में होना चाहिए जो अंदर से भी शक्तिशाली और मजबूत हो और बाहर के खतरों को भी हैंडल कर सके। ये जो थॉट प्रोसेस के साथ में जो अखंड भारत का कंसेप्ट है उसकी नींव इस अंपायर ने रखी थी। बाद में चंद्रगुप्त मौर्य के बाद इनके जो दूसरे रूलर्स हुए, जिसमें स्पेसिफिकली इनके जो ग्रैंडसन अशोक थे, जिनको आप आर्ग्यूबली मौर्यन अंपायर का सबसे पावरफुल एज वेल एज सबसे फेमस रूलर मान सकते हैं, इन्होंने भी ये जो एक्सपेंशन था, चंद्रगुप्त मौर्य ने जितना अंपायर बनाया था उतने पर ये लोग रुक नहीं गए, ये लोग भी अपने अपने लेवल पर कोशिश करते रहे। खास तौर पे इनके जो ग्रैंडसन अशोक थे, जिनको यहाँ पर अशोक लिखा गया है, तो ये जो अशोक थे इन्होंने भी जो है इस एक्सपेंशन की प्रोसेस को जारी रखा एंड अपने टाइम पीरियड में जो आज का कोस्टल उड़ीसा का इलाका है, जिसको उस वक्त में कलिंग कहा जाता था, कलिंग को जीत लिया। एंड इनके टाइम पीरियड में एंशिएंट इंडिया के सबसे बड़े अंपायर की नींव रखी गई। आप कह सकते हैं प्राचीन भारत का सबसे बड़ा अंपायर जो है अस्तित्व में आया और उससे बड़ा अंपायर फिर उसके बाद ढाई हज़ार साल तक कोई ना बना पाया। ईस्ट इंडिया कंपनी ने उसके बाद में लगभग लगभग उतना ही बड़ा या उतना ही बड़ा या उससे बड़ा अंपायर जो है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में खड़ा किया था। उसके पहले भारतीय उपमहाद्वीप में सम्राट अशोक के बाद में उतना बड़ा अंपायर किसी से क्रिएट नहीं हुआ जितना बड़ा अंपायर सम्राट अशोक के टाइम पीरियड में मौर्यन अंपायर बन गया था। तो एक एक करके देखते हैं। 321 ईसा पूर्व में चंद्रगुप्त मौर्य ने जब मौर्यन एम्पायर की शुरुआत करी थी तो उन्होंने ये जो ब्लू कलर से आपको शेडेड रीजन दिख रहा है, इतना पूरा इलाका अपने एम्पायर में मिलाया था। ठीक है जी, ये पूरा अफगानिस्तान आ, हो गया, आज का जो पाकिस्तान का इलाका है, बलूचिस्तान का इलाका है, पूरा नॉर्थ का इलाका, लद्दाख को अगर हटा दें तो पूरा का पूरा कश्मीर, हिमाचल, नेपाल और सारा का सारा जो इलाका है, बंगाल, बांग्लादेश का भी एक ठीक ठाक पोर्शन, मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, काफ़ी बड़ा इलाका जो है चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने शासन में, अपने अंपायर में शामिल किया था। और ये एंशिएंट इंडिया का पहला अंपायर था। अखंड भारत का जो कंसेप्ट है, एक बड़ा अंपायर, एक बड़ा शासन जो बाहर और अंदर दोनों के खतरों से निपटने के लिए सक्षम हो, आचार्य चाणक्य के इस आइडिया के ऊपर, इस या फिर इस तरह से बोलना चाहिए, इस नींव के ऊपर स्थापित किया गया ये अंपायर बनकर खड़ा हुआ था। एक और फोटोग्राफ देखिए इसकी, इसमें ज़्यादा क्लियर समझ में आएगा कितना ज़्यादा फैला हुआ था। थोड़ा जूम करके आपको दिखाते हैं, देखिए तो ये इतने बड़े इलाके के ऊपर फैला हुआ था, पूरा पूरा नॉर्थ इंडिया, पूरा का पूरा पाकिस्तान, अफगानिस्तान का एक बड़ा इलाका, पूरा कश्मीर, यूपी, बिहार, बंगाल, बांग्लादेश, राजस्थान, गुजरात का एक ठीक ठाक पोर्शन, छत्तीसगढ़, उड़ीसा का एक ठीक ठाक इलाका, काफ़ी सारा पोर्शन जो है यहाँ पर इनके कंट्रोल में आ गया। फिर आते हैं इनके ग्रैंडसन सम्राट अशोक, और देखिए सम्राट अशोक ने इस अंपायर को इसके उत्कर्ष पर पहुंचाया, इसके एपिक पर पहुंचाया। एंड जैसा कि मैंने कहा ढाई हज़ार साल तक उसके बाद में, ढाई हज़ार साल तो नहीं, लगभग चौबीस सौ साल, तेईस सौ साल तक जब तक ईस्ट इंडिया कंपनी नहीं आ गई और वो अपने क्लाइमैक्स तक लेकर नहीं गए, तब तक इतना बड़ा अंपायर फिर उसके बाद में कोई ना बना पाया। देखिए सर, एक और फोटोग्राफ देखिए। तो साउथ का जो ये पेनिनसुलर इलाका है, साउथ का जो ये पेनिनसुलर पोर्शन है, अगर इसको छोड़ दिया जाए तो इसके अलावा लगभग लगभग ये जो पूरा आपका इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, ये पूरा का पूरा सम्राट अशोक के कंट्रोल में आ गया था। तो इतना बड़ा जो है मौर्यन एम्पायर 265 बिफोर कॉमन एरा, जब सम्राट अशोक का टाइम आया था, उनके टाइम पीरियड तक आते आते ये इतना बड़ा अंपायर बन गया था। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि मौर्यन एम्पायर क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एक तो एंशिएंट इंडिया का पहला अंपायर था, और दूसरा जब दादाजी चंद्रगुप्त मौर्य ने शुरू किया था तब भी काफ़ी बड़ा एक और पावरफुल अंपायर आप कह सकते हैं एरिया वाइज, और सम्राट अशोक तो खैर उसको फिर उसके एपिक तक लेकर चले गए, और आज का लगभग लगभग पूरा भारत, बांग्लादेश, पाकिस्तान, साउथ की पेनिनसुला का थोड़ा सा हिस्सा छोड़ दिया जाए, को छोड़ के लद्दाख का थोड़ा बहुत पोर्शन छोड़ दिया जाए, तो इस सब तो पूरा का पूरा जो ये इलाका है सम्राट अशोक के, या पूरा का पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट सम्राट अशोक के कंट्रोल में या कमांड में आ गया था। तो यहीं से अब अपन लोग मौर्यंस के बारे में पढ़ेंगे। अब आपको समझ में आ गया होगा कि मौर्यंस के बारे में पढ़ना क्यों इंपॉर्टेंट है, मौर्यंस के बारे में जानकारी रखना क्यों इंपॉर्टेंट है। तो अब हम लोग मौर्यंस के बारे में डिस्कस करेंगे, इनके अंपायर के अलग अलग एस्पेक्ट्स को पढ़ेंगे। Historians have used a variety of sources to reconstruct the history of Mauryan Empire. These includes archaeological finds, especially sculpture. Also valuable are the contemporary works such as the accounts of Megasthenes, a Greek ambassador to the court of Chandragupta Maurya, which survives in fragment. Another source that is often used in uh, that is often used is the Arthashastra, parts of which were probably composed by Kautilya or Chanakya, traditionally believed to be the minister of Chandragupta. तो आज की तारीख में इतिहासकार इस बात में तो कोई दो राय की बात नहीं है कि मौर्यों का जो अंपायर था वो एंशिएंट इंडिया के सबसे इंपॉर्टेंट अंपायर्स में से एक था। मगर अब इसके बारे में पढ़ना है, इसके बारे में जानकारी हासिल करनी है, जानकारी जुटानी है, इसका इतिहास लिखना है, तो उसके लिए अब किन सोर्सेस का इस्तेमाल किया जाए। तो हिस्टोरियंस मौर्यन एम्पायर का इतिहास या मौर्यन एम्पायर की हिस्ट्री लिखने के लिए कई सारे वैरायटी ऑफ सोर्सेस का इस्तेमाल करते हैं। प्रोमिनेंटली इसमें यूज़ किया जाता है स्कल्पचर्स का, या फिर आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स भी आप इसे कह सकते हो। पुरातात्विक सर्वेक्षण में जो भी आपको आर्कियोलॉजी से रिलेटेड एविडेंसेस मिलते हैं, शिलालेख हो गए, स्कल्पचर्स वगैरह हो गए, कलाकृतियाँ हो गई, इनका जो है प्रोमिनेंटली इस्तेमाल किया जाता है आपका मौर्यंस का जो है इतिहास लिखने में। इसके अलावा उस टाइम पीरियड में जो किताबें लिखी गई थी, जो कंटेम्प्रेरी आपका कुछ अगर रिटर्न रिकॉर्ड हमको मिलता है तो उसका भी हम लोग प्रोमिनेंटली इस्तेमाल करते हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक ग्रीक एम्बेसडर आए थे जिनका नाम था मेगस्थनीज। मेगस्थनीज ने अपनी एक किताब लिखी थी इंडिका। उस किताब के आज की तारीख में कुछ छोटे-छोटे फ्रेगमेंट्स या कुछ छोटे-छोटे टुकड़े बचे हुए हैं। उन छोटे फ्रेगमेंट्स या इन छोटे टुकड़ों में जो जानकारी हमको मिलती है उसका हम लोग इस्तेमाल करते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में लिखने के लिए या फिर मौर्यन एम्पायर के बारे में लिखने के लिए। इसकी और इसको एक बहुत प्रामाणिक सोर्स के तौर पर लिया जाता है। उसकी वजह यह है कि मेगस्थनीज ग्रीक एम्बेसडर था चंद्रगुप्त के कोर्ट का, यानी कि इनके कोर्ट में जाके बैठा करता रहा होगा। अब वहां पर डे टू डे एक्टिविटीज जिस तरह से चलती थी, शासन प्रशासन जिस तरह से चलाया जाता था, वो सारी चीजें ये व्यक्ति देखता रहा होगा। तो इसका जो अकाउंट है, इसका जो भी हिसाब किताब हमको देखने को मिलता है, इसकी जो भी किताबें लिखी हैं इसने, उसमें फर्स्ट हैंड अकाउंट अपने को देखने को मिलता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उसमें फर्स्ट हैंड अकाउंट अपने को पता चलता है। फर्स्ट हैंड अकाउंट क्यों इंपॉर्टेंट है कि किसी की देखा सुनी या कहा सुनी बात नहीं की जा रही है, सामने वाले ने जो देखा है उसके बेसिस पर जो है उसने चीज़ों को लिखा है। तो यहाँ पर एक्सैगरेशन होने की या गलत जानकारी होने की, फैक्चुअली इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन होने की संभावना बहुत ज़्यादा कम हो जाती है। तो जिस तरह से मेगस्थनीज की ये इंडिका किताब अपने लिए बहुत काम की है, भले टुकड़ों में बची हुई है मगर एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है जिसकी मदद से हम मौर्यंस के बारे में समझते हैं, हमें उनके बारे में जानकारी मिलती है। उसी तरह से एक और इंपॉर्टेंट लिटरेरी सोर्स है जो हमें मौर्यंस के टाइम पीरियड को समझने में और उसकी हिस्ट्री को लिखने में मदद करती है, और उस किताब या उस डॉक्यूमेंट का नाम है अर्थशास्त्र। अर्थशास्त्र के बारे में ये माना जाता है कि इसको आचार्य चाणक्य ने, जिनको कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता था, उन्होंने लिखकर तैयार किया। अब क्योंकि आचार्य चाणक्य ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल अदा किया था नंद वंश के आखिरी राजा धनानंद को हटाकर चंद्रगुप्त मौर्य को सम्राट बनाने में, तो इनका कहीं ना कहीं ना सिर्फ चंद्रगुप्त मौर्य के ऊपर एक बहुत ज़्यादा प्रभाव था, बाद में मगर क्योंकि ये चंद्रगुप्त मौर्य के मिनिस्टर भी रहे तो इन्होंने जो मौर्यन एम्पायर था ना सिर्फ उसकी स्थापना करवाई, उसको मजबूत करने में, उसकी जड़ें गहरी करने में भी एक इंपॉर्टेंट रोल अदा किया है और मिनिस्टर के तौर पर काम करते हुए अपनी पॉलिसीज़ वगैरह को इम्प्लीमेंट भी किया है। क्योंकि उन्हीं पॉलिसीज़ को जिनका एक मिनिस्टर के तौर पर, चंद्रगुप्त के मिनिस्टर के तौर पर आचार्य चाणक्य ने इम्प्लीमेंटेशन कराया था, उन्हीं पॉलिसीज़ का जिक्र क्योंकि अर्थशास्त्र नाम की इस किताब में किया गया है। इसका मतलब अगर हम लोग अर्थशास्त्र की किताब को डिटेल में पढ़ें तो हमें मौर्यंस की आपका एडमिनिस्ट्रेशन की जितनी भी पॉलिसी है, जो भी उसका चला, चलाने का तरीका था, जिन बातों को ध्यान में रखकर उसको रन किया जाता था, उसका एक अच्छा अंदाज़ा लग सकता है। क्योंकि देखिए, अगर कोई एक आदमी अब किताब लिख रहा है तो जाहिर सी बात है फिर उसका अपना जो भी विचार हैं, जो भी थॉट्स हैं किसी भी सब्जेक्ट के ऊपर, जिस भी सब्जेक्ट के ऊपर वो किताब लिखी जा रही है, उन सारे थॉट्स को या उन विचारों को उसमें उतारेगा। अब अगर वही विचार या फिर वही थॉट जो उसने कहीं पे किसी किताब में लिखे हैं, अगर उसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने का मौका मिलेगा, प्रैक्टिकली काम करने का मौका मिलेगा, तो उन्हीं विचारों को फिर वो एग्जीक्यूट कराएगा। तो क्योंकि सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य के प्राइम मिनिस्टर आपके चंद, आचार्य चाणक्य थे और आचार्य चाणक्य ने एडमिनिस्ट्रेशन को चलाने में एक इंपॉर्टेंट रोल अदा किया और फिर उन्हीं आचार्य चाणक्य ने इस किताब अर्थशास्त्र को लिखा जिसमें प्रशासन कैसे चलाना चाहिए, राजा का क्या धर्म होता है, इन सारी बातों को डिस्कस किया है। तो ये हो ही नहीं सकता कि उन्होंने अलग तरीके से एडमिनिस्ट्रेशन चलाया हो और अलग किस्म की बातें अर्थशास्त्र में की हों। जिस तरह से एडमिनिस्ट्रेशन चलाया गया था उन्हीं सारी फिलोसफीज को, उन्हीं सारी बातों को अर्थशास्त्र में भी किया गया होगा। इसलिए ये भी एक इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बन जाता है जहां से हमको मौर्यंस किस तरह से अपना अंपायर चलाया करते थे, एडमिनिस्ट्रेशन किस तरह से चलता था, खासतौर पे चंद्रगुप्त मौर्य के टाइम पीरियड में किस तरह से चलता था, उसका अंदाजा अपने को अच्छे से लगता है। तो प्रोमिनेंटली ये तीन सोर्सेस का इस्तेमाल हिस्टोरियंस करते हैं। अगर आपको सम्राट अशोक के टाइम पीरियड के पहले तक का अगर अर्ली मौर्यंस का इतिहास लिखना है, एक तो स्कल्पचर्स का इस्तेमाल किया जाता है, जो भी आपको आकृतियां या, या शिल्पकला वगैरह मिली है वहां से। दूसरा, मेगस्थनीज की जो किताब है इंडिका, जिसके कुछ टुकड़े या फ्रेगमेंट्स बचे हैं, इनका यूज किया जाता है। और तीसरा सम्राट, तीसरा सम्राट चंद्रगुप्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे आचार्य चाणक्य, इनकी एक किताब अर्थशास्त्र, ये भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स है, एक इंपॉर्टेंट लिटरेरी सोर्स है, जहां से हमको मौर्यों के बारे में काफी कुछ जानकारी या समझने के, जानकारी मिलती है या फिर उनके एम्पायर को समझने का मौका एक बेहतर पर्सपेक्टिव के साथ में मिलता है, जिसकी मदद से हम उनकी हिस्ट्री को बेहतर ना सिर्फ समझ सकते हैं बल्कि उसको अच्छे से लिखकर तैयार कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैंने फोटोग्राफ्स भी आप लोगों के लिए लगाई हैं। जो पहला अपना इंपॉर्टेंट सोर्स है जिसमें स्कल्पचर्स आते हैं, शिल्पकला की बात की गई है, तो ये उसका एग्जाम्पल है। इसमें आपको यक्ष और यक्षिणी की फोटोग्राफ्स देखने को मिल रही हैं। ये यक्षिणी की मूर्ति है, उसकी फोटोग्राफ है, और ये यक्ष की मूर्ति है, उसकी फोटोग्राफ है। इन फोटोज को देखकर दो तीन बातें अपने को पता चलती हैं। पहला तो ये कि उस वक्त में स्त्री और पुरुष किस तरह से कपड़े पहना करते थे। आज की तारीख में भी अगर आपसे ये बोला जाए कि भाई एक आदमी की ड्राइंग बनाओ और उसको कपड़े पहनाओ, तो आप उसको उसी तरीके के कपड़े पहनाओगे जिस तरीके के कपड़े आप पहनते हो, ऑब्वियस सी बात है। तो यही बात अगर इसी लॉजिक के बेसिस पर आप सोचो कि यार उस टाइम पीरियड में अगर किसी ने शिल्प कला बनाई है, एक चाहे यक्ष बनाया है या यक्षिणी बनाई है, प्रोमिनेंटली उसने या तो मेल फिगर को बनाया है या फिर फीमेल फिगर को बनाया है, तो उसने उनको जिस तरीके के कपड़े पहनाए हैं, ऑब्वियस सी बात है उस उसी तरीके के कपड़े उस जमाने में लोग बाग पहना करते रहे होंगे। तो यक्षिणी के कपड़े देखकर अपने को ये पता चलता है, ये अंदाजा लगता है इस पर्टिकुलर कल्चर में कि उस मौर्यंस के टाइम पीरियड पे या फिर आज से लगभग 2400 साल पहले महिलाएं किस तरीके से ड्रेसअप किया करती थी। यहाँ पे देखिए उसने हेडगियर पहन रखा है, यहाँ पे नीचे उसने जो है जिस तरीके से गारमेंट वगैरह को डाल रखा है, यहाँ कंधे के ऊपर से हाथ से नीचे की तरफ में आते हुए गारमेंट है, हाथ में उसने कुछ पकड़ा हुआ है अपना शायद हवा वगैरह करने के लिए। तो इस तरीके से आपको महिलाएं किस तरह से कपड़े पहना करती थी वो पता चलता है। इसी तरह पुरुष उस जमाने में किस तरह से ड्रेसअप किया करते थे, यक्ष को देखकर हमको एक अंदाजा अंदाजा लगता है। इसी तरह इनकी और भी अलग अलग अगर हम लोग एस्पेक्ट्स को ध्यान से देखें तो हमें एक बात समझ में आती है कि पत्थरों को तराश कर मूर्ति बनाने की जो टेक्निक थी या जो कला थी मौर्यों के टाइम पीरियड पे अच्छी खासी इवॉल्व थी। अब कौन ये बोल सकता है इस यक्ष की तस्वीर को देखकर कि ये चौबीस सौ साल पहले बनाई गई शिल्प कला है, या फिर यक्षिणी को जितना अच्छे से पॉलिश किया गया है इसको देखकर कौन कह सकता है कि इसको बिना मशीनों की मदद से आ, सिर्फ छैनी हथौड़े की मदद से चिसल कर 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 जो है इसको आकृति को जो है उकेरा गया है, पत्थर के ऊपर इसको बनाया गया। तो ये एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। इसी तरीके से और भी जो अलग अलग जो आपके स्कल्पचर्स वगैरह मिले हैं इनको स्टडी कर कर आर्कियोलॉजिस्ट हो गए या हिस्टोरियंस हो गए, वो मौर्यंस के बारे में काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करते हैं और इस इन्फॉर्मेशन या फिर इस आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग, इस हिस्टोरिकल इन्वेस्टिगेशन का इस्तेमाल फिर उस टाइम पीरियड का इतिहास लिखने में, उसकी हिस्ट्री को लिखने में किया जाता है। जैसे ये दूसरा स्कल्पचर, और ये तो खैर बहुत फेमस है, आप लोग सभी लोगों ने देखा होगा, ये जो लायन कैपिटल है, अब इसको देखिए, इसको भारत सरकार ने बाकायदा अपने ऑफिशियल लोगों के तौर पर भी अडॉप्ट कर रखा है, मगर ये लॉयन कैपिटल भी मौर्यंस के टाइम पीरियड पे जो है बनाया गया था। यहाँ पे नीचे जो है एक लोटस का पूरा बेस बना हुआ है सपोर्ट करने के लिए, उसके ऊपर ये एक और बेस रखा है और उसके ऊपर ये चार लॉयंस, जिसमें से अपने को सामने से तीन दिखते हैं, ये बने हुए हैं। अब इनकी पूरी जो शिल्पकला है इसको देखकर आप यही कह सकते हैं कि मौर्यंस के टाइम पर ये पत्थरों पे स्कल्पचर्स बनाने की कला या स्कल्पचर्स बनाने की पूरी टेक्निक जो थी वो अच्छी खासी इवॉल्व टेक्निक थी, काफ़ी ज़्यादा इवॉल्व टेक्निक थी। और ना सिर्फ ये इवॉल्व थी मगर कहीं ना कहीं बड़े अनइमेजिनेबल किस्म के स्कल्पचर्स वगैरह बनकर तैयार होते हैं। चौबीस सौ साल पहले, पच्चीस सौ साल पहले अगर इस तरीके की स्कल्पचर्स वगैरह बनाए जा रहे थे जो आज भी इतना ज़्यादा फ्रेश हैं, इतना ज़्यादा क्लियर है, तो ये अपने आप में एक एविडेंस है इस बात का कि हमारे जो पुरखे रहे हैं, हमारे जो पूर्वज रहे हैं, वो बहुत ग्रेट ग्रेट किस्म के बिल्डर्स थे, आर्ट के प्रति एक बड़ा अच्छा टेस्ट रखते थे, कल्चर के प्रति एक बड़ा अच्छा टेस्ट रखते थे और उनके द्वारा पीछे छोड़ी गई है जितनी भी आपकी कलाकृतियां हैं ये इस बात की तरफ इशारा करती हैं। ये देखिए, ये लिटरेरी सोर्सेज हैं। ये मेगस्थनीज की किताब है इंडिका, इसका English translation J W Mac Crandall ने किया हुआ है। अब जाहिर सी बात है इस किताब के सिर्फ कुछ फ्रैगमेंट्स बचे हैं, तो जितने फ्रैगमेंट्स थे उनका ट्रांसलेशन वगैरह इन्होंने किया होगा और जितने हिस्से गायब हैं तो उसको फिर जितने हिस्से आपके पास हैं उसके बेसिस पे एक्स्ट्रापोलेट कर कर उसके बारे में कुछ ना कुछ लिखा होगा, मगर एक अल्टीमेटली किताब उन्होंने बनाकर तैयार करी है मेगस्थनीज के द्वारा लिखी हुई इस किताब जिसका नाम इंडिका है, उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन यहाँ मैंने आपके लिए लगाया। इसी तरह से कौटिल्य या फिर आचार्य चाणक्य के द्वारा जो अर्थशास्त्र किताब लिखी गई है उसका भी मैंने यहाँ पर आपके लिए ये फोटोग्राफ लगाया है। तो ये भी इंपॉर्टेंट सोर्स है, इनका भी इस्तेमाल जो है किया जाता है, इनसे भी जो है मौर्यंस के इतिहास को समझा जाता है और इसकी हिस्टोरिकल राइटिंग की जाती है। इसके अलावा ये जो सारे सोर्सेज हैं, इसके अलावा अगर हम लोग हम लोग रिलीजियस टेक्स्ट की बात करें तो जो मौर्यों के टाइम पीरियड पे बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट लिखे गए, इनफैक्ट मौर्यंस के बाद में भी के टाइम पीरियड में भी जो बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट लिखे गए, जिसको कई बार आप लेटर बुद्धिस्ट और जैन टेक्स्ट बोलते हैं, एंड साथ ही साथ जो पुराणिक लिटरेचर लिखकर तैयार किया गया है, संस्कृत में जितना भी काम वगैरह हुआ था मौर्यंस के टाइम पीरियड पे भी, मौर्यंस के बाद की भी कई सारी शताब्दियों तक में, उसमें भी मौर्यों का क्योंकि जिक्र काफी बार आपको देखने को मिलता है, उनके बारे में कोई ना कोई रेफरेंस आपको मिलता रहता है, तो ये भी एक इंपॉर्टेंट सोर्स का काम करता है जहां से हमको उनके इतिहास के बारे में कुछ ना कुछ जानकारी पता चलती रहती है। इसको थोड़ा सा समझते हैं। सपोज कर लीजिए कि भगवान बुद्ध की कोई जातक की कथा है, या फिर जैनों के लिटरेचर में किसी तरीके की कोई शिक्षा दी जा रही है, कोई बात की जा रही है, पुराणिक लिटरेचर में कोई लेट से कहानी लिखी गई है, अब उसमें कोई रेफरेंस आ जाता है मौर्यंस का कि भाई इस पर्टिकुलर चीज़ में तो ऐसा ऐसा हो रहा है, मौर्यों के टाइम पीरियड में तो ऐसा हुआ करता रहा था। तो आपके पास में एक चीज़ है ए बी सी, जो उस पर्टिकुलर कहानी का कंटेक्स्ट है, उसको आपने फिर मौर्यंस के एक्स वाई जेड के साथ में कंपेयर कर लिया। कहानी क्या है कि अभी ये ए बी सी जैसी चीज़ हो रही है, मौर्यों के वक्त में तो एक्स वाई जेड जैसा काम होता था, तो मौर्यों के वक्त में ये होता था। अब यहाँ पर ये रेफरेंस आ गया तो अपने को यहाँ से एक इंडिकेशन मिल गया कि यार मौर्यों के टाइम पीरियड में ये चीज़ होती थी। अब इस इंडिकेशन को या फिर ये जो रेफरेंस है इसको आप और बाकी सारे सोर्सेज के साथ में मैच करोगे और यहाँ से फिर आपको एक और बात पता चल जाएगी कि यार मौर्यंस के टाइम पीरियड में मोस्ट प्रोबेबली इस तरीके की चीज़ें होती रही होंगी, क्योंकि या तो किसी बौद्धों के टेक्स्ट में या किसी जैन टेक्स्ट में या पुरानिक लिटरेचर में उसका जिक्र अपने को देखने के लिए मिल रहा है। ये भी एक तरीका है जिसकी मदद से हम लोग हिस्टोरिकल राइटिंग में मौर्यंस के बारे में समझने में इन टेक्स्ट का इस्तेमाल करते हैं। संस्कृत में लिखा हुआ लिटरेचर हो, पुरानिक लिटरेचर हो, बौद्धों का लिटरेचर हो, जैनों का लिटरेचर हो, और इसके अलावा भी अगर कोई उस टाइम पीरियड में कोई प्ले हो गया, कोई किस्से हो गए, कोई कहानियां हो गई, उस वक्त की कोई लोक श्रुति हो गई, कोई आपका पोएम्स हो गई, कोई और चीज़ हो गई, कोई एपिक हो गया, इन सब का इस्तेमाल भी किया जाता है। अगर उसमें कहीं पे कोई रेफरेंस मिलता है तो उसकी मदद से भी मौर्यंस को समझा जाता है, मौर्यंस के इतिहास को, हिस्टोरिकल राइटिंग को कंडक्ट किया जाता है। जैसे यहाँ पर ये देखिए फोटोग्राफ में, अब ये एक संस्कृत का टेक्स्ट है। ऑब्वियस सी बात है इसको अब हम लोग पढ़ तो नहीं सकते हैं, मगर इस टेक्स्ट में जो भी बातें लिखी गई हैं, जो भी फोटोग्राफ्स वगैरह बने हैं, तो इसमें से फिर अगर आपको मौर्यों का कुछ रेफरेंस मिल जाता है तो फिर उसको एक्स्ट्रापोलेट कर कर और बाकी सारे सोर्सेज के साथ में मैच करने के बाद में अगर आपको एक प्रमाणिक या सटीक जानकारी लगती है, सत्य के ज़्यादा करीब लगती है, तो फिर इसको भी हिस्टोरिकल राइटिंग में शामिल कर लिया जाता है, इसका भी इस्तेमाल फिर उस चीज़ के लिए किया जाता है। चलें आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक अपन ने जितनी बातचीत करी उसमें हम लोगों ने ये देखा कि मौर्यंस का जो इतिहास है या उसके हिस्ट्री को लिखने के लिए जो तीन इंपॉर्टेंट सोर्सेज का इस्तेमाल हिस्टोरियंस करते हैं, उसमें सबसे पहले आते हैं उस टाइम पीरियड के स्कल्पचर्स, जिनको स्टडी कर कर, जिनको एनालाइज कर कर आपको काफ़ी कुछ पता चलता है उस वक्त की social as well as political situations के बारे में। दूसरा आता है उस टाइम पीरियड के इंपॉर्टेंट लिटरेरी सोर्सेज, जिसमें मेगस्थनीज की इंडिका हो गई या फिर आचार्य चाणक्य की अर्थशास्त्र हो गई, या फिर लेटर जो बुद्धिस्ट एंड जैन टेक्स्ट थे या फिर जो पुराने लिटरेचर था उसमें जो मौर्यंस का रेफरेंस मिल रहा था, इन सब चीज़ों का इस्तेमाल कर कर इस, इस टाइम पीरियड के इतिहास को लिखा जाता है।
ये बात जो मौर्यंस के पहले दो राजा थे, जिसमें चंद्रगुप्त आते हैं और उसके बाद में उनका बेटा बिंदुसार आता है, वहाँ तक ये बात ज़्यादा वैलिड है। उसके बाद में जो इनके तीसरे राजा हुए मौर्यन डायनेस्टी के, जिनका नाम सम्राट अशोक था, इस टाइम पीरियड से हिस्टोरिकल राइटिंग को लिखने के लिए एक दूसरा इंपॉर्टेंट आपके पास में सोर्स मिल गया है और वो सोर्स लिटरली सबसे इंपॉर्टेंट या सबसे वैल्यूएबल सोर्स है, सबसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ से मिलती है मौर्यंस के बारे में और यहाँ से फिर जो है इतिहास लिखने के लिए इस सोर्स का इस्तेमाल किया जाता है, प्रोमिनेंटली किया जाता है। बाकी जो स्कल्पचर्स हो गए और बाकी जो लिटरेरी सोर्सेज थे उनका भी यूज़ यहाँ से हुआ, ऐसा नहीं कि बिल्कुल ही नहीं हुआ, मगर प्रीवेलेंटली आप अगर प्रीडोमिनेंटली बात करेंगे तो सम्राट अशोक के टाइम पीरियड से उनके जो इंस्क्रिप्शंस हैं, हिंदी में इसको अपन लोग शिलालेख बोलते हैं, इनके इंस्क्रिप्शंस या शिलालेख सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स बन गए, सबसे वैल्यूबल सोर्स बन गए, जिसकी मदद से मौर्यंस की हिस्ट्री को लिखा गया। अब ये जो शिलालेख थे, ये जो इंस्क्रिप्शंस थे, इनको कई बार तो खुले पहाड़ या फिर पहाड़ियाँ जो थी उनके ऊपर भी वो केरा जाता था और कई बार पिलर्स बनवाए जाते थे और उन पिलर्स के ऊपर इनको खुदवाया जाता था। एंड पूरे भारत में, पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में एक साउथ का जो थोड़ा सा इलाका जो उनके अंपायर का पार्ट नहीं था उसको अगर हटा दिया जाए तो अफगानिस्तान से लेके बंगाल तक और ऊपर कश्मीर से लेके नीचे साउथ में तमिलनाडु की बॉर्डरिंग इलाकों तक में जो है आपको ये शिलालेख या इंस्क्रिप्शंस चाहें तो सिंपल रॉक्स के ऊपर या फिर पिलर्स के ऊपर देखने को मिलते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, अब एक ये स्तूप आपको दिख रहा है जो काफ़ी अभी जर्जर स्थिति में है। इस स्तूप के पास में जो ये पिलर बना हुआ है, ऐसे कई सौ पिलर्स आपको पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में अलग-अलग जगहों पर मिले हैं सम्राट अशोक के टाइम पीरियड के, जिसमें आप इस तरीके के पिलर्स के ऊपर कई बार संदेश वगैरह खुदवाए जाते थे, उकेरे जाते थे। और क्योंकि इसमें काफ़ी इंटरेस्टिंग बातें की गई हैं, जिस तरीके की बातें ना तो सम्राट अशोक के पहले किसी ने करी और ना सम्राट सम्राट अशोक के बाद में ऐसा कोई राजा हुआ जिसने इस तरीके के आ, की बातें, जिस जिस तरीके की इंस्ट्रक्शंस आपको इन शिलालेखों में मिलते हैं उस तरीके की बातें नहीं की, तो कहीं ना कहीं ये एक इंटरेस्टिंग सोर्स है एक राजा को समझने का। एंड कहीं ना कहीं ये सम्राट अशोक को अलग बनाता है, ये उनको जो है बहुत डिफरेंट किस्म की लाइट में खड़ा करता है इनके पहले और इनके बाद वाले रूलर्स की रिस्पेक्ट में। और वो किस तरह से करता है, जैसे जैसे हम लोग पढ़ेंगे इनके बारे में भी आगे सब्सिक्वेंट स्लाइड्स में तो आपको पता चलेगा। पहले ये मैप देखिए। अब इस मैप में अगर हम देखें तो कितना वो क्षेत्र है और कहाँ कहाँ पर इनके इस तरीके के एडिक्ट्स या फिर शिलालेख मिले हैं, चाहे तो पिलर के फॉर्म में मिले हैं, चाहे किसी रॉक के ऊपर इंस्क्राइब कोई संदेश आपको देखने को मिला है, वो सब यहाँ पे प्लॉट किया गया। ये नीचे जो साउथ का थोड़ा सा इलाका है जो उनकी अंपायर का पार्ट नहीं था, अगर उसको छोड़ दिया जाए तो उसके अलावा पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट ऐसा कोई इलाका नहीं है जहाँ पर उनके शिलालेख ना पाए गए हों। जैसे अगर आप एकदम एक्सट्रीम नॉर्थ वेस्ट में चले जाएं तो कांधार तक में उनके शिलालेख मिल रहे हैं, ऊपर शहबाजगढ़ी हो गई, मनशेरा हो गया, यहाँ पर पाए जा रहे हैं। या गुजरात की तरफ या फिर वेस्ट में आ जाएँ तो गिरनार में मिल रहा है, महाराष्ट्र में सोप, सोपारा, यहाँ पे नीचे दक्कन में सन्नाती, अमरावती, येरागुड़ी, पूरा जो आपका जो कोस्टल उड़ीसा का इलाका है यहाँ पे हो गया, बंगाल हो गया, यूपी हो गया, बिहार हो गया, मध्य प्रदेश का कुछ पोर्शन हो गया, लगभग लगभग पूरा जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है इन शिलालेखों ने कवर कर रखा है। तो इससे दो बातें पता चलती हैं, एक तो इनका अंपायर कितना एक्सटेंट तक में फैला हुआ था, कितने बड़े इलाके में जो है ये राज किया करते थे, और दूसरा कि इनका जो भी संदेश ये देना चाहते थे, जो प्रोमिनेंटली लगभग लगभग उसमें आपको एक ही जैसी बातें देखने को मिलती हैं, ये पूरे अंपायर में जो है यूनिफॉर्मली उस संदेश को फैला रहे थे। क्या संदेश है वो भी डिस्कस करेंगे, मगर वो जो संदेश या फिर जो भी इंस्ट्रक्शंस अपने इन शिलालेखों की मदद से देने की कोशिश की गई है, ऐसा नहीं किसी एक पर्टिकुलर इलाके को प्रेफरेंस दिया गया, लगभग लगभग पूरे अंपायर के लिए जो है ये यूनिफॉर्मली ये चीज़ आपको देखने को मिलती है और पूरा का पूरा अंपायर जो है उसमें वो उसमें इस प्रयोग को किया गया था। Ashoka was the first ruler who inscribed his message to his subjects and officials on stone surfaces, natural rocks as well as polished pillars. He used the inscriptions to proclaim what he understood uh, to be Dhamma. तो वही बात जो मैंने कही कि सम्राट अशोक पहले रूलर थे जिन्होंने अपना जो भी संदेश देना है, चाहे तो अपनी प्रजा को देना है, चाहे अपने ऑफिशियल्स को देना है, उनको पत्थर की या स्टोन की सरफेसेस के ऊपर खुदवाया था। कई तो ऐसे नेचुरल रॉक्स थे जिनके इस्तेमाल किए हैं, मैं आपको अभी फोटोग्राफ्स भी दिखाऊंगा जिसके ऊपर इनका संदेश इन्होंने खुदवाया था। और कई बार वो एक पिलर बनवाते थे, पूरा एक आपका पिलर बनवाकर उसको पॉलिश करवाया जाता था, घिसवाया जाता था, चिकना किया जाता था, और उसके बाद में उसके ऊपर अपने शब्द वगैरह जो हैं वो उकेरे जाते थे, अपना जो भी मैसेज वो देना चाहते थे वो दिया जाता था। प्रोमिनेंटली इन जो भी इंस्क्रिप्शंस हमको मिले हैं, इसकी मदद से सम्राट अशोक ने एक अपना धम्म को उन्होंने जिस तरह से समझा था, धम्म की जो उनकी एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई थी, बुद्धिज्म के बारे में उनका जो एक विचार या फिर एक पर्सपेक्टिव डेवलप हुआ था, उसको प्रचार प्रसार करने के लिए, उसको लोगों तक पहुंचाने के लिए इन इंस्क्रिप्शंस का इस्तेमाल किया गया था। इसमें उनका कहना ये था, अब सारे लोगों से वो ये बात कह रहे हैं, बड़ी इंटरेस्टिंग बात है, देखिए कि अपने एल्डर्स की रिस्पेक्ट करिए, आपके जो बड़े हैं उनकी आप रिस्पेक्ट करिए। दूसरा इनका कहना ये था कि जो ब्राह्मण है उनके प्रति आप जेनरस रहिए, उनके साथ में आप अच्छे से ट्रीटमेंट करिए। साथ ही साथ ब्राह्मणों के अलावा भी अगर कोई संन्यास ले लेता है, अपनी जो वर्ल्डली लाइफ है, अगर जो आपका एक कह सकते हैं गृहस्थ जीवन है, अगर उसका त्याग कर देता है तो उसका भी जो है आप सम्मान करिए। तीसरा, जो आपके स्लेव्स हैं और आपके जो सर्वेंट्स हैं उनको बहुत काइंडली आप ट्रीट करिए। अब ये कितनी इंटरेस्टिंग बात है, इस तरीके की बात इसके पहले और इसके बाद किसी राजा ने जनरली की नहीं, और पब्लिकली इस तरीके के इंस्क्रिप्शंस खुदवा के ये बात नहीं बोली है कि भाई अपने जो स्लेव्स और सर्वेंट्स हैं उनको अच्छे से ट्रीट करो। और अगला पॉइंट बहुत इंटरेस्टिंग है और ये सम्राट अशोक को बहुत अलग बनाता है। इनका कहना है respect for religions and traditions other than one owns one's own.
यानी कि अपने खुद के रिलीजन एंड ट्रेडिशन के अलावा आपके जो, जो दूसरे रिलीजन्स एंड ट्रेडिशंस हैं जिनको आप नहीं भी मानते हो, उनके लिए भी आपके मन में रिस्पेक्ट होना चाहिए। दूसरों के जो ट्रेडिशंस हैं जिन पे भले ही आपका भरोसा हो ना हो, डजेंट मैटर, बट उनकी भी आपने इज्जत करनी है। अब ये कितनी इंटरेस्टिंग बात निकल कर आती है कि ढाई हज़ार साल पहले भारत में एक ऐसा राजा हुआ था, लगभग चौबीस सौ तेईस सौ साल पहले एक ऐसा आदमी राज करता था जिसके ये विचार थे जो अपनी पूरी प्रजा के लिए, फिर से मैं आपको मैप दिखाता हूँ, कांधार से लेकर यहाँ पर अगर आप कोस्टल इलाके तक आ जाएं उड़ीसा के आ, या फिर बंगाल तक चले जाएं, इस पूरे क्षेत्र में और ऊपर नॉर्थ में यहाँ से मनशेरा से लेके नीचे येरागुड़ी तक में एक संदेश दे रहा है कि भाई बड़ों का सम्मान करो, अपने रिलीजन के अलावा और अपने कस्टम्स एंड ट्रेडिशंस के अलावा दूसरे के जो रिलीजन्स एंड कस्टम्स हैं उनका भी सम्मान करो। हर जो ब्राह्मण है या फिर हर जो व्यक्ति है जिसने संन्यास ले लिया है, जो गृहस्थ जीवन से जिसमें विषयों के बारे में पूरा एम्फेसिस होता है, मटेरियल लाइफ से पूरी तरह से जिसने अपने आप को दूर कर लिया, उसकी रिस्पेक्ट करो, बड़ों का सम्मान करो। तो ये अपने आप में कहीं ना अपने जो जितने भी स्लेव्स हैं, जो आपके सर्वेंट्स हैं, आपके नीचे जो लोग हैं, उनको आप इज्जत के साथ में ट्रीट करो। इस तरीके की बातें अगर इंस्ट्रक्शंस में कह रहा है तो ये किस तरीके का राजा है, ये अपने आप में एक इंटरेस्टिंग बात निकल कर आती है। जनरली राजा इस तरीके की बातें अपनी प्रजाओं से करते नहीं है, और करते भी हैं तो एक जगह दो जगह कुछ संदेश दे दिया, कुछ बोल दिया, पत्थर पे चलो अगर आपने उकेरना भी है मैसेज आपका तो एक जगह लगा दिया। पूरे भारत में अगर इस संदेश को फैलाया जा रहा है तो वो कहता है कि he was a different kind of a man, he was not only a different kind of a man, मगर इनका एक जो थॉट प्रोसेस था वो कहीं ना कहीं इनके पहले और इनके बाद आने वाले राजाओं से बहुत ज़्यादा अलग था। धम्म की जो अंडरस्टैंडिंग थी, अब ऐसा नहीं था कि वो अपना एक रिलीजन फैलाने की कोशिश कर रहे थे या अपनी एक स्पेसिफिक किस्म की आइडियोलॉजी लोगों के ऊपर इम्पोज कर रहे थे, मगर जो बातें कर रहे थे वो अपने आप में यूनिवर्सल मैसेज लगता है। ढाई हज़ार साल बाद भी आप किसी से अगर ये बोलो कि भाई बड़ों का सम्मान करो या फिर ब्राह्मणों का या जिन लोगों ने अपना वर्ल्डली लाइफ जो है छोड़ दी है उनकी आप इज्जत करो, साधु सन्यासियों की, आपके नीचे अगर कोई व्यक्ति है, आपके सर्वेंट्स हैं, उनको अच्छे से ट्रीट करो और सारे रिलीजन्स का सम्मान करो, तो ये आज भी जो है यूनिवर्सल है, तो यूनिवर्सल मैसेज रखता है, आज भी इस मैसेज की अपील है। तो इसके चलते सम्राट अशोक जो है बड़ा एक इंटरेस्टिंग फिगर हो जाता है। ये देखिए, ये फोटोग्राफ में आपको दिख रहा है कि इन्होंने एक रॉक के ऊपर जो है अपना धम्म का संदेश खुदवाया था, ये पूरा का पूरा जो संदेश है इसको लिखवाया था। थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ, ये देखिए। अब ये जो पूरा का पूरा इंस्क्रिप्शन है, ये एक नेचुरल इनको कहीं पर रॉक वगैरह देखने को मिल गया होगा, लोकेशन ठीक लगी होगी, उनको लगा होगा यहाँ से काफ़ी लोग आते जाते हैं, तो उन्होंने इसके ऊपर ही अपना पूरा जो है धम्म का मैसेज, ये जिसमें ये जो सारी बातें हमने डिस्कस करी थी वो सब यहाँ पर उकेरवाया है। इसी तरह से एक ये पॉलिश फिगर, ये पिलर ले लिया यहाँ पर, देखिए जैसे यहाँ पर ये पिलर दिख रहा है तो इसी, इसी तरीके का पिलर यहाँ पे मैंने जूम करके लगाया है। तो ये पॉलिश्ड पिलर है, उसके ऊपर अपना जो संदेश है पूरा धम्म का उसको उन्होंने खुदवाया है और इसको भी लगवा दिया कि आने जाने वाले लोग जो हैं पढ़ सकें। यहाँ से एक और सवाल लोगों के दिमाग में उठ सकता है कि सम्राट अशोक ने इतने पिलर्स अगर लगवाए तो इसका क्या ये मतलब बनता है कि उस ज़माने में लिटरेसी अच्छी खासी हुआ करती थी, लोग पढ़ लिख सकते थे एंड ठीक ठाक मात्रा में पढ़ लिख सकते थे तभी इस काम को किया गया होगा। ये सवाल पूछना उचित है, क्योंकि अगर एक व्यक्ति, एक राजा है जो इतने बड़े लेवल पर अपने जो है शिलालेख बनवा रहा है, पब्लिक स्पेसेस में लगवा रहा है, इसका मतलब यही है ना कि वो चाहता है कि लोग बाग उसे पढ़ें, और अगर वो चाहता है लोग बाग उसे पढ़ें, इसका मतलब यह है कि लोग बागों को पढ़ना आता है। तो कहीं ना कहीं इससे ये भी समझ में आता है कि मौर्यंस के टाइम पीरियड में लिटरेसी शायद ठीक ठाक अमाउंट में रही होगी, लोग बाग पढ़ लिख सकते होंगे, उनके पास में अक्षर ज्ञान ठीक ठाक मात्रा में रहा होगा। ये इसका एक और एक्स्ट्रापोलेशन जो है अपन लोग यहाँ से कर सकते हैं। तो ये एक पर्टिकुलर पॉइंट है, ये जो धम्म का संदेश और इसका इंस्क्रिप्शंस, पहला राजा जो पत्थर के सरफेस के ऊपर चाहे पॉलिश्ड पिलर हो चाहे नेचुरल रॉक हो, उसका इस्तेमाल संदेश अपने खुदवाने के लिए और धम्म की जो उनकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई थी उसको लोगों तक पहुंचाने के लिए, जिसमें इन सारी बातों को किया गया था, उसके लिए वो इसका इस्तेमाल करते थे। और ये इनको इसलिए कहीं ना कहीं अलग भी बनाता है, इंटरेस्टिंग भी बनाता है, और इसी के फिर अलग अलग एस्पेक्ट सोचे जाएँ, उनको अलग अलग तरह से एक्स्ट्रापोलेट किया जाए तो भारतीय समाज को उस ज़माने में समझने में भी कहीं ना कहीं ये इंस्क्रिप्शन हमारी मदद करते हैं। चलें तो अब बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, देखते हैं सर। अब हम बात करेंगे लैंग्वेजेस एंड स्क्रिप्ट्स के बारे में। इसमें हम लोग ये देखेंगे कि सम्राट अशोक के जो इंस्क्रिप्शंस हैं, जो शिलालेख हैं, इनको किन भाषाओं में लिखा गया था एंड इन शिलालेखों को लिखने के लिए किन लिपियों का या किन स्क्रिप्ट्स का इस्तेमाल किया गया था। इसके पहले वाले लेक्चर में भी मैंने आप लोगों को ये बात बताई थी, एक बार मैं फिर से आपके साथ में उस चीज़ को डिस्कस कर लेता हूँ कि भाषा एक अलग चीज़ होती है और उसको लिखने के लिए जिस स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया जा रहा है, जिस लिपि का इस्तेमाल किया जा रहा है, वो एक अलग चीज़ होती है। एग्जाम्पल के लिए अगर हम हिंदी की बात करें तो हिंदी को हम लोग चाहें तो देवनागरी में भी लिख सकते हैं, जिसमें हम लोग का खा गा वो पूरी बारह खड़ी का इस्तेमाल करते हैं एंड जनरली हिंदी को उसी तरह से लिखा भी जाता है। बट व्हाट्सएप वगैरह पे जैसे आप चैटिंग करते हो तो उसमें हम अगर हम हिंदी में भी चैट कर रहे हैं तो मुझे नहीं लगता बहुत ज़्यादा लोग देवनागरी की स्क्रिप्ट का इस्तेमाल करते होंगे उस चैटिंग की हिंदी को लिखने में। उसमें आप रोमन अल्फ़ाबेट्स का इस्तेमाल करते हो जिसमें इंग्लिश लिखी जाती है, उसी में आप हिंदी के शब्द जो हैं वो टाइप करते चले जाते हो। तो आप चैट किस में कर रहे हो? आप हिंदी भाषा में चैट कर रहे हो या फिर आप जो शब्द लिख रहे हो वो कौन सी भाषा के हैं? हिंदी भाषा के हैं। मगर लिखने के लिए स्क्रिप्ट कौन सी इस्तेमाल कर रहे हो तो वो रोमन हो जाएगी। अब जैसे आप यहाँ पे लिखना चाहें तो हिंदी को आप हाँ में छोटी की मात्रा आधा ना और दा हिंदी ऐसे भी लिख सकते हैं, और इसी को अगर आप लिखना चाहें तो रोमन का इस्तेमाल कर कर H I N D I ऐसे भी लिख सकते हैं। अब शब्द वही लिखा गया है, भाषा भी जो है वही है, बट लिखने के लिए जो स्क्रिप्ट है उसका इस्तेमाल अलग अलग हो गया है। एक जगह पे देवनागरी की स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया गया है और एक जगह पे रोमन की स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया गया। तो इस बात को समझिएगा कि भाषा एक अलग चीज़ होती है और भाषा को लिखने के लिए जो स्क्रिप्ट इस्तेमाल की जाती है वो एक अलग चीज़ होती है। Most of the Ashokan inscriptions were in the Prakrit language, while those in the northwest of the subcontinent were in Aramaic and Greek. तो मैक्सिमम या फिर ज़्यादातर जो आपके अशोकन इंस्क्रिप्शंस या सम्राट अशोक के जो शिलालेख मिले हैं, इसको प्राकृत भाषा में लिखा गया था। तो ये जो संदेश इन्होंने दिया है कि बड़ों का सम्मान करिए, बाकी सारे रिलीजन्स का सम्मान करिए और बाकी सारी बातें जो कहीं हैं धम्म का प्रचार प्रसार करने के लिए, इसमें जिस भाषा का इस्तेमाल किया गया है ज़्यादातर शिलालेखों पे, सारे शिलालेखों की बात नहीं हो रही है, पर मोस्ट ऑफ द शिलालेख जो है, ज़्यादातर जो शिलालेख हैं वो प्राकृत भाषा में लिखे गए। इसकी वजह यह भी है कि ज़्यादातर इंडियन सब कॉन्टिनेंट में उस ज़माने में प्राकृत भाषा लिंगुआ फ्रैंका का काम करती थी, यानी कि ज़्यादातर इलाकों में प्राकृत भाषा या तो बोली जाती थी या फिर कम से कम समझी जाती थी, लोग समझ जाते थे कि आप क्या बोल रहे हैं। जैसे आज की तारीख में नॉर्थ के इलाकों में हिंदी, अगर आप गुजरात में भी जाओ तो ज़्यादातर वहाँ पे प्रोमिनेंटली गुजराती बोली जाती है, बट फिर भी अगर आप हिंदी बोलो तो लोग समझ लेते हैं। इसी तरह बंगाल तरफ निकल जाओ तो बंगाली भाषा वहाँ पे बोली जाती है, बट फिर भी प्रोमिनेंटली लोग बाग समझ जाएंगे कि आप क्या बोल रहे हो, हिंदी इतना जो है थोड़ा बहुत समझ में आती है। यही बात उड़ीसा में लागू होती है to a good extent, Maharashtra में यही बात लागू होती है, साउथ में भी टू अ ठीक ठाक एक्सटेंट तक, तमिलनाडु में थोड़ा सा इशूज आते हैं, मगर इसके अलावा जनरली लोग अगर थोड़ा बहुत ही सही मगर हिंदी समझ लेते हैं। तो जिस तरह तो हम लोग एक तरीके से ये कह सकते हैं कि मैक्सिमम जो पोर्शन है आपके देश का या मैक्सिमम इलाके में हिंदी बोली जाती है, हिंदी समझी जाती है, अगर बोली नहीं जाती तो कम से कम आप अपना जो है काम चला सकते हो। तो वही कहानी इस ज़माने में जब सम्राट अशोक राज किया करते थे प्राकृत भाषा के साथ था, या तो प्राकृतिक मैक्सिमम इलाके में बोली जाती थी या प्राकृत अगर बोली नहीं जाती थी तो कम से कम समझ ली जाती थी, लोग जो है उसको लिख पढ़ सकते थे। तो उसी लॉजिक के बेसिस पे अपन लोग ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्यों प्राकृत भाषा जो है उसमें ज़्यादातर आपके अशोकन इंस्क्रिप्शंस देखने को मिलते हैं। एंड अलग अलग जो आज के इलाके हैं जहाँ पर अलग अलग भाषाएं बोली जाती हैं, वहाँ हर जगहों से आपको प्राकृत भाषा में लिखे हुए इंस्क्रिप्शंस मिले हैं। तो इससे भी समझ में आता है कि प्राकृत भाषा उस ज़माने में काफ़ी बड़े मात्रा, काफ़ी बड़े इलाके में बोलने में, लिखने पढ़ने में इस्तेमाल होती थी। तो एक तो ये रहा कि ज़्यादातर अशोकन इंस्क्रिप्शंस प्राकृत भाषा में देखने को मिले। हालांकि अगर नॉर्थ वेस्ट की बात की जाए, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के जो अगर नॉर्थ वेस्ट के इलाके की बात की जाए, नॉर्थ वेस्ट में अफगानिस्तान का इलाका आ जाता है, तो यहाँ पर जो इंस्क्रिप्शंस देखने को मिले हैं उसमें दो भाषाओं का इस्तेमाल देखने को मिलता है, एक है एरेमिक और एक है ग्रीक। इंटरेस्टिंग पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। ज़्यादातर जो भारत का इलाका है, आज भी जो इंडिया की पॉलिटिकल बाउंड्री है, इसके अंदर के जो क्षेत्र हैं, यहाँ पर जो शिलालेख मिल रहा है उसके लिए उसमें जनरली जिस भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है वो है प्राकृत लैंग्वेज। मगर नॉर्थ वेस्ट की बात की जाए, इंडियन सब कॉन्टिनेंट के प्रोमिनेंटली अफगानिस्तान के पार्ट की अगर बात की जाए, तो यहाँ पर कौन सी भाषाओं का इस्तेमाल किया जा रहा है? एरेमिक भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है, ग्रीक भाषा का इस्तेमाल किया जा रहा है। मोर और लेस कहीं पर उन्नीस बीस का फर्क होगा, मगर लगभग लगभग सारे शिलालेखों में एक ही जैसी बात की जा रही है। तो चाहे प्राकृत भाषा में आपके शिलालेख लिखे जा रहे हों, उसमें भी वही संदेश दिया जा रहा है। एरेमिक या ग्रीक भाषा का इस्तेमाल नॉर्थ वेस्ट में अफगानिस्तान के इलाके में किया जा रहा है शिलालेख लिखने का, मगर संदेश फिर भी वहां पर वही दिया जा रहा है जो बाकी जगहों पर दिया जा रहा है। अब ये जो ज़्यादातर प्राकृत भाषा के इंस्क्रिप्शंस लिखे गए हैं, इनको लिखने के लिए जिस स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया गया है वो है ब्राह्मी स्क्रिप्ट। ध्यान रखिएगा इस बात को, ज़्यादातर शिलालेख कौन सी भाषा में है? प्राकृत भाषा में। और ज़्यादातर ये जो प्राकृत भाषा में लिखे हुए शिलालेख हैं, इनको किस स्क्रिप्ट में लिखा गया है? इनको ब्राह्मी स्क्रिप्ट में या फिर ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। हालाँकि नॉर्थ वेस्ट की बात की जाए, पंजाब और आज का जो पाकिस्तान का इलाका है, यहाँ पर यहाँ पर भी और अफगानिस्तान का भी एक ठीक ठाक पोर्शन जो नॉर्थ वेस्ट का, नॉर्थ वेस्ट का है, वहाँ पर खारोश्ती लिपि का भी इस्तेमाल किया गया है। मतलब संदेश आपका प्राकृत भाषा में ही दिया गया है, मगर लिखने के लिए आपने खारोश्ती लिपि का इस्तेमाल किया है। इसके पहले वाले लेक्चर में अपन ने देख ही लिया था कि ब्राह्मी स्क्रिप्ट अलग स्क्रिप्ट है और खारोश्ती जो है वो अलग स्क्रिप्ट है। एंड खारोश्ती प्रोमिनेंटली जो उस जमाने में ईरान का जो अंपायर हुआ करता था, पर्शियन अंपायर, वहाँ से आई थी। ब्राह्मी स्क्रिप्ट भारत की अपनी खुद की एंशिएंट लिपि है और इसी से आज की तारीख में जितनी भी आपकी अलग अलग भाषाएँ भारत में बोली जाती हैं, हमारी इंडिक लैंग्वेजेस, इनकी स्क्रिप्ट बनकर तैयार हुई है। देवनागरी की स्क्रिप्ट भी इसी से निकल कर आई है, बांग्ला भाषा की जो स्क्रिप्ट है वो भी इसी से निकल कर आई है। इनफैक्ट जो नीचे की तरफ में साउथ में बोली जाती हैं द्रविड़ लैंग्वेजेस, इनकी स्क्रिप्ट के ऊपर भी ब्राह्मी स्क्रिप्ट का काफी ज्यादा प्रभाव हमको देखने के लिए मिलता है। तो ध्यान रखने वाली बात है, प्राकृत भाषा में ज्यादातर आपके अशोकन इंस्क्रिप्शंस हैं, ज्यादातर इलाकों में ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे गए हैं। नॉर्थ वेस्ट में खारोष्टी लिपि का भी इस्तेमाल किया गया है। और इसी नॉर्थ वेस्ट नॉर्थ वेस्ट में अगर आप में आपको एक और भाषा में शिलालेख देखने को मिल रहे हैं, वो है एरामिक और ग्रीक, और इनको लिखने के लिए भी कई जगहों पर आपका खारोष्टी लिपि का इस्तेमाल हुआ है। इसके अलावा एरामिक और ग्रीक ग्रीक लिपि, लिपि का इस्तेमाल भी आपको देखने को मिला है, बट वो प्रोमिनेंटली अफगानिस्तान में हुआ है। तो यहाँ से ये बात अपने को ध्यान में रखनी है। खारोष्टी लिपि का इस्तेमाल नॉर्थ वेस्ट में हुआ है प्राकृत भाषा के शिलालेखों को लिखने के लिए, प्रोमिनेंटली ब्राह्मी स्क्रिप्ट का इस्तेमाल हुआ है प्राकृत भाषा के शिलालेखों को लिखने के लिए। एरामिक और ग्रीक जो लैंग्वेजेस हैं उसका इस्तेमाल अफगानिस्तान में किया गया है, और अफगानिस्तान के ही शिलालेखों में एरामिक और ग्रीक की जो स्क्रिप्ट है, एरामिक और ग्रीक भाषा लिखने के लिए जिसका इस्तेमाल किया गया था, वो ये अफगानिस्तान में यूज हुई है। तो ये अपने को ध्यान रखना है कि सम्राट अशोक ने इस बात का ध्यान रखा था कि किस क्षेत्र में कौन सी भाषा बोली जा रही है, प्रोमिनेंटली कौन सी भाषा समझी जाती है और कौन सी भाषा जो है उसको किस तरह से लिखा जाता है, तो उसी स्क्रिप्ट का, उसी भाषा का इस्तेमाल कर कर अपना संदेश उन्होंने पहुंचाया। इतना मैंने इसको डिटेल में इसलिए डिस्कस किया क्योंकि यहाँ पे सवाल पूछे जाते हैं, चाहे बारहवीं का एग्जाम दे लें, चाहे सीवीटी का दे लें, या फिर कोई कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए भी बैठेंगे तो यहाँ से खूब सारे सवाल बनते हैं। तो ये अपने को ध्यान रखना है कि प्राकृतिक, प्राकृत भाषा में सारे शिलालेख नहीं लिखे गए थे, मगर सारे प्रोमिनेंटली जो है ज्यादातर शिलालेख प्राकृत भाषा में लिखे गए थे। एरामिक और ग्रीक लैंग्वेजेस का इस्तेमाल अफगानिस्तान में हुआ है और एरामिक और ग्रीक स्क्रिप्ट का भी इस्तेमाल जो है अफगानिस्तान में हुआ है। बाकी इलाकों में प्राकृत भाषा में जो संदेश दिए गए हैं उसको ब्राह्मी में, और नॉर्थ वेस्ट का इलाका जो पंजाब वगैरह का क्षेत्र पड़ता है वहां पर खारोष्टी लिपि का भी इस्तेमाल जो है आपको देखने के लिए मिलता है। आ, चलें तो अब आगे बढ़ते, इसके पहले एक बार मैप को भी डिस्कस कर लेते हैं। मतलब ये जो कांधार में आपको शिलालेख मिला है, मनशेरा और कांधार में जो जो आपको शिलालेख मिला है, इसमें एरामिक और ग्रीक भाषा और एरामिक और ग्रीक स्क्रिप्ट का स्क्रिप्ट का इस्तेमाल किया गया है। मनशेरा, शहबाजगढ़ी, तक्षशिला में भी यही कहानी है। अगर यहाँ आ जाते हैं, अब कलसी में अगर आपको जो है जो शिलालेख मिला है वो आपको कौन सी भाषा में मिलेगा? प्राकृत भाषा में, और इसको लिखने के लिए प्रोमिनेंटली यहाँ पर इस्तेमाल किस, किस लिपि का किया गया है, तो जवाब हो जाएगा यहाँ पर इस्तेमाल किया गया है ब्राह्मी लिपि का। अब नॉर्थ वेस्ट में जो थोड़े बहुत शिलालेख कहीं पर मिले हैं तो उसके लिए खरोष्ठी लिपि का भी इस्तेमाल किया गया है, मगर लैंग्वेज फिर भी प्राकृत रही है। और ये बात इस इलाके में मिलने वाले शिलालेखों के ऊपर ज़्यादा प्रोमिनेंटली लागू होती है। चलें आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट जो टॉपिक अपने को डिस्कस करना है इसका नाम है एडमिनिस्ट्रेटिंग द अंपायर, यानी कि अंपायर कैसे चलाया जाता था, किस तरीके से राज किया जाता था। पूरा इतने बड़े इलाके पे उस ज़माने में जब कम्युनिकेशन को लेकर काफ़ी डिफिकल्टीज थी, तो इतना बड़ा अंपायर जो सम्राट अशोक के टाइम पीरियड पे बनकर तैयार हुआ, जिसमें लगभग लगभग पूरा भारतवर्ष और अफगानिस्तान और सब समा गया, थोड़ा बहुत साउथ का इलाका छोड़ के, इसको अब रूल कैसे किया जाता था उसको हम लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक में देखेंगे। There were five major political centers in the empire: the capital Pataliputra and the provincial centers of Takshila, Ujjaini, Toshali and Suvarnagiri, all mentioned in Ashokan inscriptions. तो कुल मिलाकर पूरे अंपायर को इस तरह से डिवाइड किया गया था कि पांच मेजर जो है पॉलिटिकल सेंटर निकल कर आते थे। पांच ऐसे मेजर शहर थे जहां से जो है राजकाज किया जाता था, राजपाट संभाला जाता था। एक तो पूरे के पूरे अंपायर का कैपिटल हुआ करता था पाटलिपुत्र, जहां पे आपका सम्राट या फिर राजा बैठते थे। इसके अलावा अलग अलग प्रोविंसेस थी। अब यहाँ पे अलग अलग प्रोविंसेस के अपने प्रोविंशियल कैपिटल्स भी हुआ करते थे, जैसे कि तक्षशिला एक प्रोविंशियल कैपिटल था, उज्जैनी एक कैपिटल था, तोशाली एक कैपिटल था और सुवर्णगिरी, चार आपके जो है प्रोविंशियल कैपिटल्स हुआ करते थे। अब क्योंकि अपने को पता है कि हर एक महाजनपद का अपना एक खुद का कैपिटल सिटी हुआ करता था, तो उसी के बेसिस पे जब अपने को यहाँ ये पता चल रहा है कि ये अंपायर जो है इसके अपने चार अलग-अलग प्रोविंशियल सेंटर्स के प्रोविंशियल कैपिटल्स भी होते थे, इसके बेसिस पर अपन जो है अंदाजा लगा सकते हैं कि पूरा अंपायर शायद प्रोमिनेंटली चार प्रोविंसेस में डिवाइड था। हो सकता है और भी प्रोविंसेस में डिवाइड हो, बट प्रोमिनेंटली चार प्रोविंसेस में डिवाइड किया गया था। चारों प्रोविंसेस के भी अपने अपने कैपिटल बनाए गए थे और यहाँ पर भी फिर लोगों को जो है अपॉइंट किया जाता था और अपने अपने इलाके का फिर ये लोग जो भी काम वगैरह था वो देखते थे। और पाटलिपुत्र कैपिटल हुआ करता था, यहाँ पे जो है सम्राट बैठते थे और वो इन सबको कंट्रोल करते थे। अब अपने को इनके बारे में कैसे पता है, तो इसका जवाब यह है, इन सारे शहरों का जिक्र अशोकन इंस्क्रिप्शंस में हमको देखने के लिए मिलता है। पाटलिपुत्र का जिक्र तो उसमें आता ही आता है, इसके अलावा तक्षशिला का भी जिक्र है, उज्जैनी नाम से समझ में आ गया होगा उज्जैन की बात हो रही है, उज्जैनी का जिक्र है, तोशाली का जिक्र किया गया और सुवर्णगिरी, या फिर इसको कई बार आप स्वर्णगिरी भी बोल सकते हो, सुवर्णगिरी या फिर स्वर्णगिरी, इसका भी डिस्क्रिप्शन आपको देखने के लिए मिलता है। पहले मैं मैप पर आपको इनकी पोजीशन बताता हूँ, ये कहाँ कहाँ पर है, फिर अपन आगे बातचीत करते हैं। सबसे पहले तक्षशिला, तो ये आपको तक्षशिला यहाँ पर देखने को मिल गया नॉर्थ में। दूसरा उज्जैनी यहाँ पे मध्य भारत में है, सुवर्णगिरी यहाँ पे कर्नाटक में है और तोशाली ये रहा एकदम कोस्टल इलाके में कलिंग में, और अपना पाटलिपुत्र जो इन सब का कैपिटल है वो ये है।
तो अंपायर को कुछ इस तरीके से डिवाइड किया गया होगा कि नॉर्थ का इलाका जो बड़े लेवल पर, जो प्रोमिनेंटली आपने हैंडल करना है, तक्षशिला में बैठकर कोई आदमी हैंडल करता होगा। इसी तरह उज्जैन जो है वो मध्य भारत और ये वेस्ट का जो इलाका है इसको देखता होगा। सुवर्णगिरी जो साउथ का पूरा पोर्शन है इसको देखता होगा। तोशाली इस इलाके को देखता होगा और पाटलिपुत्र से रेस्ट ऑफ द इलाका जो है इसको हैंडल किया जाता होगा। प्लस बाकी इलाकों को भी किस तरह से आपने चलाना है इसके दिशा निर्देश वगैरह यहाँ से भेजे जाते रहे होंगे। तो इस तरीके से ये पांच जो बड़े-बड़े शहर हैं, एक कैपिटल और चार प्रोविंशियल कैपिटल्स, इनकी मदद से जो है पूरा का पूरा अंपायर चलाया जाता था। तो याद रखिएगा इस बात को, पांच मेजर पॉलिटिकल सेंटर्स थे या पांच ऐसे बड़े प्रोमिनेंट शहर थे मौर्यन अंपायर के जहां से पूरा राजपाट चलता था। एक पाटलिपुत्र कैपिटल और चार प्रोविंशियल कैपिटल्स, तक्षशिला, उज्जैनी, तोशाली और सुवर्णगिरी। अपने को कैसे पता है कि यही थे? जवाब है सम्राट अशोक के इंस्क्रिप्शंस में इन सबका जिक्र आता है, वहां पर इनको डिस्क्राइब किया गया है, इससे अपने को पता चलता है। मैप पे प्लॉट किया तो ये तोशाली हो गया, ये स्वर्णगिरी यानी कि आज का उड़ीसा में एक कैपिटल हो गया, एक कैपिटल कर्नाटक में है, एक कैपिटल मध्य प्रदेश में है, एक कैपिटल आज का जो अफगानिस्तान का इलाका है वहां पर है, और या फिर अफ-, अफगानिस्तान और पाकिस्तान का जो इला-, आपका जो वो खै-, खैबर पख्तूनख्वा करके जो प्रोविंस पड़ता है वहां पे, और एक जो पाटलिपुत्र आज का अपना बिहार में है। ये पांच प्रोविंशियल कैपिटल्स, ये पांच चार प्रोविंशियल कैपिटल्स और एक पूरे एम्पायर के कैपिटल से पूरे शासन को चलाया जाता था। If we examine the content of these inscriptions, we find virtually the same message engraved everywhere. From the present-day northwestern frontier province of Pakistan to Andhra Pradesh, Odisha and Uttarakhand in India, could this vast empire have a uniform administrative system? तो वही बात आती है कि अब ये इंस्क्रिप्शंस जो अलग-अलग जगहों पे आपको देखने को मिले हैं, अलग-अलग भाषाओं में देखने को मिले हैं, कहीं पर पता चला कि प्राकृत भाषा में है, कहीं पर अरेमिक में है, कहीं पर ग्रीक में है, कहीं पर इसको किसी स्क्रिप्ट में लिखा गया है, कहीं पर इसको किसी स्क्रिप्ट में लिखा गया है, है ना। कहीं पर ये ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखा जाता है, कहीं खारोष्टी में लिखा जाता है, कहीं अरेबिक में लिखा जाता है, कहीं पे ग्रीक में लिखा जाता है। कहीं पर भी आपको शिलालेख मिला हो, किसी भी भाषा में मिला हो, किसी भी स्क्रिप्ट में लिखा हुआ मिला हो, मगर एक इंटरेस्टिंग पॉइंट जो निकल कर आता है, मैसेज मोर और लेस वही है। ये धम्म का जो संदेश देने की कोशिश सम्राट अशोक ने करी थी, धम्म का जो संदेश वो देना चाहते थे कि बड़ों का सम्मान करो और बाकी सबकी इज्जत करो एंड ऑल that, वो जो यूनिवर्सल मैसेज है, मैसेज आपको लगभग मोर और लेस उन्नीस बीस के फर्क के साथ में प्रोमिनेंटली हर जगह वही देखने को मिलता है। चाहे अफगानिस्तान के शिलालेख हो, चाहे आप एकदम उससे सुदूर, अ, कटक की तरफ में आ जाइए, अ, उड़ीसा में एकदम कोस्टल इलाकों में निकल जाइए, या फिर नीचे आ जाइए आप आंध्र प्रदेश में, या फिर ऊपर चले जाइए उत्तराखंड में, पंजाब तरफ में भी निकल जाइए, हर जगह जो है आपको यही कहानी देखने को मिल रही है, संदेश एक ही है। अब यहाँ पर अगर एक ही संदेश दिया जा रहा है, इससे फिर अपने दिमाग में एक सवाल उठता है, हो सकता है शायद एक ही फिलॉसफी या फिर एक ही तरीके की पॉलिसी जो है उसका भी पालन करवाया जाता हो पूरे के पूरे अंपायर में। यहाँ से फिर सवाल ये उठता है कि क्या इतना बड़ा अंपायर जो है एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप के तहत में चलाया जाता था? जैसे आज की तारीख में भारत में एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेशन चलता है, आपको हर ज़िले में कलेक्टर देखने को मिलता है, हर ज़िले में एसपी होता है, थानों की पूरी एक व्यवस्था बनी हुई है, चीफ सेक्रेटरी, अंडर सेक्रेटरी का पूरा सिस्टम है, एक स्टेट गवर्नमेंट होती है, एक सेंट्रल गवर्नमेंट है, तो एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम पूरे भारत में आज की तारीख में अपने को देखने को मिलता है। उसी तरीके से इस इस पर्टिकुलर लॉजिक के बेसिस पे कि यार हर जगह आपको एक ही जैसा संदेश शिलालेखों पर मिल रहा है, क्या इसका मतलब ये हो सकता है कि ये एक ही तरह से पूरा अंपायर गवर्न करते थे, या फिर क्या हर जगह एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम होता था? इस सवाल, ये सवाल यहाँ से उठना लॉजिक, लॉजिकल है, वाजिब है। इसका जवाब अगर अपन लोग देने जाएं तो फैक्ट यह है कि इसका एक्यूरेट आंसर तो हम लोग नहीं दे सकते। हिस्टोरियंस का इसके बारे में बड़ा भिन्न भिन्न मत है। कई लोगों का कहना है कि शायद सम्राट अशोक के टाइम पीरियड में इस तरीके की यूनिफॉर्मिटी रही हो, शायद ना रही हो, मगर आज की तारीख में लोगों का मेजॉरिटी ऑफ द हिस्टोरियंस का मानना यह है कि ऐसा पॉसिबल नहीं है। इतना बड़ा अंपायर एकदम उस टाइम पीरियड में यूनिफॉर्मिटी के साथ में नहीं चलाया जा सकता, ये पॉसिबल नहीं है। इसका लॉजिक यह है कि एक तो ये बहुत बड़ा क्षेत्र था, दूसरा ये कि हर एक जो रीजन है उसकी अपनी एक खूब एक अपनी अलग डाइवर्सिटी है। ये रीजन्स अपने आप में इतना ज़्यादा डाइवर्स थे कि इनको एक ही तरीके से गवर्न नहीं किया जा सकता था। इसमें गवर्नेंस में कुछ ना कुछ जो है आपको कह सकते हैं वेरिएशंस रखने पड़े होंगे। ऐसा नहीं है कि जिस तरह से आप अफगानिस्तान के पहाड़ी इलाकों में शासन प्रशासन चला रहे हो, उसी तरीके से उड़ीसा का जो कोस्ट का इलाका है वहाँ पर भी आप वैसे ही रूल कर लोगे। उस ज़माने में दोनों जगहों का जो कस्टम्स थे वो अलग थे, कल्चर जो था वो अलग था, पानी की एक जगह पे समस्या है, एक जगह पे कोई कमी नहीं है, एक जगह पे बिल्कुल आपको दूर तक कुछ वेजिटेशन देखने को नहीं मिल रहा है, एक जगह पे घने जंगल। तो इस तरीके की डाइवर्स किस्म के एक, एक तो कह सकते हैं जो टेरेन है, और इसके अलावा <clears throat> इन diverse terrains and diverse geography के चलते जो अलग अलग डाइवर्स कल्चर डेवलप हो गए उन सबके ऊपर एक यूनिफॉर्म सिस्टम उस ज़माने में थोपना पॉसिबल था नहीं। और मज़े की बात यह है कि ये लोग फिर एक सिंगल लैंग्वेज भी नहीं बोल रहे हैं, तो ऐसी वक्त में, ऐसी परिस्थितियों में एक यूनिफॉर्म जो है एडमिनिस्ट्रेशन का, एडमिनिस्ट्रेशन की मदद से इतने बड़े अंपायर को गवर्न करना शायद पॉसिबल ना रहा हो। इसके अलावा तो, तो एक तो ये पॉइंट हो गया कि हिस्टोरियंस का आज की तारीख में या फिर कम से कम मेजॉरिटी ऑफ हिस्टोरियंस का ये मानना है, अगर सबका भी नहीं है, कि यार यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेशन तो नहीं हो सकता, ये पॉसिबल नहीं है। तो ये जो सवाल है could this vast empire had a uniform administrative system, इसका जवाब एग्जैक्टली ना तो यस हो सकता है ना नो हो सकता है। यस और नो जैसी बात तो अपन कर ही नहीं सकते, मगर चांसेस जो है वो कम है। इसका जवाब आप ऐसे दे सकते हैं, चांसेस are लो। और वजह अपन लोगों ने अभी डिस्कस करी कि डाइवर्सिटी बहुत ज़्यादा थी, इसलिए इतना बड़ा जो अंपायर है एक यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम के तहत में नहीं चलाया जा सकता होगा। दूसरी बात यह है कि अब इन्हीं हिस्टोरियंस का मानना इनफैक्ट यह भी है कि जो एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल था वो सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट आपके कैपिटल और प्रोविंशियल सेंटर्स के आसपास रहा होगा, और जैसे जैसे आप कैपिटल या प्रोविंशियल सेंटर से अंदरूनी या भीतर के इलाकों में जाते चले जाते होगे तो वहाँ पर एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल उतना ज़्यादा सख्त नहीं रह गया होगा। इसको थोड़ा सा मैप की मदद से समझता हूँ।
जैसे अपन ने यहाँ पे देखा कि ये पांच कुल मिला के इंपॉर्टेंट सेंटर्स थे और यहाँ से पूरा अंपायर चलाया जाता था। अब पाटलिपुत्र में जहाँ पे राजा बैठते हैं, अगर राजा ने पाटलिपुत्र में कोई घोषणा करवाई है कि भाई फलानी फलानी चीज़ करनी है या फलानी फलानी चीज़ नहीं करनी है, तो एडमिनिस्ट्रेशन जो है यहाँ पे पाटलिपुत्र और उसके आसपास के इलाकों में, ठीक ठाक इलाके में तो राजा की इस घोषणा को इम्प्लीमेंट करा सकते हैं, बट यहाँ से जैसे जैसे वो दूर निकलते चले जाएंगे घने जंगलों में या ऐसी जगह पे जहाँ आबादी कम है निकलते चले जाएंगे, तो वहाँ पर इस तरीके के कोई भी संदेश अगर या कोई भी आदेश अगर दिया गया तो उसको इम्प्लीमेंट कराना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, क्योंकि एक तो कम्युनिकेशन की दिक्कत है। पता चला कि आदेश आज दिया गया था, छः महीने बाद आप वहाँ पर पहुँचे हो और आप जाकर उनको बता रहे हो, फिर आप वहाँ पे बोल कर आ गए कि भाई इस, इस तरीके से काम करना है, और फिर पता चला उन लोगों ने कुछ वक्त तक आपकी बात मानी फिर नहीं मानी। तो वही पॉइंट निकल कर आता है कि जो आपके सेंटर थे जहाँ से आप एडमिनिस्ट्रेशन चला रहे थे, आपकी जो राजधानी थी वहाँ पे और उसके आसपास तो शायद आपने एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल बना के रखा होगा, मगर जैसे जैसे आप वहाँ से दूर जाते चले जाते होगे तो फिर ये एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल भी जो है आपका कमज़ोर पड़ता चला जाता होगा, या शासन का जो फिर एक तरीके से ये कह सकते हैं जो प्रभाव है वो आपको उतना देखने को नहीं मिलता होगा। वो लोग ये तो मान लेते होंगे कि ठीक है हम आपके अंपायर का पार्ट है, आपकी सोवर्जिनिटी स्वीकार कर ली, बट वो अपने हिसाब से जीते होंगे, ज़्यादा उनको कोई मतलब नहीं होगा। टैक्स वगैरह या जो भी चीज़ें कलेक्शन वगैरह का काम है वो सब में शायद आपका एडमिनिस्ट्रेशन लगा रहता होगा और वो कर लेता होगा, मगर इसके अलावा ज़्यादातर मसलों में उनको अपने हिसाब से ज़िंदा रहने की आज़ादी होगी, अपने हिसाब से जीने का जो है छूट दे रखी होगी। और अगर ऐसा ना होता, अगर ये अंपायर, इसका उल्टा, अगर ये अंपायर एकदम यूनिफॉर्मिटी के साथ चल रहा होता, यहाँ से लेके यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक अगर एक ही जैसी व्यवस्था लागू करवा के रखी होती, तो भारत में आज की तारीख में इतनी डाइवर्सिटी अपने को देखने को किसी हालत में ना मिलती, किसी सूरत में ना मिलती। तो यहाँ से भी अपने देश में जो डाइवर्सिटी है वो भी इस बात को समझाती है, वो भी इस बात को बताती है कि भाई मौर्यों के वक्त में भी यूनिफॉर्म एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम तो पॉसिबल नहीं था। कैपिटल और प्रोविंशियल कैपिटल के आसपास अपनी दादागिरी आप कर लेते होगे, जैसे आपको जो चलाना है, जो आपने व्यवस्था बनानी है बना लेते होगे, बट जैसे जैसे यहाँ से दूर जाओगे तो वो जो कंट्रोल या फिर पकड़ है वो आपकी लूज होती चली जाती होगी और लोग फिर अपने हिसाब से अपनी ज़िंदगी जीते रहे होंगे, ऐसा इनका मानना है। अब एक और इंटरेस्टिंग पॉइंट जो यहाँ पे निकल कर आता है, ये जो एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स थे या जो प्रोविंशियल कैपिटल्स थी, इनको एवं ही आपने मन मर्जी से कुछ भी किसी जगह को नहीं चुन लिया था। इनका जो चुनाव है वो भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। ये बहुत ध्यान रखकर और किसी ने बहुत सोच समझकर जो है इनका चुनाव किया था। ये अपने को ऐसे पता चलता है कि तक्षशिला और उज्जैनी ये दोनों शहर जो इम्पोर्टेंट उस ज़माने के ट्रेड रूट्स हुआ करते थे उनके ऊपर सिचुएटेड थे। जो लॉन्ग डिस्टेंस का ट्रेड ज़मीन के रास्ते से होता था, तो उस ज़मीनी रास्ते से होने वाले ट्रेड के रास्तों में बड़े स्ट्रैटेजिक लोकेशन पर तक्षशिला और उज्जैनी की लोकेशन बनी हुई थी। इसके चलते होता यह था कि यहाँ से व्यापारी काफ़ी आते जाते थे, तो व्यापारी अगर आ, आते जाते हैं तो उन पर टैक्स लगाकर कलेक्शन किया जा सकता है, क्योंकि आप उन अल्टीमेटली अब आप राजा के अंपायर से पास हो रहे हो तो यहाँ से पास होने का आपको कर या फिर टोल टैक्स चुकाना पड़ेगा। एक तो ये बात हो गई।
दूसरा ये कि क्योंकि यहाँ से खूब आपके व्यापारी आते जाते हैं तो ये अपने आप में ट्रेड के इंपॉर्टेंट सेंटर के तौर पे डेवलप हो गए। तीसरी चीज़ जो यहाँ से हुई वो ये था कि अपना जो धम्म का प्रचार प्रसार करना है, बाकी अगर आपने कोई संदेश वगैरह भेजना है तो वो भी उसके लिए भी एक बड़ा स्ट्रेटेजिक लोकेशन हुआ करता था, क्योंकि व्यापारी बहुत दूर दूर से आ रहे हैं और बहुत दूर दूर तक जाएंगे, तो इनकी मदद से आप अपना संदेश भी जो है बहुत दूर तक पहुंचा सकते थे। या फिर अगर आप उनसे डायरेक्टली भी नहीं बोलो पहुंचाने के लिए, तो जिस तरीके की वो चीज़ें देखेंगे उसका कुछ ना कुछ गाना तो वो गाएंगे दूर जाके, तो इससे कहीं ना कहीं आप सुदूर के इलाकों में भी अपने अंपायर का जय जयकार करवा सकते थे, अपनी पॉलिसीज़ का जो एक तरीके का प्रचार प्रसार करने के लिए इनका इस्तेमाल कर सकते थे। तो तक्षशिला और उज्जैनी को इस तरीके से स्ट्रेटेजिक लोकेशन पे बसाया गया था। दोनों के दोनों एंशिएंट जो आपके ट्रेड रूट थे लॉन्ग डिस्टेंस के, उन पे पड़ते थे। स्वर्णगिरी की बात की जाए, स्वर्णगिरी का तो इनफैक्ट मतलब ये होता है सोने का पहाड़ या फिर गोल्डन माउंटेन। इसकी लोकेशन जो और इसका जो नाम, उसके बेसिस पर हिस्टोरियंस का मानना है कि शायद ये कर्नाटक की जो सोने की खान है, गोल्ड माइंस है, उनके पास में कहीं पे सिचुएटेड रहा होगा, तो वहाँ से सोना वगैरह इकट्ठा कर कर स्वर्णगिरी में लाके रखा जाता होगा, फिर यहाँ से राजा तक भेजना या जो भी उसका इस्तेमाल करना है उसके लिए किया जाता होगा। अलग अलग जो कुल मिलाकर जो आपके सेंटर्स हैं, सबका अपना एक स्ट्रेटेजिक महत्व था, सबका अपना एक स्ट्रेटेजिक इंपॉर्टेंस था और उसको ध्यान में रखकर इनको बसाया गया था। मन मर्जी से कोई भी शहर पकड़ लिया और आपको अच्छा लग रहा हो, इस तरीके से जो है काम नहीं होता था। अच्छा, एक चीज़ और कि पूरे के पूरे अंपायर में क्योंकि कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट था, जैसा कि अपन ने अभी डिस्कस किया था थोड़ी देर पहले कि अगर आप कम्युनिकेशन को इंश्योर नहीं करवाओगे कि वो इफेक्टिवली हो रहा है तो आप राज नहीं कर सकते अच्छे से। कहीं से भी अगर आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए है, कहीं पे कोई घटना घट गई, कहीं पे कोई बात हो गई और आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, अगर वो इन्फॉर्मेशन आपके पास में जल्दी आ जाती है तो फिर आप जो भी एक्शन लेना है जल्दी ले सकते हो, और एक्शन अगर आप जल्दी लोगे तो जो भी घटना है, जो भी दुर्घटना है, जो भी क्राइसिस है या फिर जो भी अपॉर्चुनिटी है, उसको आप जल्दी से जल्दी जो है हैंडल कर सकते हो, इफेक्टिवली हैंडल कर सकते हो। अब अगर इन्फॉर्मेशन ही लेट आएगी तो फिर उसके ऊपर निर्णय लेट करोगे, और निर्णय लेट करोगे तो एक्शन लेते लेते पता चला बहुत देर हो गई या फिर एक्शन लेने का टाइम ही निकल गया। इसके चलते होता यह है कि फिर आपका अंपायर कमज़ोर होगा, एंड अगर अंपायर फिर कमज़ोर होगा या फिर अंपायर अगर इफेक्टिवली गवर्न नहीं होगा तो लोगों की शिकायतें बढ़ेंगी, राजा अनपॉपुलर होगा और दस तरीके की चीज़ें होंगी। तो कम्युनिकेशन सबसे इंपॉर्टेंट आप कह सकते हैं पहलू हुआ करता था अंपायर में, और इसको इंश्योर करने के लिए कि आपका जो प्रोविंशियल कैपिटल्स और इस पूरे अंपायर का कैपिटल है उनके बीच में, और कैपिटल्स जो आपके बना रखे थे प्रोविंशियल कैपिटल्स और अलग-अलग जो दूसरे इलाके थे उनके बीच में कम्युनिकेशन जो है, चाहे ज़मीनी रास्ते से हो रहा हो, चाहे आपका जल मार्ग के थ्रू या फिर नदी के रास्ते से हो रहा हो, उसको अच्छे से मेंटेन किया जाए, उसको बहुत इफेक्टिवली इंश्योर किया जाए, क्योंकि अगर वो मेंटेन नहीं होगा तो फिर अंपायर का एग्जिस्टेंस जो है वो ढंग से मेंटेन नहीं हो पाएगा। ये बात मौर्यंस को अच्छे से समझ में आ गई थी। अब क्योंकि अगर आप ज़मीनी रास्ता भी पकड़ लो या फिर अगर आप बहुत दूर से कहीं से नदी के रास्ते भी आ रहे हो, तो जो जर्नी है, चाहे प्रोविंशियल कैपिटल, चाहे आप अगर लेट से आप कैपिटल से चलना शुरू करते हो, पूरे अंपायर की किसी प्रोविंस के कैपिटल की तरफ में जा रहे हो या किसी प्रोविंस के कैपिटल से किसी दूसरे इलाके में चलना शुरू कर रहे हो, तो पता चला कि वहां तक पहुंचते पहुंचते हफ्तों लग गए, महीनों लग गए, डिपेंड करता है कि आप कहाँ से चल रहे हो। जैसे कि अगर अपन मैप के ऊपर देखें अब यहाँ तक्षशिला है, तक्षशिला से अगर आपको पाटलिपुत्र उस ज़माने में आना था तो ये इतना लंबा डिस्टेंस आपको ट्रैवल करना पड़ेगा, इसको करने में आपको महीनों लग जाएंगे। या पाटलिपुत्र से अगर आपको तक्षशिला कोई संदेश पहुंचाना है तो इसमें बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा, फिर वहाँ से कोई संदेश लेकर आना फिर बहुत ज़्यादा वक्त लग जाएगा। तो ये यात्रा करने में आपको महीनों लग सकते थे। इसी तरीके से अगर आप स्वर्ण, ये आप स्वर्णगिरी की बात कर लें, स्वर्णगिरी से आपको उज्जैन अगर कोई संदेश पहुंचाना है या उज्जैन से स्वर्ण, अगर स्वर्णगिरी कोई संदेश पहुंचाना है तो टाइम बहुत ज़्यादा लग जा रहा है। या दोनों ही शहरों से अगर अपन बात कर लें कि दोनों ही अगर अपन शहरों से बात करें कि उज्जैन से आपको पाटलिपुत्र जाना है और स्वर्णगिरी से भी आपको पाटलिपुत्र जाना है, तो इसको, इस यात्रा को करने में भी हफ्तों लग सकते थे, इसमें भी जो है काफ़ी ज़्यादा टाइम लग सकता था। तो जाहिर सी बात है, अगर इतने आप कह सकते हैं इतना टाइम आपको लग रहा है, यात्रा जो है इतना टाइम कंज्यूमिंग हो सकती है, तो फिर आपको बहुत सारी चीज़ों का ध्यान रखना पड़ता है। आपको इस पूरी यात्रा के लिए जो भी खाने पीने की रसद और बाकी सारे प्रोविजंस हैं उनकी व्यवस्था करनी पड़ेगी। इसके अलावा ये यात्रा सक्सेसफुली हो जाए, इसमें कोई आपके ऊपर आपदा ना आए, इसके लिए आपको अपने प्रोटेक्शन की भी व्यवस्था करना पड़ेगी। और अगर इन रास्तों पे कोई आपका व्यक्ति मूव कर रहा है तो उसको सिक्योरिटी देने की जिम्मेदारी भी जो है फिर राज्य के ऊपर पड़ जाएगी। तो कहीं ना कहीं यहाँ से फिर जो है अब जैसे जैसे अंपायर बढ़ता चला गया, कम्युनिकेशन इंपॉर्टेंट होता चला गया, और जब ये पता समझ में आ गया कि भैया रास्ते में खाने पीने की रसद की व्यवस्था करना राज्य की जिम्मेदारी है, जो रास्तों का इस्तेमाल किया जाएगा एक से दूसरी जगह मूव करने का, वहाँ पे किसी के साथ लूट मारना हो जाए, कोई अप्रिय घटना ना हो जाए, उसे प्रोटेक्शन देने की जिम्मेदारी भी आपके ऊपर आ जाएगी। तो यहाँ से कहीं ना कहीं फिर आर्मी जो है वो एक इंपॉर्टेंट मीन बनती चली गई, क्योंकि आपको फिर यहाँ से जो है क्लियर हो गया कि अब सेना रखना पड़ेगी। अब तक तो ये हो रहा था कि सेना जो थी वो आपका एक ठीक ठाक मात्रा में रखी जा रही थी क्योंकि आपने युद्ध लड़ने थे, मगर अब युद्ध के अलावा आपको अपने जो हाईवेज कह लेते हैं उस ज़माने के, जो भी आपके इंपॉर्टेंट हाईवेज हैं, उनका प्रोटेक्शन अगर आपने करना है तो उसके लिए भी अब आपने सेना की या फिर अपने सिपाहियों की आर्मी की ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ से आर्मी की इंपॉर्टेंस और ज़्यादा बढ़ गई। एंड यहाँ से फिर जो मौर्यन एम्पायर की आर्मी थी वो डिसप्रोपोर्शनेटली बहुत ज़्यादा बड़ी होती चली गई। कितनी ज़्यादा बड़ी हो गई इसको आप ऐसे समझ सकते हैं, कुछ एस्टिमेट्स का मानना है कि मौर्य लगभग छः लाख के आसपास तक की स्टैंडिंग आर्मी रखते थे। इसके अलावा हाथी घोड़े वो सब अलग है, बट छः लाख के करीब की स्टैंडिंग आर्मी रखा करते थे। आज से चौबीस सौ तेईस सौ साल पहले अगर छः लाख की स्टैंडिंग आर्मी रखना पड़ रही है, छः लाख लोगों को आपने अगर रेगुलर जो है आप सैलरी दे रहे हो, उनके खाने पीने की व्यवस्था कर रहे हो और पूरा उनके आर्म्स एंड इक्विपमेंट्स की व्यवस्था कर रहे हो, तो इससे समझ में आता है कि अंपायर के रिसोर्सेज कितने ज़्यादा थे और इन मार्गों का प्रोटेक्शन कितना रेलेवेंट हो गया था कि इतनी बड़ी फौज रखना पड़ रही थी। आज भी कई सारे ऐसे देश हैं जिनकी छः लाख की फौज नहीं है। पाकिस्तान जो अपना आप कह सकते हैं पड़ोस का मुल्क है, शत्रु मुल्क कह लें, दुश्मन मुल्क कह लें, इसकी फौज भी शायद छः लाख साढ़े छः लाख के आसपास है। तो आज की तारीख में भी काफ़ी सारे देश इतनी बड़ी आर्मी नहीं रख पा रहे हैं जितनी बड़ी आर्मी मौर्यंस को उस ज़माने में रखना पड़ रही थी। सिर्फ इसलिए नहीं कि युद्ध लड़ना पड़ रहे थे, इसकी वजह यह भी थी कि ये पूरे के पूरे मार्गों पर प्रोटेक्शन देना इंपॉर्टेंट था। तो धीरे धीरे यहाँ से जैसे जैसे ये चीज़ें लोगों को समझ में आती चली गई कि भाई कम्युनिकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है अंपायर के एग्जिस्टेंस के लिए, और इस कम्युनिकेशन के लिए करना पड़ेंगी यात्राएं। यात्राओं में महीनों का वक्त लग सकता है तो यहाँ पे फिर प्रोटेक्शन और प्रोविजन दोनों इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, इन रास्तों की सुरक्षा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो यहाँ से फिर आपकी जो सेना है वो प्रोमिनेंस गेन करती चली गई, आर्मी जो है वो प्रोमिनेंट होती चली गई और साथ ही साथ शायद उस ज़माने में जो दुनिया की जो सबसे बड़ी स्टैंडिंग आर्मी थी वो मौर्यंस मेंटेन कर रहे थे। चलें आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक के डिस्कशन से हमको एक बात समझ में आ गई कि मौर्यंस के टाइम पीरियड में सम्राट अशोक का वक्त आते आते जब मौर्यन एम्पायर अपने क्लाइमैक्स तक पहुंच गया, अपने चरम या फिर अपने उत्कर्ष पर पहुंच गया, तब सेना या फिर आर्मी का प्रोमिनेंस बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। ना सिर्फ एक बहुत बड़ी आर्मी मौर्यंस के द्वारा मेंटेन की जा रही थी, मगर इस आर्मी का इस्तेमाल सिर्फ युद्ध लड़ने के लिए नहीं, और भी बाकी सारी गतिविधियों के लिए किया जा रहा था, जिसकी मदद से पूरे के पूरे अंपायर को ना सिर्फ स्ट्रेंथन करके रखा गया था, बट इसकी सेफ्टी एंड सिक्योरिटी भी इंश्योर करवाई जाती थी। अब ऐसा तो है नहीं कि इतनी बड़ी फौज आपने रखी हुई है तो सिर्फ लोगों को आप लगातार भर्ती कर रहे हो, उनको लड़ना बढ़ना सिखा रहे हो और उसके बाद बोल रहे हो कि घर जाओ, जब तुम्हारी ज़रूरत पड़ेगी तब तुम्हें बुला लेंगे। ऐसा तो होता नहीं है। अगर आपने एक आर्मी मेंटेन की है तो लगातार फिर आपने इंश्योर करना होता है कि भाई सिपाहियों की फिटनेस ठीक रहे, साथ ही साथ जो भी वेपन्स वगैरह हैं बेहतर से बेहतर वेपन्स जो हैं उनके पास में उनको मुहैया कराई जाएँ, अच्छे से अच्छी डाइट उनको खिलाई जाए। इसके बाद में जो लड़ने के तरीके होते हैं, जो युद्ध की आपकी पूरी कला या कौशल होता है, इसमें लगातार नई नई मिलिट्री टेक्नोलॉजीज़ और स्ट्रेटजीज़ का जो है इनोवेशन होता रहे, रेगुलर बेसिस पे आपकी फ़ौज जो है एक से दूसरी जगह मूव करती रहे, तो बहुत सी चीज़ें चलती हैं। आज भी अगर आप आर्मी की बात करो तो बारह पंद्रह अपनी पंद्रह लाख के आसपास की इंडियन आर्मी है, वो एक जगह पे बैठा कर तो रखी नहीं गई है, कंटिन्यूसली मूवमेंट होते रहते हैं, लगातार नई नई मिलिट्री टेक्नोलॉजीज इवॉल्व होती रहती हैं, नए नए हथियार खरीदे जाते हैं, रेगुलर एक्सरसाइजेस होती रहती हैं। तो ये बात उस ज़माने में भी लागू होती थी। उस ज़माने में भी इतनी बड़ी फ़ौज अगर आपने रखी है तो उसका पूरा मेंटेनेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन भी होता था। आप अगर छः लाख के करीब की आप फौज रख के बैठे हो तो इसका मेंटेनेंस एंड एडमिनिस्ट्रेशन भी कोई छोटी मोटी बात तो रही नहीं होगी। इसको भी जो है अगर हम स्टडी करें तो हमको उससे मौर्यंस के बारे में काफ़ी कुछ पता चलता है। लकीली मेगस्थनीज की जो किताब है इंडिका, उसमें आर्मी का मेंटेनेंस कैसे किया जाता था इसका हमको जिक्र मिलता है। मेगस्थनीज का कहना यह है कि एक पूरी की पूरी कमेटी बनाई गई थी इस काम के लिए कि आपने सेना का मेंटेनेंस कैसे करना है। अब फौज इतनी बड़ी थी कि एक अकेली कमेटी इस काम को नहीं देख सकती थी या सारे जिम्मेदारियां की नहीं निपटा निभा सकती थी, तो उन्होंने इस ये कमेटी भी जो थी अपने आप में फिर छः सब कमेटीज़ में डिवाइडेड थी। यानी कि आपने एक समिति या एक कमेटी बनाई है और उससे ये बोला है कि भाई तुम पूरा का पूरा जो है सेना जो है या फिर आर्म फोर्सेस जो हैं आपकी, आप इनका ध्यान रखोगे। अब आर्म फोर्सेस इतनी ज़्यादा बड़ी थी कि अकेली कमेटी इसका ध्यान रख नहीं सकती थी, तो फिर इसको इफेक्टिवली इस काम को करवाने के लिए कमेटी को भी छः सब कमेटीज़ में डिवाइड किया गया और सबके अपने अलग अलग जो हैं जो भी फंक्शंस या काम थे वो डिसाइड किए गए ताकि इफेक्टिवली सारी मिलिट्री एक्टिविटीज़ को कोऑर्डिनेट करवाया जा सके।
अब मेगस्थनीज ये कहते हैं कि इसमें से जो एक सब कमेटी थी उसका उसका जो काम था या ज़िम्मेदारी थी वो ये थी कि आप नेवी को देखोगे। नेवी से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं वो सारी जिम्मेदारियाँ आपको निभानी है। यहाँ से अपने को ये पता चलता है कि मौर्यंस के पास में एक नेवी भी हुआ करती थी और ये कोई आश्चर्यजनक बात नहीं है, क्योंकि हमने देखा था थोड़ी देर पहले कि पाटलिपुत्र को बसाया ही इसलिए गया था क्योंकि इसकी लोकेशन ऐसी थी जहाँ से गंगा और उसकी ट्रिब्यूटरीज का इस्तेमाल आप कम्युनिकेशन के लिए कर सकते थे। अब अगर नदी में जाना है और बड़े लेवल पर लोगों को या फिर सामान को एक से दूसरी जगह मूव कराना है तो छोटी छोटी नाव में तो मूव कराया नहीं जा सकता, ना आप तैर के पार कर सकते हो। बड़ी नाव बनाई गई होंगी, छोटे बड़े जहाज़ बनाए गए होंगे, तो पूरा जो नेवी थी इसका ध्यान, इसका मेंटेनेंस और इससे रिलेटेड जो भी एक्टिविटीज़ हैं वो सब कुछ करने की भी ज़िम्मेदारी बनती है। तो उसके लिए पूरी की पूरी फिर एक सब कमेटी जो है अपॉइंट की गई थी। एक सब कमेटी ये काम कर रही है। The second managed transports and provisions. दूसरी जो सब कमेटी थी इनका काम था कि अगर एक से दूसरी जगह फौज को मूव कराना है तो ट्रांसपोर्ट की सारी व्यवस्था आप करोगे, और अब एक से दूसरी जगह मूव करना है तो ज़ाहिर सी बात है दो चार सौ मीटर तो जाना नहीं है, कई कई महीनों की, कई कई हफ्तों की यात्रा करनी है, तो इसमें आपको जो खान पान, रसद और बाकी सारी चीज़ें लगेंगी उस सारे प्रोविजंस का इंतजाम भी आपने करना है। ठीक है जी। अब ट्रांसपोर्ट को थोड़ा सा समझ लेते हैं। ट्रांसपोर्ट का मतलब यह है कि आपने बैलगाड़ियों बैलगाड़ियों की ज़रूरत पड़ेगी, बैलगाड़ियों के, के, के ऊपर आपने सिपाहियों को बैठा के भेजना है, इसी के साथ साथ आपने रसद का सामान भी जो है लाद के भेजना है। आप जिस भी काम के लिए आप मूव कर रहे हो वो सारे काम से रिलेटेड भी अगर किसी चीज़ को एक से दूसरी जगह मूव कराना है तो उसके लिए भी फिर आपको जो है गाड़ियों की व्यवस्था करनी पड़ती रही होगी। तो ये बैलगाड़ियाँ, घोड़े और, और भी बाकी जो हाथी वगैरह जिनका भी इस्तेमाल किया जाता होगा, ट्रांसपोर्ट के सारे काम एंड खाने पीने, पीने की जो रसद है और बाकी सारी चीज़ें, ये सारे प्रोविजंस करने की जिम्मेदारी इस सेकेंड सब कमेटी के ऊपर आती थी। तीसरी सब कमेटी की जिम्मेदारी थी फुट सोल्जर्स की, इनकी ट्रेनिंग, इनका रिक्रूटमेंट, इनका पूरा सैलरी वगैरह और सारा जो भी हिसाब किताब है फुट जो आपका पैदल सैनिक है उसका हिसाब किताब रखने के लिए पूरी की पूरी सब कमेटी बनाई हुई थी। चौथी सब कमेटी घोड़ों का ध्यान रखती थी। हॉर्सेस का भी अपना एक इंपॉर्टेंट रोल था पुराने टाइम पीरियड में वॉरफेयर में। इनफैक्ट अभी भी जब तक टैंक्स इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे मॉडर्न वॉरफेयर में अठारह सौ, नाइनटीन हंड्रेड के आसपास तक में, तब तक भी जो है कैवलरी का अपना एक इंपॉर्टेंट रोल रहा करता था। तो हॉर्सेस को भी जो है इनका ध्यान रखना, इनका पूरा मेंटेनेंस इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके लिए पूरी की पूरी एक सब कमेटी थी। जो चैरियट्स या फिर रथ हुआ करते थे उसके लिए एक सब कमेटी बनाई गई थी, और हाथियों का ध्यान रखने के लिए भी एक पूरी की पूरी सब कमेटी थी। हमने अभी डिस्कस भी करा है कि हाथी एक इंपॉर्टेंट एलिमेंट हुआ करते थे, तो ये भी आश्चर्यचकित करने वाली बात नहीं है, आश्चर्यजनक नहीं है, सरप्राइजिंग नहीं है कि एलिफेंट्स का भी ध्यान रखने के लिए एक स्पेसिफिक सब कमेटी बनाई गई थी। इस तरीके से ये छः छः सब कमेटीज बनाकर जो इस एक बड़ी कमेटी का पार्ट थी, इतनी बड़ी आर्मी या इतनी बड़ी सेना को मेंटेन मौर्यंस के टाइम पीरियड में किया जाता था। और मेगस्थनीज ने इसके बारे में पूरा रिकॉर्ड लिखा है, क्योंकि ये आदमी वहाँ पर एम्बेसडर था, इसने अपनी आंखों से ये सारी चीज़ें देखी थी, तो इसलिए इसके अकाउंट्स के ऊपर हम भरोसा कर सकते हैं, इसको एक ऑथेंटिक सोर्स मान सकते हैं। अब यहाँ पर ध्यान से देखिएगा कि सेकंड सब कमेटी को यह बोला गया है कि भाई ट्रांसपोर्ट और प्रोविजन की जिम्मेदारी तुम्हारे ऊपर है। फौज अगर कहीं से भी कहीं तक मूव कर रही है तो ट्रांसपोर्ट और प्रोविजन, प्रोविजन उसमें जो भी लगेगा उसकी व्यवस्था तुम करना, ठीक है जी।
अब ये जो सेकंड सब कमेटी है, ट्रांसपोर्ट और प्रोविजन आपने बड़े सिंपल बोल दिया जनरल टर्म्स में, मगर इसके फंक्शंस अगर आप देखोगे तो उसमें बहुत ज़्यादा वेरिएशंस आपको देखने को मिलेंगे। आपने एक से लेट से आप इसको ऐसे मान लेते हैं कि पाटलिपुत्र से अगर तक्षशिला जाना है और आप पाँच हज़ार सिपाहियों को लेकर जा रहे हो, तो पाँच हज़ार सिपाही ये तो है नहीं कि पाटलिपुत्र से तक्षशिला तक पैदल मार्च कर कर जाएंगे, इनको बैठा कर लेकर जाना पड़ेगा। उसके लिए आपको गाड़ियों की स्पेसिफिकली बुलक कार्ट्स की व्यवस्था करना पड़ेगी। हाथियों को लेकर जा रहे हो तो फिर वो हाथियों को लाने ले जाने की जो है पूरी व्यवस्था करना पड़ेगी। घोड़ों पर बैठा कर ले जा रहे हो तो फिर घोड़ों की व्यवस्था करना पड़ेगी। तो कुल मिलाकर अब अगर आप एक से दूसरी जगह मूव कर रहे हो, ट्रांसपोर्ट कर रहे हो, तो बुलक कार्ट्स, चाहे लोगों को बैठा कर लेकर जाना हो, चाहे इक्विपमेंट लेकर जाना हो, उसके लिए आपको ज़रूरत है। और इसके अलावा घोड़े हाथी जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो उनका इंतजाम आपने करना पड़ेगा। दूसरा, इतनी बड़ी यात्रा करनी है तो सिपाहियों के लिए आपको खाने की व्यवस्था करना पड़ेगी, जानवर लेकर जा रहे हो तो उनके लिए चारे पानी की व्यवस्था करना पड़ेगी। इसके अलावा आप इतना लंबा सफर करोगे जो महीनों तक का होने वाला है, तो ऐसा तो है नहीं कि आदमी चलना शुरू करेगा और कंटिन्यूसली चलता चल, चला जाएगा, बस रात को कहीं पे सोने के लिए रुकेगा, खाना वाना खाएगा और सो जाएगा। बीच बीच में कई जगहों पर अच्छी जगहें भी पड़ती हैं, आदमी थक भी जाता है तो थोड़ा एक लंबा रेस्ट ले लेता है, कहीं पे लंबे कैंप्स लगाए जाते हैं। तो इस पूरे ड्यूरेशन में अब सामने वाले का एंटरटेनमेंट करना भी ज़रूरी है, उनका ध्यान, सोल्जर्स का ध्यान रखने के लिए भी आपको लोगों की ज़रूरत पड़ेगी, हेल्पर्स की, अटेंडर्स की ज़रूरत पड़ेगी। तो सर्वेंट्स और आर्टिसंस को भी आपको साथ में लेकर जाना ज़रूरी है, जो इनका एंटरटेनमेंट कर सकें, मनोरंजन कर सकें, इनकी ज़रूरतों का ख्याल रख सकें। इन सबको भी लेकर आपने जाना है, फिर इन सब के लिए भी रसद पानी और इनके भी साथ में चलने की व्यवस्था करनी है। तो कुल मिलाकर ये जो कमेटी है, आप इसको ऐसे कह सकते हैं, सेकेंड कमेटी सुपर कमेटी के तौर पर काम किया करती थी। सेकेंड सब कमेटी की जिम्मेदारियां बहुत ज़्यादा थी, तो शायद ये लोग जो हैं सबसे बड़े लेवल पर रिसोर्सेज का इस्तेमाल किया करते रहे होंगे और ये सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे पावरफुल सब कमेटी के तौर पर निकल कर आई होगी। Ashoka also tried to hold his empire together by propagating Dhamma, the principles of which, as we have seen, were simplified and virtually universally applicable. तो सम्राट अशोक जो थे उन्होंने अब ना सिर्फ सेना का इस्तेमाल कर कर अपने एम्पायर को एक साथ जोड़ के रखने की कोशिश करी थी, बट साथ ही साथ उन्होंने धम्म का जो प्रचार प्रसार किया था, आज की तारीख में हिस्टोरियंस का ये मानना है कि धम्म का जो ये प्रचार प्रसार है, इसमें जिन बातों को बताया गया है, जिन प्रिंसिपल्स को बोला गया है, ये बड़े सिंपल से प्रिंसिपल्स हैं। आप किसी भी रिलीजन को मानो, आप किसी भी आइडियोलॉजी में बिलीव करो, आप किसी भी क्षेत्र से आओ, ये आपको अपील ज़रूर करेंगे। ये आपको जो है सिंपली, सिंपल से सिंपल, इतना सिंपल है कि आपको समझ में आ जाएंगे। एंड इनकी जो अपील है वो यूनिवर्सल है। चाहे आप रशिया के आदमी को बोल दो कि भाई बड़ों का सम्मान करो, आप हर आदमी की जो है रिस्पेक्ट करो, तो उसको भी ये बात पल्ले पड़ेगी। चाहे आप लैटिन अमेरिका में बैठे हुए किसी आदिवासी को ये बात उसकी भाषा में समझा दो कि यार बड़े लोगों का सम्मान करो, अगर आपका कोई रिलीजन नहीं मानता तो उसके भी आप जो रिलीजन या डाइवर्सिटीज उनकी इज्जत करो, रिस्पेक्ट करो, तो ये बात उसको भी समझ में आ जाएगी। सम्राट अशोक का ये मैसेज जो है ये इतना ज़्यादा सिंपल है और इतना ज़्यादा वर्चुअल, इतना ज़्यादा आप कह सकते हैं ग्लोबली एप्लीकेबल है कि आज भी इसको एज it is जो है लोगों तक पहुंचाया जा सकता है और लोगों को समझ में आ जाएगा। हिस्टोरियंस का मानना यह है कि शायद सम्राट अशोक ने धम्म का जो प्रचार प्रसार किया जिसमें इन मैसेजेस को पहुंचाया था, ये भी एक तरीके से अंपायर को साथ में जोड़ कर रखने की एक स्ट्रैटेजी थी।
This according to him would ensure the well-being of uh, people in the world, in this world and the next. तो सम्राट अशोक ये बोलते थे कि अगर आप ये सारी चीज़ें मानोगे तो इससे आप इस दुनिया में भी अच्छे से रहोगे और दूसरी दुनिया में भी जो है आप अच्छे से रह सकते हो, आपको अगली दुनिया में भी जो है भगवान सदगति देगा। अब अगर इन बातों का लोगों पे प्रभाव पड़ेगा, लोग अगर अच्छे से रहेंगे, किसी से लड़ाई झगड़ा नहीं करेंगे, सबकी इज्जत करेंगे, रिस्पेक्ट करेंगे, है ना, सबके साथ आदर सत्कार से रहेंगे, तो इससे एक बहुत बड़ी चीज़ जो नहीं होगी वो है कंफ्लिक्ट। अगर कंफ्लिक्ट कम होंगे इसका मतलब आपके राज्य में लॉ एंड ऑर्डर जो है वो मेंटेन रहेगा। लॉ एंड ऑर्डर अगर इंटरनली आपका मजबूत रहेगा तो फिर आप अपना पूरा ध्यान जो है वो एक्सटर्नल थ्रेट्स के ऊपर लगा सकते हो, एक्सटर्नल थ्रेट्स के ऊपर आप अच्छे से फोकस कर सकते हो। तो कहीं ना कहीं धम्म का जो प्रसार प्रचार प्रसार था जिसने लोगों को पैसिव होने की तरफ थोड़ा सा पुश किया है, ये बोलकर कि इस तरह से रहोगे तो इस जिंदगी में भी अच्छे से रहोगे, अगली जिंदगी में भी अच्छे से रहोगे, इसके चलते भी जो ये भी जो है एक स्ट्रैटेजी मानी जाती है सम्राट अशोक की, जिसके चलते अंपायर में peace and law and order जो है मेंटेन किया जा सके। ये इनफैक्ट सम्राट अशोक धम्म के प्रचार प्रसार के लिए कितना ज़्यादा सीरियस थे वो अपने को इस बात से पता चलता है कि बाकायदा एक स्पेशल ऑफिसर जिसका नाम धम्म महामत्ता हुआ करता था उसको अपॉइंट किया जाता था और उसकी जिम्मेदारी ये होती थी कि उसको ये देखना था कि धम्म का प्रचार प्रसार अच्छे से हो रहा है या नहीं हो रहा। अब यहाँ पे धम्म का मतलब ये नहीं है कि आप एक रिलीजन जो है उसका प्रचार प्रसार कर रहे हो। फिर इस बात को मैं एम्फेसिस करके बोल दूं, सम्राट अशोक ने कभी फोर्स नहीं किया किसी को या किसी के ऊपर बौद्ध धर्म को, प्रचार प्रसार जरूर किया था, मगर ये नहीं है कि तुम्हें ये मानना ही पड़ेगा, नहीं मानोगे तो फिर ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसा नहीं है। ये जो धम्म कह लीजिए, ये रिलीजन कह लीजिए, ये जो धम्म है या फिर ये जो इसमें यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स हैं, इररेस्पेक्टिव ऑफ कि आपका रिलीजन क्या है, इनका प्रचार प्रसार किया गया था। धम्म का मतलब ये नहीं है कि आप एक स्पेसिफिक किस्म का जो रिलीजन है या फिर आज की तारीख में हम लोग ऑर्गेनाइज रिलीजन को जिस तरह से समझते हैं उसका यहाँ पे प्रचार प्रसार किया जा रहा है। तो स्पेसिफिक स्पेशल ऑफिसर्स जो हैं इसके लिए अपॉइंट किए गए थे जिनका नाम धम्म महामत्ता था, और वो लोग ये देखते थे कि धम्म का प्रचार प्रसार अच्छे से हो रहा है कि नहीं हो रहा, और लोग इस संदेश को अच्छे से समझ के और अपनी ज़िंदगी में उतार रहे हैं कि नहीं उतार रहे हैं। यहाँ से हिस्टोरियंस का मानना यह है कि यार चलो ठीक है, तुम लोगों का सम्मान करो, ये करो वो करो, मॉरल साइंस के लेसन आप देना चाहते हो, आपका मन कर रहा है वो भी समझ में आता है, मगर मॉरल साइंस के ये लेसन देने के लिए आपने एक आदमी को बैठा के रखा और उसकी जिम्मेदारी ये है धम्म महामत्ता की कि यार सब लोगों के अंदर तक ये बात पहुंच जाए, ये अच्छे से जो है इसका प्रचार प्रसार हो, वो इस बात को देख रहा है। यहाँ से हिस्टोरियंस का जो है मत बनता है कि ये सारी की सारी चीज़ें एक बाकायदा स्ट्रेटजी के तहत में की गई थी और धम्म की मदद से आप अपने अंपायर में लॉ एंड ऑर्डर अच्छे से मेंटेन रख पा रहे हो। लॉ एंड ऑर्डर के अच्छे से मेंटेनेंस के चलते आप अपनी सारी फोर्सेस को एक्सटर्नल थ्रेट के ऊपर पूरी तरीके से लगा सकते हो, क्योंकि अंदर लॉ एंड ऑर्डर की कोई दिक्कत नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की दिक्कत नहीं है तो फोर्सेस बटेंगी नहीं, यहाँ पर जाएंगे नहीं। वजह धम्म है, और धम्म के चलते इस लाइफ में और उस लाइफ में सब में ठीक रहोगे, ये पूरे प्रचार प्रसार से आप ये सारा काम कर रहे हो। तो यहाँ से धम्म महामत्ता का अपॉइंटमेंट एक इंडिकेशन है कि शायद धम्म का प्रचार प्रसार भी एक स्ट्रैटेजी थी जिसका इस्तेमाल सम्राट अशोक ने बखूबी किया। चलें आगे बढ़ते हैं।
चलिए नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करते हैं। इसका नाम है what the king's official did. What the king's officials did में अब हम लोग ये पढ़ेंगे कि जो सिविल एडमिनिस्ट्रेशन हुआ करता था या जो प्रशासन हुआ करता था मौर्यंस के टाइम पीरियड पे, वो क्या काम किया करता था, उनके क्या मेन मेन फंक्शंस थे। जैसा कि अपन ने देखा था कि महाजनपद जब ग्रो करने लगे तो उनमें, अ, महाजनपदों के ग्रोथ के साथ में स्टेट के दो पर्टिकुलर एलिमेंट्स मजबूत होते चले गए, प्रोमिनेंस गेन करते चले गए। एक था आर्मी और दूसरा था एडमिनिस्ट्रेशन। तो आर्मी का क्या फंक्शन है वो तो अपने को पता है कि अगर बाहर से कोई खतरा है तो उसको रोकने के लिए आपको वॉर लड़ना पड़ेगा, उसमें फौज की ज़रूरत है। अगर इंटरनली कहीं पर बगावत हो गई तो उसके लिए आपको आर्मी की ज़रूरत है। प्लस लॉ एंड ऑर्डर अगर मेंटेन करना है तो उसके लिए आपको आर्मी की ज़रूरत है। तो मगध का जैसे जैसे सबसे इंपॉर्टेंट महाजनपद के रूप में, सबसे पावरफुल महाजनपद के रूप में राइज हुआ, और फिर जब मौर्यन एम्पायर बना और अपने चरम तक गया, अपने हाईएस्ट तक गया, अपने एकदम एपिक तक गया, तो उस पूरे फेज में आर्मी का इंपॉर्टेंस और प्रोमिनेंस बढ़ता चला गया। अब उसका कैसे देख रेख किया जाता था वो सारी चीज़ें अपन लोगों ने इसके पहले वाले टॉपिक में डिस्कस कर लिया है। यहाँ पर मगर साथ ही साथ जो एडमिनिस्ट्रेशन था उसका भी जो है इंपॉर्टेंस बढ़ता चला गया, ब्यूरोक्रेसी का जो साइज है वो भी इंक्रीज होता चला गया जैसे जैसे महाजनपद बड़े हुए या फिर मगध का राइज हुआ या फिर बाद में अंपायर बना। तो अब वाजिब सवाल ये भी बनता है कि फिर ये लोग क्या किया करते थे, इनके क्या क्या इंपॉर्टेंट फंक्शन हुआ करते थे, तो वो जानना भी ज़रूरी है। तो वो अपन लोग यहाँ पे पढ़ेंगे और इसके लिए हम इस्तेमाल करेंगे मेगस्थनीज की किताब जो इंडिका है, उसमें उसने प्रशासन के जो फंक्शंस बताए हैं उसके बारे में, और वहां से फिर अपने को पता चलेगा कि एडमिनिस्ट्रेशन मौर्यंस के टाइम पीरियड पे किस तरह से काम किया करता था। Of the great officers of state, some superintend the rivers, measure the land as is done in Egypt, and inspect the sluices by which water is let out from the main canal into the branch, into their branches, so that everyone may have an equal supply of it. तो अब यहाँ पर उसने ये बताया है कि जो great officers of the state, यानी कि जो राज्य है या प्रशासन है, इसके जो अफसर थे, इसकी जो ब्यूरोक्रेसी थी, इसमें से कुछ लोग क्या करते थे, कुछ रिवर्स को सुपरिंटेंड करते थे, नदियों पे नज़र रखते थे, यानी कि यहाँ से किस तरह से आपका पूरा, आ, जो है कम्युनिकेशन हो रहा है, आ, एंड यहाँ से व्यापार वगैरह किस तरह से चल रहा है, इन सारी चीज़ों को देखने की जिम्मेदारी इनके ऊपर थी। दूसरा, यहाँ पर मेजर ऑफ द लैंड, ज़मीन से अब जो जितनी ज़मीन पे खेती-बाड़ी हो रही है तो कितनी ज़मीन पे कौन खेती-बाड़ी कर रहा है, उसके बेसिस पे फिर उससे एक पर्टिकुलर अमाउंट में टैक्स वसूला जाता था। तो सबकी ज़मीनों की जो मेजरमेंट करने की जिम्मेदारी थी वो भी इन्हीं ऑफिसर्स के ऊपर आती थी। फिर आगे मेगस्थनीज कहता है as is done in Egypt, यानी कि ऐसा नहीं था कि ये काम सिर्फ इंडिया अकेला अकेले में हो रहा था या एक यूनिक किस्म की बात थी। इजिप्ट में भी यही होता था कि जो आपके समुद्री मार्ग हैं जिनसे व्यापार होता था उन पर नज़र रखी जाती थी, उनको पूरा सुपरिंटेंड किया जाता था, वहाँ से भी टोल टैक्स और बाकी सारी चीज़ें जो कलेक्शन होती थी वो किया जाता था। इजिप्ट में भी यही कहानी चल रही थी, यहाँ पे आपके मौर्यन एम्पायर में भी यही हो रहा था। इसी तरह ज़मीनों का भी जो है मेजरमेंट कर कर हर एक जिसके पास जितनी ज़मीन आती थी मेजरमेंट में उससे उतना उसके हिसाब से टैक्स वगैरह वसूला जाता था। आगे ये बोलते हैं and inspect the sluices by which water is let out from the main canals into their branches so that everyone may have an equal supply of it.
तो और कुछ ऑफिसर्स का काम ये था कि जो आपके, आपका जो मेन कैनल या फिर नहर है उसमें से जो फिर आपने छोटे-छोटे चैनल्स काटे हैं जिसके थ्रू आप पानी सप्लाई करते थे अलग-अलग खेतों को या फिर अलग दूसरे कामों के लिए, तो सबके पास बराबरी से पानी जाए उसको ध्यान, उसके लिए जो एक मेन कैनल के जो स्लाइसेस थे जिनसे वाटर सप्लाई किया जाता था, कई लोग इनको भी इंस्पेक्ट किया करते थे। इसको थोड़ा सा समझते हैं। सपोज कर लिए कि एक नदी आ रही है, इस नदी के ऊपर अगर आपने एक बाँध बना के इसका पानी रोक दिया, उसके बाद में फिर इसमें आगे की तरफ में जो है आपने यहाँ से अलग-अलग नहर काट दी, यहाँ से छोटे-छोटे जो है आपने नहर के रास्ते बना दिए और बाँध पे यहाँ पर जो है आपने एक ओपनिंग डाल दी, यहाँ से आप कितना पानी सप्लाई करना है और कब तक करना है ये कंट्रोल कर सकते हो। तो ये जो पोर्शन है जहाँ से आप वाटर सप्लाई करते हो आगे बाँध को बनाने के बाद में, जहाँ से आप आगे फर्दर वाटर सप्लाई करते हो, छोटी-छोटी जो आपके चैनल्स वगैरह बनाए जाते हैं, छोटे-छोटे जो नहर बनाए जाते हैं उसकी, उनकी मदद से, उसको बोला जाता है स्लाइसेस। इसकी फोटोग्राफ देखिए तो आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। अब ये जो स्लाइसेस आपने, स्लाइसेस आपने बना रखे हैं, इसको रोक कर आप यहाँ से पानी की सप्लाई रोक सकते हो, या अगर इस पे आप एक ऐसा मैकेनिज्म बना दो जिसकी मदद से पानी को कम ज़्यादा किया जा सके तो कितना वाटर सप्लाई होना है उसको आप इंश्योर करवा सकते हो। तो क्योंकि यहाँ पे होता क्या था कि जनरली ऑक्यूपेशन जो मेन था लोगों का वो था एग्रीकल्चर। एग्रीकल्चर के लिए एक तो भारत में अपन लोग डिपेंड करते हैं मानसून के ऊपर, और दूसरा अपने को ज़रूरत पड़ती है पानी की, तो वो सिंचाई के लिए पानी अपन लेकर आते हैं नदियों से। अब उस ज़माने में बोरवेल वगैरह तो होता नहीं था, कुएँ भी इतने नहीं खोदे जाते थे, तो किया ये जाता था नदियों के ऊपर बाँध बनाए जाते थे। अब जैसे ये नदी बह रही है इसके ऊपर बाँध बना दिया, अब इस बाँध के आगे अलग-अलग खेतों तक जाने के लिए आपने नहर काट दी। इन नहरों को फिर आप जो है छोटे-छोटे इस तरीके के स्लाइसेस या फिर ओपनिंग्स के साथ में जोड़ा जाता था, जिनको इस डैम के साथ में कनेक्ट किया जाता था। अब यहाँ से रुका हुआ पानी जो है सप्लाई किया जाता था और ये पानी फिर खेतों में जाता था। अब सारे लोगों तक, सारे किसानों तक बराबरी से पानी पहुंचे, बराबरी से इक्वल अमाउंट में शेयर जाए, तो इन स्लाइसेस को भी फिर देखा जाता था कि ये इक्वल टाइम के लिए खुले हैं या नहीं, या फिर सबका डायमेंशन जो है वो बराबर है या नहीं, ताकि सबके पास बराबर से पानी जाए। ये सारी चीज़ें करने की जिम्मेदारी भी ऑफिसर्स के ऊपर डाली जाती थी ताकि किसी के साथ कोई भेदभाव ना हो। तो प्रोमिनेंटली मेगास्थनीज के अकाउंट से ये पता चलता है कि कुछ लोग ब्यूरोक्रेसी में से नदियों के थ्रू जो या रिवर्स का पूरा एक नेटवर्क था जिसके थ्रू जो व्यापार होता था उस पर नज़र रखते थे, वहाँ से जो भी रेवेन्यू कर वगैरह कलेक्ट करना था वो सारी चीज़ें करते थे। कुछ लोग जो हैं वो ज़मीनों का मेजरमेंट कर कर किसको फिर कितना क्या टैक्स वगैरह देना है वो बताया करते थे। इसको फिर वो कंपेयर भी करता है कि एग्जैक्टली इसी तरह से इजिप्ट में भी होता था। फिर वो नहरों की बात करता है कि जो मेन नहर है या जो मेन कैनल थी उससे फिर जो छोटी-छोटी ब्रांचेस काटी जाती थी उन सारी ब्रांचेस से सबको बराबर से पानी मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, इसके लिए जो स्लाइसेस बनाए जाते थे जिनसे वाटर कितना जा रहा है कितना नहीं जा रहा इसको कंट्रोल किया जाता है, उसके ऊपर भी जो है इंस्पेक्शन के लिए भी आपने ऑफिसर्स को रख रखा था।
The same person have charge also of the huntsman and are interested with the power of rewarding and punishing them according to their deserts. अब यही लोगों को ये जो हंट्समैन या शिकारी हुआ करते थे उनका भी चार्ज दिया जाता था और उनके पास में ये पावर थी कि वो जो भी उनको टारगेट दिया गया है शिकार कर कर लाने के लिए उतना वो शिकार लेकर आ रहे हैं या नहीं आ रहे, या उससे कम अमाउंट में वो शिकार लेकर आ रहे हैं या कोई गड़बड़ी तो नहीं कर रहे, ये सारी चीज़ें देखने की जिम्मेदारी भी उनको थी, उनको दे रखी थी। और उनके पास में ये पावर थी कि अकॉर्डिंगली वो या तो सामने वाले को इनाम भी दे सकते थे या फिर उसको वो पनिश भी कर सकते थे अकॉर्डिंगली कि वो अपना काम किस तरीके से कर रहा है। हंट्समैन का मतलब क्या, जो ये पूरा शिकार वगैरह का काम करते थे जंगलों में जाके, जो आपका पूरा जो फ्लैश वगैरह के लिए जानवरों का की पूरी हंटिंग वगैरह उस ज़माने में की जाती थी उसको देखते थे, तो उनकी भी जिम्मेदारी कुछ लोगों को दे रखी थी। They collected the tax and superintended the occupation connected with land as those of the woodcutters, carpenters, blacksmith and miners. इसके अलावा मेजरली जो आपके ऑफिसर्स वगैरह थे प्रशासन में, उनका काम था टैक्स कलेक्शन का। ये लोग अपना टैक्स वगैरह कलेक्ट करते थे और इसके साथ ही साथ ज़मीन से जुड़े हुए, एक तो प्रोमिनेंटली आपका एग्रीकल्चर से टैक्स आता था, मगर एग्रीकल्चर के अलावा भी ज़मीन से जुड़े हुए जो दूसरे ऑक्यूपेशंस थे जो डायरेक्टली इनडायरेक्टली या तो एग्रीकल्चर से जुड़ते थे जाके, या फिर अगर एग्रीकल्चर से नहीं भी जुड़ते थे तो फिर लैंड के साथ में जाके कनेक्ट होते थे, उन लोगों से भी जो है उन उस तरीके के ऑक्यूपेशन में लगे हुए लोगों से भी टैक्स कलेक्शन की जिम्मेदारी भी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर आती थी। जैसे कि वुड कटर्स हैं, लकड़ी काटने वाले हैं, तो अब क्योंकि आप जंगल से लकड़ी काट रहे हो और जंगल जो है वो राजा के राज्य में आती है, तो कायदे से आप राजा की जो है संपत्ति जो है उसको उसमें से जो है आप कहीं ना कहीं हिस्सा ले रहे हो, तो जाहिर सी बात है इसके ऊपर फिर टैक्स देना बनता है। इसी तरह उस लकड़ी की मदद से अगर कोई कारपेंटर, कोई बढ़ई कोई काम कर रहा है, कुछ बना रहा है, तो उसके और उसको फिर बेच कर कुछ प्रॉफिट कमा रहा है, तो उससे भी फिर जो है टैक्स वगैरह लेना बनता है। इसी तरह ब्लैक स्मिथ या लोहे का काम करने वाले हो गए, माइंस में जाकर जो आपका अलग अलग तरीके के जो मिनरल्स हैं उनको निकाल कर लाने वाले हो गए, जो इस तरीके के भी जो काम जुड़े हुए थे लैंड से, जिनका डायरेक्टली अगर एग्रीकल्चर से कोई लेना देना नहीं था, तो भी इनसे भी जो है टैक्स वगैरह कलेक्शन की जिम्मेदारी ब्यूरोक्रेसी के ऊपर डाली गई थी। तो यहाँ से अपने को कुल मिलाकर एक बात समझ में आ रही है कि टैक्स कलेक्शन जो है वो एक प्रोमिनेंट पार्ट हुआ करता था ब्यूरोक्रेसी का, और वो लोग इसमें लगे हुए थे, वो बड़ी मात्रा में जो है ये जिम्मेदारी निभाया करते थे और बाकी लोग जो है इसके अलावा दूसरे काम भी किया करते थे। और इस तरीके से ब्यूरोक्रेसी की भी अपनी एक इंपॉर्टेंस बनी हुई थी। आ, इतनी बड़ी फौज और इतना बड़ा एम्पायर चलाने के लिए जो टैक्स कलेक्शन करना था और प्रॉपरली टैक्स डिटर्मिनेशन जो करना था ताकि उसको फिर कलेक्ट किया जा सके, उस सारी चीज़ों को करने की जिम्मेदारी ये लोग बखूबी निभा रहे थे। चलें नेक्स्ट टॉपिक डिस्कस करते हैं। इसका नाम है how important was the empire. अब इसमें हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि Mauryan empire historical point of view से आखिर कितना इंपॉर्टेंट था, और अगर इंपॉर्टेंट था तो क्यों इंपॉर्टेंट था, क्या रीजंस हैं जिसके चलते इसको history में, इंडियन history में, एंशिएंट इंडियन history में इतना ज़्यादा रेलेवेंस दिया जाता है, इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस दिया जाता है, इसको हम लोग इस पर्टिकुलर टॉपिक में समझेंगे।
When historians began reconstructing early Indian history in the 19th century, the emergence of the Mauryan Empire was regarded as a major landmark. India was then under colonial rule and was part of British Empire. 19th and early 20th century Indian historians found the possibility that there was an empire in early India both challenging and exciting. तो कहानी क्या है, हिस्टोरियंस ने जब आपके एंशिएंट हिस्ट्री, एंशिएंट इंडिया की हिस्ट्री को रिकंस्ट्रक्ट करना शुरू किया, प्राचीन भारत में इतिहास कैसा था उसको समझना और उसको लिखना शुरू किया, तब मौर्यन एम्पायर के बारे में इन लोगों को पता चला। हमने देखा है पास्ट लेक्चर में प्रिंसेप एंड पियादस्सी का जो टॉपिक है उसमें अपन, उसमें हमने पढ़ा था कि किस तरह से एक बार जब ब्राह्मी और खरोष्ठी लिपि को डिसाइफर कर लिया गया तो उसके बाद में किस तरह से हिस्टोरियंस को फिर शिलालेख पढ़ने में कामयाबी मिली और उनको पढ़ के फिर उनको पता चला कि एक राजा हुआ करते थे जिनका नाम था सम्राट अशोक। सम्राट अशोक के बारे में पढ़ा गया तो फिर और पता चला कि कितना बड़ा उनका अंपायर हुआ करता था। अब इसी राजा का जो है जिक्र आपको बौद्धों के और जैन्स के टेक्स्ट में भी देखने को मिलता है, तो फिर उसको जो है कोलाबोरेट किया गया और फर्दर स्टडी की गई तो वहाँ से पता चला कि एक अंपायर हुआ करता था एंशिएंट इंडिया में जिसका नाम था मौर्यन अंपायर। अब मौर्यन अंपायर का जो ये इमरजेंस है एंशिएंट इंडिया, इंडियन हिस्ट्री को पढ़ते हुए इसके बारे में जो पता चला इसके, जब मौर्यन एम्पायर के बारे में, तो ये एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री का एक बहुत मेजर लैंडमार्क माना जाता है। इसकी एक वजह तो ये भी है कि उस ज़माने में जब ये सारी डिस्कवरीज हो रही थी तब भारत कॉलोनियल रूल के अंडर में था, अंग्रेज़ों के राज के अंडर में था। ऐसे वक्त में एक ऐसे अंपायर के बारे में पता चलना जिसने पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट को कब्जे में किया था, पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के ऊपर अपना प्रभाव जमाया था। इंटरेस्टिंग पॉइंट है, समझिएगा इसको कि कॉलोनियल रूल एक ऐसा फेज आया है जिसमें पूरा भारत जो है ईस्ट इंडिया कंपनी ने या अंग्रेजों ने अपने प्रभाव के तहत में लेकर उसको अपने कब्जे में ले लिया। अफगानिस्तान से लेके बंगाल तक और ऊपर कश्मीर से लेके नीचे कन्याकुमारी तक पूरा का पूरा जो इंडियन सब कॉन्टिनेंट है वो अंग्रेजों के कब्जे में था। डायरेक्टली या इनडायरेक्टली अंग्रेज रूल कर रहे थे और इनका ये ख्याल था कि इसके पहले ऐसा किसी ने नहीं किया। अब वहां पे मौर्यन एम्पायर का उदय होता है, मौर्यन एम्पायर के बारे में पता चलता है और ये पता चलता है कि एक राजा हुआ था सम्राट अशोक जिसने आज से लगभग ढाई हजार साल पहले पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट को यूनिफाई किया था अपने रूल के अंदर, अगर साउथ के पेनिनसुला के थोड़े से पोर्शन को छोड़ दिया जाए तो। ये अपने आप में एक बड़ी फैसिनेटिंग बात थी। अंग्रेजों को ये बड़ा चैलेंजिंग लगा और बड़ा एक्साइटिंग लगा कि भाई ये काम जिसको हम लोग करके आज की तारीख में अपने ऊपर गर्व कर रहे हैं, ढाई हजार साल पहले एक आदमी इसको करके जा चुका है, तो उसके बारे में और उसके अंपायर के बारे में पढ़ना, उसके बारे में जानकारी हासिल करना तो बनता है। तो यहाँ से कहीं ना कहीं हिस्टोरियंस बड़ा फैसिनेट हुए मौर्यन एम्पायर को लेकर और इसके बारे में बड़े जोर शोर से जो है रिसर्च हुई। साथ ही साथ जैसे जैसे आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस पता चलते चले गए, आर्कियोलॉजिकल फाइंड्स में जब मौर्यंस के टाइम पीरियड का स्कल्पचर मिला, यक्षिणी की जब वो प्रतिमा आपको मिलती है या फिर यक्ष की प्रतिमा मिलती है, ये जो सारनाथ का लॉयन कैपिटल मिलता है और इसी तरीके के और भी दूसरे जो हैं इन चीज़ें देखने को मिलती हैं। एंड इसके अलावा जो सम्राट अशोक ने स्तूपों का निर्माण करवाया था, ये सारी चीज़ें जब पता चलती हैं तो ये जो आर्ट या फिर ये जो सारी की सारी चीज़ें मिली हैं, इससे ये भी समझ में आता है कि उस ज़माने में आर्ट कितना ज़्यादा स्पेक्टेकुलर हुआ करता था, कितना ज़्यादा डेवलप था। यहाँ से अंग्रेज़ों का भी जो एक परसेप्शन था भारत को लेकर बदलना शुरू हुआ कि ये एकदम ही हमें गया बीता और ख़त्म किस्म का समझते थे, तो इनको समझ में आया कि भारत एक एंशिएंट सिविलाइजेशन है और ये जो टाइम पीरियड है जिसमें अंग्रेज़ हमारे ऊपर आके काबिज हो गए थे या फिर इसके पहले भी जब बाहर से इन्वेजन्स हुआ करते थे, ये बेसिकली वो दौर था, ये पूरे हज़ार सालों का मिडीवल इंडिया का, जब इंडियन सिविलाइजेशन डिसलाइन की तरफ में थी। हमारा जो एक्सट्रीम था वो इसके कई हज़ार साल पहले आके जा चुका था। हम लोग बेसिकली उस डिसलाइन के के वक्त में थे या फिर एक ऐसे कह सकते हैं कि फेज़ में थे जब हम स्टैग्नेट कर रहे थे, जब ये जो हज़ार साल आपके गए हैं मिडीवल टाइम पीरियड के इस वक्त में जब इन्वेजन्स वगैरह होते रहे, है ना। तो इससे ये समझ लेना कि हम लोगों ने कभी कुछ किया ही नहीं, हमारा मतलब कोई एक इतिहास ही नहीं है, हमारा कोई पास्ट नहीं है, गलत है। हमारा जो ग्लोरियस पास्ट है उसको जानकर इनकी आंखें फटी की फटी रह गई और कहीं ना कहीं इन्होंने भी जो है एक एडमायरेशन जो है इंडियन हिस्ट्री के लिए डेवलप किया है कि इंडिया इस तरीके के आर्ट्स और इस तरीके की चीज़ें जो मिल रही हैं। जैसे मैंने आपको फोटोग्राफ दिखाया था कि ढाई हज़ार साल पहले कोई ये सोच सकता था कि यक्षिणी की इतनी शानदार प्रतिमा जो है पत्थर पे तराश के बिना किसी आपके मशीन की मदद से बनाई जा सकती है, मगर लोगों ने किया है वो काम और आज भी वो जो वहाँ पे प्रतिमाएं हैं वो बता रही हैं कि कितना फाइन किस्म का काम जो है उन लोगों ने किया था। लॉयन कैपिटल को आप देख लो तो समझ में आता है कि कितना बढ़िया किस्म के कलाकार रहे होंगे और कितनी एडवांस और कितनी डेवलप्ड उनकी कला थी, किस तरीके का मतलब उनका कौशल था कि इतने सिंपल टूल्स की मदद से ऐसे स्पेक्टेकुलर किस्म के उन्होंने डिज़ाइंस वगैरह बनाए थे। इन सारी चीज़ों ने ये भी बताया कि हम ये जो अंपायर था ये आर्ट वगैरह को भी पैट्रोनेज दिया करता था और एक बड़ा प्रोग्रेसिव किस्म का जो है उस वक्त में समाज हुआ करता था। यक्षिणी के कपड़ों से समझ में आ रहा है कि महिलाओं महिलाएं जो हैं वो आपका एकदम उनको पर्दा प्रथा नहीं थी या फिर उनको बंद करके कमरों में नहीं रखा जाता था। तो ये भी सारे इंडिकेशन थे कि समाज जो था उस वक्त में प्रोग्रेसिव हुआ करता था। और इंडिया का जो ये समाज अंग्रेज़ों के सामने देखने को मिला है इनको कि जिसमें महिलाओं की स्थिति अच्छी नहीं थी, बहुत गरीबी थी, ये सारी चीज़ें थी, वैसा कुछ उस ज़माने में नहीं था, प्रॉस्पेरिटी हुआ करती थी। लोग बाग जो थे कंपैरेटिवली अच्छा वेल टू do स्थिति में थे और अच्छी ज़िंदगी जो है चल रही थी। ये बात भी अपने को पता चलती है। Many of these historians found the message on Ashokan inscription very different from that of the most of other rulers. तो ये तो खैर इंटरेस्टिंग पॉइंट है ये कि सम्राट अशोक ने जिस तरीके के मैसेज अपने इंस्क्रिप्शंस में दिए थे, ना सिर्फ हिंदुस्तान बाकी दुनिया में कहीं पे भी ऐसा राजा नहीं हुए जो इस तरीके की बातें करते हों अपनी प्रजा से, इस तरीके के इंस्क्रिप्शंस जो है उन्होंने खुदवा कर लगाए हों कहीं पर। तो ये भी जो है सम्राट अशोक को एक डिफरेंट किस्म का रूलर बनाता है और ऑब्वियस सी बात है ऐसा राजा हिस्टोरियन को मिलेगा जो इस ऐसी बातें कर रहा है तो उसके बारे में जानने में दिलचस्पी तो बनेगी बनेगी। साथ ही साथ सम्राट अशोक का जो ये पूरा अलग अलग जो शिलालेख आपको अलग अलग जगहों से मिले, जब इसको पूरा फिर मैप किया गया, पता चला कि एम्पायर कितना बड़ा था, तो इससे ये भी समझ में आया कि ऐसा नहीं था कि वो शांति की बातें इसलिए कर रहे थे क्योंकि वो कमज़ोर थे, बहुत पावरफुल किस्म के रूलर थे। उसके बाद में भी शांति की बातें कर रहे थे, उसके बाद में भी पैसि-, पैसिफिस्ट एटीट्यूड अपनाने की बातें कर रहे थे और साथ ही साथ बहुत इंडस्ट्रियस थे। अपने ज़िंदगी में जिस तरीके के युद्ध लड़े और जिस तरीके से उन्होंने अपना जो एक संघर्ष भी किया, अपने वो कहानी भी आपको पता होगी कि कई सारे भाइयों को जो है उन-, उनको जो है उनसे संघर्ष करना पड़ा था। उनके जो पिता हुआ करते थे बिंदुसार, वो उनकी पहली पसंद नहीं थे राजा बनाने के लिए, मगर सबसे खिलाफ जाकर सामने वाले का कन्विक्शन था कि वो ना सिर्फ सम्राट बना मगर प्राचीन भारत का सबसे बड़ा और सबसे ताकतवर सम्राट बना। तो ये जो पावरफुल और इंडस्ट्रियस अशोक का उदय होता है एंशिएंट हिस्ट्री में, ये भी कहीं ना कहीं आपको ये बताता है कि उसके बाद के जो रूलर्स आए जिन्होंने बड़े-बड़े टाइटल्स अपनाए और सारी चीज़ें करी, वो सब उनके सामने मौने साबित होते हैं। उनकी पर्सनैलिटी उनके सामने बहुत ज़्यादा एक ऊंचाई, अ, ग्रहण करती है, या फिर इस तरह से कहा जा सकता है कि बहुत ज़्यादा, अ, कॉन्ट्रास्टिंग रूप से बहुत, जैसे वो बाहुबली का सीन था कि, अ, भल्लाल देव ने अपनी मूर्ति लगवा के खड़ी की थी, मगर उसके बाद में भी लोगों ने बाहुबली के नारे लगाए थे। और फिर वो एक वो सिंबॉलिक सीन बताया था कि, अ, भल्लाल देव से ज़्यादा बड़ी मूर्ति जो है वो बाहुबली की वहाँ पे खड़ी हो गई थी। लगभग लगभग उसी तरीके का एक कॉन्ट्रास्ट सम्राट अशोक के पहले और उनके बाद में आए हुए रूलर्स का सम्राट अशोक के कंपैरिजन में निकल कर आता है कि उनकी मूर्ति उनसे हमेशा बड़ी दिखती है आपको, अगर हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू से बात की जाए तो। Therefore, it is not surprising that nationalist leaders in twentieth, twentieth century regarded him as an inspiring figure. Obvious सी बात है, इन सारी चीज़ों का फ़ायदा हिंदुस्तानियों को भी मिला, जो हमारी सेल्फ रिस्पेक्ट कहीं ना कहीं खत्म हो गई थी, कहीं ना कहीं हम लोग गुलाम मानसिकता के शिकार हो गए थे, उससे निकालने में जो हमारे नेशनलिस्ट लीडर हैं उन्होंने भी सम्राट अशोक को एक इंस्पायरिंग फिगर के तौर पर लिया, उनसे खुद भी प्रेरणा ली और लोगों में भी जोश भरा कि हिंदुस्तान में भी एक ऐसा आदमी हुआ है जिसने कई हज़ार साल पहले हिंदुस्तान में ऐसे ऐसे काम किए हैं। तो इस वक्त अगर हमारी अभी स्थिति ठीक नहीं चल रही है तो इसका ये मतलब नहीं कि आप अपने ऊपर से विश्वास उठा लेंगे। लड़िए, आप अपने समस्याओं से, अपनी जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनसे जूझिए, और हमारा अगर अच्छा वक्त स्वर्णिम काल कभी था तो फिर आ सकता है, ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। इस तरीके से मास मोटिवेशन के तौर पर भी, मास मोटिवेशन के लिए सम्राट अशोक का एग्जाम्पल जो है उसको नेशनलिस्ट लीडर्स ने इस्तेमाल किया है, उसको जो है प्रोमिनेंटली यूज किया गया है। Yet how important was the Mauryan empire? फिर भी अगर ये सवाल अगर पूछा जाए कि मौर्यन एम्पायर आखिर कितना इंपॉर्टेंट था और क्यों इंपॉर्टेंट था, तो इसको और ज़्यादा जो है डिटेल में जाकर इस सवाल का जवाब अगर हम लोग तलाशना शुरू करें कि ये सब चीज़ें जो आपने बोली वो ठीक हैं कि मौर्यन एम्पायर में ये हुआ था वो हुआ था, अच्छी अच्छी बातें हैं, बट फिर भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो मौर्यन एम्पायर ज़्यादा से ज़्यादा डेढ़ सौ साल तक जो है लास्ट किया था। एक सौ पचास साल अब कोई बहुत लंबा वक्त नहीं होता है इतिहास में। इंडियन सब कॉन्टिनेंट का जो इतना प्राचीन इतिहास है उसमें एक एम्पायर डेढ़ सौ साल तक के लिए बनता है और उसको डेढ़ सौ साल बहुत बड़ा वक्त नहीं है, चलें उसमें मान लिया अच्छी अच्छी चीज़ें हुई होंगी, बड़ी बड़ी बातें होंगी, बट फिर भी ऐसा कौन से तीर मार दिए गए कि आप डेढ़ सौ साल तक के लिए जो एक अंपायर एग्जिस्ट करता था उसके बारे में आप जो है इतना शोर शराबे के साथ में और इतना पॉम्प एंड ग्लोरी के साथ में बातें कर रहे हैं। Besides, if you look at the map of empire, you will notice that the empire did not encompass the entire subcontinent. Obviously बात है, पूरे मैप को देखकर अपने को ये भी पता चलता है कि इंडियन सब पूरा का पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट तो कभी मौर्यंस के अंडर में नहीं आया। जो साउथ का इलाका था काफ़ी हद तक, आज का जो तमिलनाडु और केरल था वो मोर और लेस लगभग लगभग पूरा मौर्यंस के कंट्रोल से दूर था। और इसके अलावा वो सारा इलाका भी जो मौर्यन एम्पायर के कंट्रोल में आया तो वहाँ पर उनका कंट्रोल पूरी तरह से यूनिफॉर्म नहीं था, ये भी हम लोगों ने देखा है। तो इतनी सारी चीज़ों के बाद में भी आखिर मौर्यन एम्पायर इंपॉर्टेंट कितना इंपॉर्टेंट था, अगर इस सवाल का जवाब तलाशा जाए तो उसका क्या जवाब बनेगा? तो इसका जवाब ये बनता है, मौर्यन एम्पायर का जो इंपॉर्टेंस है वो सिर्फ उसकी जो लेंथ है या कितना ड्यूरेशन तक वो था उससे, उसके पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं है ना। वो इस पॉइंट से है कि उन्होंने पूरा इंडियन सब कॉन्टिनेंट नहीं जीता, उसकी एक एक इंच जमीन को जो है वो अपने अंडर में लेकर नहीं आए। ना इस पॉइंट से उसका इंपॉर्टेंस बनता है कि उसमें एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल जो है अपने फ्रंटियर्स के अंडर भी यूनिफॉर्म नहीं था। उसका इंपॉर्टेंस इस पॉइंट से बनता है कि ये प्राचीन भारत का पहला अंपायर था, ये एंशिएंट इंडिया का, ये भारत का पहला अंपायर था, ये पहला अंपायर था जिसने अखंड भारत की नींव रखी थी। ये जो अखंड भारत का कंसेप्ट है इसकी नींव रखी थी। ये पहला अंपायर था जिसने इस बात को समझा था कि डिसयूनिटी जो है वो भारत का दुर्भाग्य साबित होगी। आपको अगर बाहर के खतरों से और अंदर के खतरों से अगर लड़ना है तो एक यूनाइटेड और एक मजबूत अंपायर बना के तैयार करना पड़ेगा, एक यूनाइटेड इंडिया बनाना पड़ेगा। तो ये जो कंसेप्ट है एक सशक्त भारत की, एक मजबूत भारत की, इसके अगर आप बीज में जाओ तो वो आपको ढाई हज़ार साल पहले मौर्यन एम्पायर के टाइम पीरियड पे देखने के लिए मिलता है, जब एक बड़े एम्पायर की नींव रखी गई क्योंकि बाहर से खतरा आ रहा था, जो आपके ग्रीक्स के हमले हो रहे थे, अलेक्जेंडर आ गया था, तो कहीं ना कहीं बड़े अंपायर की जो आ, कुछ की जो नींव रखी गई उसकी वजह यही थी ताकि इसको काउंटर किया जा सके। इसके अलावा इस बात को समझना कि आने वाले वक्त में भी अगर आप चाहते हो कि इस देश की संस्कृति बची रहे, इस देश का सम्मान बचा रहे, कोई बाहर से आके इस पर कब्जा ना कर ले, इसके लिए मजबूत होना, इकट्ठा होना ज़रूरी है। जब तक ये मजबूत रहे, इकट्ठे रहे, तब तक फिर बाहर से कोई इन्वेजन नहीं हुआ। मौर्यंस का जब तक फिर टाइम रहा तब तक बाहर से लिटरली किसी तरीके का कोई इन्वेजन नहीं हो पाया, क्योंकि बहुत ताकतवर अंपायर खड़ा हुआ था। मगर जब इनका फिर मौर्यन एम्पायर खत्म होता है और भारत फिर अलग अलग खंडों में डिवाइड होता है, तो फिर हम देखते हैं कि लगातार फिर इन्वेजन्स होते ही चले गए, होते ही चले गए। जब तक फिर गुप्तास का अंपायर नहीं आया तब तक फिर इन्वेजन्स नहीं रुके। फिर हर्षवर्धन के टाइम पीरियड तक जो है, फिर जब एक मजबूत अंपायर था तब तक इन्वेजन्स रुके रहे, और उसके बाद फिर जब डिसयूनिटी आई है तो उसके बाद से लेके 1947 तक जब तक आज़ादी नहीं मिल गई, अंग्रेज़ों ने जब तक अल्टीमेटली पूरा जो है अंपायर एक अपना ब्रिटिश कह सकते हैं ब्रिटिश इंडियन अंपायर नहीं बनाया, तब तक इन्वेजन्स रुके नहीं और उसने फिर हमारी हालत ख़राब कर दी। तो इस सारे पॉइंट्स को अगर आप ध्यान में रखेंगे तो इससे ये पता चलता है कि एंशिएंट इंडिया मौर्य इंडिया में मौर्यन एम्पायर एक बहुत इंपॉर्टेंट एम्पायर था, बहुत रेलेवेंट एम्पायर था। हमारी कल्चरल जो रूट्स हैं कहीं ना कहीं आज तक जाकर उसके साथ में जुड़ती हैं। उन्होंने जो काम किए तो उसके प्रभाव आज तक आपको देखने को मिलते हैं। बुद्धिज़्म को खास तौर पे जो उन्होंने बढ़ावा दिया था उसका असर हमको आज तक भारत में देखने के लिए मिलता है और भारत के बाहर देखने के लिए मिलता है। तो सिर्फ इंडिया की आप कल्चरल इंडिया की जो बाउंड्रीज हैं उसके अंदर ही इसका प्रभाव नहीं है, पूरे दुनिया के अलग-अलग प्रोमिनेंट इलाकों में, जापान तक जो आज आपको इंडियन कल्चर का प्रभाव देखने को मिलता है उसमें मौर्यन एम्पायर का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। मौर्यन एम्पायर में भी खासतौर पे सम्राट अशोक ने जो रोल अदा किया है बुद्धिज़्म को प्रमोट करने में, जिसमें मौर्यन रिसोर्सेज और सारा एनर्जीज लगाई गई, उसका एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल हम मान सकते हैं। और इसी के चलते चाइना में एक जर्नल ने कहा था कि भारत ने हमें हज़ार साल तक डोमिनेट किया है और उसके लिए उनको एक सोल्जर भी भेजने की ज़रूरत नहीं करी, नहीं पड़ी, उन्होंने कल्चरली हमें बहुत ज़्यादा जो डोमिनेट किया है। तो ये जो कल्चरल डोमिनेशन आपको सेंट्रल एशिया से लेकर साउथ ईस्ट एशिया तक किसी ज़माने में देखने को मिलता था, उसके पीछे मौर्यन एम्पायर, एम्पायर एक इम्पॉर्टेंट कह सकते हैं फैक्टर रहा है। और अगर मौर्यन एम्पायर ना होता तो शायद आज की दुनिया वैसी ना होती जैसी हमें देखने के लिए मिलती है। तो इसमें जो है मौर्यन एम्पायर का इम्पोर्टेंस लाए करता है। By the second century before common era, new chiefdoms and kingdoms emerged in several parts of the subcontinent. तो जैसा कि हम लोग बात कर रहे थे कि जब तक मौर्यन एम्पायर रहा तब तक उसने पॉलिटिकली पूरे इंडियन सब कॉन्टिनेंट के एक मेजर पोर्शन को अपने साथ में बांध कर रखा, मगर अल्टीमेटली जब मौर्यन एम्पायर का डिसइंटीग्रेशन होता है second century before common era आते आते, तब हमको फिर वही पॉलिटिकल डिसयूनिटी देखने के लिए मिलती है जो मौर्यंस के पहले हुआ करती थी। फिर से जो है नए चीफडम्स इमर्ज करना शुरू करते हैं, नए किंगडम्स निकल कर आना शुरू होते हैं और इंडियन सब कॉन्टिनेंट के कई सारे पार्ट्स में, स्पेशली साउथ के इलाकों में, ये नए चीफडम्स और नए किंगडम्स डेवलप होते हैं। और यहाँ से फिर साउथ की भी जो है अपनी एक अलग कहानी शुरू होती है, उसको भी हम लोग डिस्कस करेंगे, मगर वो डिस्कशन हम लोग करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, जिसमें हमने ये topic new notion of kingship, chiefs and kings in the south, इसको डिटेल में डिस्कस करना है। आज का लेक्चर अपन लोग यहीं पर समाप्त करते हैं, आज के लेक्चर को अपन लोग यहीं पर खत्म करते हैं। So with this we come to end of today's session. आज के सेशन में अपन लोगों ने पूरा जो मौर्यन एम्पायर था, class 12th history के जो chapter 2 में मौर्यन एम्पायर के बारे में जितनी भी बातचीत थी वो सारी की सारी हम लोगों ने कर कर खत्म करी है। आई एम प्रीटी श्योर आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा, सारे आपके कंसेप्ट्स क्लियर हो गए होंगे। तो इसी नोट पे calling it the day and concluding the session. मिलता हूँ नेक्स्ट सेशन में, जिसमें अपन लोग ये topic new notion of kingship, chiefs and kings in the south discuss करेंगे। तब तक के लिए अपना ध्यान रखें, खुश रहें, पॉजिटिव रहें, चैनल को सब्सक्राइब करें, आपके दूसरे फ्रेंड्स उनसे भी इसको शेयर करें और हमें सपोर्ट करें, ताकि मैं इसी तरह आप लोगों के लिए अच्छे से अच्छा कंटेंट बनाकर लाता रहूँ। तो इसी नोट पे मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। थैंक यू, जय हिंद।